दोस्तो Microsoft Office Crash Course के इस वडियो को शुरू करने के पहले तीन सवाल जो शायद आपके दिमाग में भी टिक टिक करते होंगे तो उनके जवाब मैं पहले देना चाहूंगा परेशन अन्ना जी शुरू हो जाईए और यो अन्ना सती जी मेरे पहला सवाल यह कि Microsoft Office Crash Course हमको क्यूं सीखना चाहिए सही पगड़े अन्ना जी जियां दोस्तों यह सवाल आपका भी हो सकता है कि यह Microsoft Office Crash Course हमें क्यूं सीखना चाहिए तो दोस्तों अगर आप एक college student हो और आपको colleges में presentation बनाने होते हैं साथी में अगर आप जॉब के लिए apply करते हैं फीचर तो जॉब के लिए apply करने के लिए पहले अपना resume यानि की CV प्रॉपरली create होना चाहिए तो वह CV कैसे बनाना है Microsoft Word के अंदर यह भी मैं आपको बताने हो या फिर अगर आप एक shop owner हो आपको बिल्स बनाने एक्सेल के अंदर या expenses कर रेकॉर्ड मेंटेन करना है तो इन चीज़ों के लिए Microsoft Office के अंदर का Microsoft Word है इसलिए आपको Microsoft Office का यह crash को सीखना चाहिए और साथी में अगर आप computer के बारे में कुछ भी नहीं चानते हो और computer में क्या सीखना है तो मैं आपको बताऊंगा कि computer में आपको पहले Microsoft Office आना चाहिए क्योंकि documentation के लिए जो software यूज होता है कोपीटर में letters कैसे बनाते हैं computer में documentation कैसे बनाते हैं computer में calculations कैसे करते हैं computer में presentations कैसे बनाते हैं यह सारी चीज़े आपको Microsoft Office के crash course में सीखने मिलेगी यह तो मैं बस trailer बता रहो लेकिन आपको धेर सारी चीज़े इस crash course में सीखने मिलने वाली है फिलाल तो ये सवाल नंबर वन का जवाब था, अब बढ़ते हैं सवाल नंबर टू की दरब, अन्ना जी बताईए सती जी, ये कोर्स हमको क्यों सीखना है, ये तो हमको पता चला, लेकिन इसमें तुम हमको क्या-क्या पढ़ाएगी, मेरा मतलब है पढ़ाएगा तो इसमें आपको कौन से अप्लिकेशन सीखने मिलेंगे, इसमें आपको Microsoft Word सीखने मिलेगा, जो कि documentation का expert software है, जिसमें document properly कैसे बना जते हैं, print कैसे करते हैं, वो सारी चीज़े आपको बताई जाएगी, दूसरा आपको Microsoft Excel सीखने मिलेगा, जहांपे calculations किया जाता है, जिसमें मैं data के उपर हम easily calculation कर सकते, report बना सकते, धेर सारी चीज़े कर सकते, तो Microsoft Excel software यहां पे include रहेगा, तीसरा software यहां पे include रहेगा, Microsoft PowerPoint, जिसमें मैं cover करूंगा, presentations कैसे बनाते, attractive way से, उसके बाद यहां पे cover होगा Microsoft Access, जो कि database management के लिए useful software, बहुत सर लोगों को Microsoft Access पता ही नहीं क्या होता यहां पे Microsoft Access भी include मैंने किया है, और साथी में यहां पे Outlook भी include किया है, Outlook जो की mailing के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, corporate में, तो अगर आगे चलकर आप company में job करना चाहते हैं, तो बहुत बाद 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 ब पूचेगा, एक आगरी सवाल पूचेगा, ज़ो सवाल बहुत important रहेगा, मेरे लिए भी और इन के लिए भी, ये लोग पूचना चाहते हैं, कि इसमें जो Certificate कैसे हम लेगा, मतलब कैसे मिलेगा Certificate, और सबसे सबसे important सवाल है, देखेंए क wäre act, बाद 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 बा तो देने वाला नहीं हो, आपको थोड़ी सी मेनत तो लेनी पड़ीगी, अब मेनत क्या लेनी पड़ीगी, इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा, और वो सर्टपिकित कैसे मिलेगा, इस वीडियो के अंदर ही चिपा रहेगा, बेसिकली अगर मैं डायरेक्ली सर्टपि लेकिन इस सर्टपिकित को लेने के लिए पहले कुछ स्टेप्स भी फॉलो करने पड़ेगे, मुझे आपका नौलेज चेक करना पड़ेगा, कि आप कॉलिफाइड हो की नहीं सर्टपिकित के लिए, तो मैं ऐसे कैसे सर्टपिकित आपको दूँ, तो यहाँ पे सर्टपिक इसलिए आपको वीडियो स्टेप बाई स्टेप पहले देखना पड़ेगा, जो वीडियो देखेगा, उसी को सर्टपिक बिलेगा, सीधी बात है, नो बक्वास, तो हमें यहाँ पे सर्टपिकित डिरेक्टी सबके लिए इशू नहीं करना है, मुझे बस उन्हें सर्टपि इसलिए प्रफिक बात है, यह सारी चीज़े मैं आपको वीडियो के दोरान ही बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा, अरे बताऊंगा, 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 तो मुझे पता चलेगा, कि यहाँ आप वीडियो देख रहे हो, तो मैं जैसे पहला पार्ट का और होगा, तो थोड़ा सा स्टेप बताऊंगा, कि पहली स्टेप क्या करनी, दूसरी स्टेप क्या करनी, तिसरी क्या करनी है, तो यह प्रोसीजर रहेगी, तो पहले मैं क्लियर कट हूँ, कि यह सर्टपिक आपके लिए प्राइवेट कंपनीज में वैलिड हो जाएगा, और यह आयो स पॉपीस के जो पाच टॉपिक हम यहाँ पे सीखने वाले हैं, वर्ड, एक्सेल, पावरपाइंट, एक्सेस, इनकी सभी की प्रैक्टिस फाइल मैं आपको डिस्रिप्शन में देने वाला हूँ, प्रैक्टिस फाइल भी कैसे आपको मिलेगी हर कोर्स में ही, मैं आपको उसमें जितनी भी शॉटकट कीज में इस्तमाल करने वाला हूँ, उन सभी शॉटकट कीज का पीडिया भी एबुक आपको फ्री में मिलने वाला है, तो शॉटकट कीज का एबुक यह आपको फ्री में मिलेगा, प्रैक्टिस फाइल यहाँ पे आपको मिलने वाली है, और सा यहां पर आपके कमेंट करो वीडियो कैसे लगा यह जरूर कमेंट के लिए थोड़ा से यह है और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लेना चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं तो अभी टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं मैं सतिश कंपलीट टेकलों पर आप सबका स्वागत करता हो शुरू करते हैं Microsoft Office का यह बड़ा crash course लेट्स बिगिन तो चलिए इंट्रोडक्शन पार्ट में मैंने आपको बता है Microsoft Office का यह crash course होने वाला है Beginners से यहाँ पर मैं शुरुवात करने वाला Microsoft Office में सबसे पहला Software होता है Microsoft Word जिसमें हम documentation बनाते हैं, letters बनाते हैं अलग-अलग चीज़ें यहाँ पर बनाते हैं तो हम शुरुवात से सीखेंगी कि Microsoft Word अपने computer में start कैसे करते हैं उसमें जो अलग-अलग options आते हैं टाप किसे कहते हैं, basically page कैसे आता है page print कैसे होता है, सारी चीज़े detail में देख लेते हैं, आईए screen पर बढ़ते हैं तो दोस्तो हमें सीखना है Microsoft Word लेकिन Microsoft Word हमारे computer में हम start कैसे करेंगे, आईए देखते हैं यहां पर मैं आ चुका हूँ, desktop की उपर और मेरे system में, यानि मेरे computer में यहां पर Windows 11 इंस्टॉल है तो इसका जो start button दिखाए रहा है यहां पर बीच में दिखाए रहा है यह start आप click करते ही आपके सामने इस तरह से program उपन हो जाएंगे अगर आपके वस Windows 10 है या Windows 7 है तो यही जो आपको logo दिखाए दे रहे यह आपको left side में दिखाए देगा आप keyboard की उपर window key प्रेस करके भी इसे access कर सकते हैं और यहां पर दिखाए दे रहा है pin program इसमें से मैं word start कर सकता है या फिर यहां पर मैं सर्च कर सकता है यह देखिए word अब मेरे system के अंदर Microsoft Word 2021 है मतलब Microsoft Office का 2021 package इंस्टॉल है इसलिए यहां पर word 2021 है आपके case में 2016 हो सकता है 2013 हो सकता है या भी 2010 हो सकता है कोई भी version हो कोई problem नहीं है हाँ नए version में कुछ नए options एड होते लेकिन कोई भी version हो जो मैं तरीके बता रहा हूँ वो तरीकों से अगर आप सीखोगे तो आपको Microsoft Word simple लगने लग जाएगा और Microsoft Word के अंदर धेर सारी चीज़े आप बना पाएंगे तो आपके पास कौन सा version है कोई matter नहीं करता है तो आप इसे start कीजे यहाँ पे क्लिक करके आप इसे start कीजे Microsoft Word आपके सामने शुरू हो चुका है अब जैसी आप इसे start करते हो यहाँ पे आपके सामने जो इंटरफेस आ रहा है इसे welcome screen कहते है अब welcome screen पुराने वर्जन मी नहीं आती direct blank document open होता है 2007 और 2010 में direct blank document मैं हमेशा comparison करते रहोंगा कि पुराने वर्जन में क्या आ रहा है और नए वर्जन में क्या नया है राइट? don't worry तो आप यहाँ पे blank document पे जैसे click करोगे आप आ जाओगे directly Microsoft Word के इंटरफेस में लेकिन उसे पहले इस welcome screen में क्या क्या है देख लेते यहाँ पे home tab नया document लेने के लिए new option दिया है existing file open करने के लिए open option दिया है यानि कि पहले से आपने later head बना है कोई resume बना है तो यहाँ से आप open कर सकते है या फिर आप recent use file में से भी उन file को open कर सकते जो recently आपने use की वो file यहाँ पे दिखाए देती है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो जो files recently used की उनका नाम यहाँ पे आ रहा है तो सबसे पहले तो मैं शुरूरात करूंगा blank document से यह ready template मैं नहीं इस्तमाल करूंगा हाँ यहाँ पे ready directly बनाने तो यहाँ से अप ready template उठाओ calendar डारेक लेलो लेकिन हम blank document पहले लेंगे तो अब हम आ चुके Microsoft word के interface में यहाँ पे screen को समझ लेते Microsoft word के interface को पहले जहान लेते अच्छे से सबसे उपर जो दिखाए दे रहा है यह blue वाला इसे title बार कहते है सबसे उपर में आ रहा ही है title बार में आपको document यहाँ पे नाम दिखाए दे रहा है Microsoft word में जितनी भी file बनाते है उसे document हम कहते है याद रखे और इसका extension रहता है .docx extension क्या होता यह save के time पे मैं आपको बताऊंगा फिलाल यह title बार में यहाँ पे उसका नाम दिखाए दे रहा है document और यहाँ पे इस file को हमने अभी तक save नहीं किया इसलिए इसका default name document ही रहता है और उसके left side में यहाँ पे आपको जो tools दिखाए दे रहे इनको quick access tools या toolbar बोला जाता है auto save, on off करने के लिए option है उसके बाद यहाँ पे save का option है यहाँ पे undo redo का option है तो यह है quick access toolbar quickly access करने के लिए यह tools यहाँ पे आपको मिल जाते है और right side में title bar के right side में यहाँ पे आपको दिखाए देता है close, maximize, restore और यह minimize minimize यानि कि यहाँ पे minimize करेंगे तो यह पूरा minimize हो जाएगा और यहाँ पे आप task bar पे click करते हो तो यह दुबारा open हो जाता right मतलब close नहीं होता है close से directly close हो जाएगा तो इस तरह से यहाँ पे title bar होता है अब हमने title bar जान लिया अब यहाँ पे आपको file, home, insert, design, layout यह जो options दिखाए दे रहे है यह basically है tabs right इन्हे tabs बोल हो जाता है याद रखिए अब जब मैंने home tab पे click रखा यह देखिए यह पे आपको पता भी चल रहा है यह home tab पे click है उसके नीचे blue line आ रहे है जैसे मैं insert पे click करता हूँ तो यहाँ पे नीचे की options change हो रहे है तो इन्हें ribbon कहा जाता है यह ribbon है insert tab की ribbon में कुछ और options है design में कुछ और options है यहाँ पे layout में देखिएंगे तो page size related options आपको मिल जाएंगे तो यहाँ पे मैंने home पे click कर दिया अब home tab में जब मैं आता हूँ ज़रा इसे थोड़ा सा detail में हम समझ लेते है तो इस ribbon के उपर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एक नाम है clipboard यहाँ पे font यहाँ पे एक नाम है paragraph तो इन्हें group कहा जाता है यहाँ पे style group है यहाँ editing group है आगे यह दिखाय दे रहा है तो इन group के अंदर क्या होता है अलग-अलग options इसे clipboard group में copy page को option मिलेगा font group में आपको formatting को option मिलेगा paragraph को आपको alignment को option मिलेगा तो ऐसे अलग-अलग options आपको insert में भी मिलेंगे insert में pages group है illustration group है add-ins group है तो अगर किसी ने आपको कहा कि भाई मुझे यहाँ पे word art insert कर के दो और उसने steps भी बताए word art available है आपके text group में insert tab में तो आप insert tab में पहले जाओ कि और यहाँ पे text group ढूड़ोगी यह रहा text group दिखाए दे रहा है और यहाँ पे word art आपको मिल जाएगा इस तरह से तो यहाँ पे group वाई आपको याद रखने के पर इस group section में इतनी सारे options available है चलो ठीक है यह ribbon होता है और यह tab होते ही यह समझ मैं आपको यहाँ पे और यह file menu है basically menu है जिसके अंदर बहुत सरे options रहते हैं आगे चल कर देखेंगे उसके बाद यहाँ पे आती है scale जो कि आपको help करती है alignment या फिर बहुत सरी चीज़े करने में जैसे आप later head बना रहे हो तो उसको proper align करने के लिए help यहाँ पे scale का होता है proper tab setting करने के लिए scale का use होता है तो यहाँ पे scale horizontal भी है vertical भी है अब यहाँ पे जो blink होते हों दिखाए दे रहे हैं इसे हम cursor के याद रखिया this blinking line known as cursor यह हमारे typing का starting point बताता है यहाँ से हमारा typing आगे जाने वाला यह cursor होता है और cursor के साथ-साथ यह जो mouse pointer आ रहा है जैसे मैं यहाँ पे घुमा रहा हूँ अभी यह mouse pointer खाली दिखाता रहा हूँ यह I करके लिखके आ रहा है यหाय झाग आउपको यह बढ़ा कर रहा हूं इससे insertion pointer कहते है जो mouse pointer उससे insertion pointer कहते है जब आप mouse pointer नो लेते हो तो यह देखिए इस थरह से आज्हें mouse pointer पुरा नीचे व तो आय आता है insertion pointer यहाँ takiego pointer by Feverage is total pages one ऐ और one of one इस पिता रहा है इसे status बार कहते हैं कि इस page का status बताएगा, साथ में page का zooming level कितना है, अगर आप यहाप यहाप बॉटम कॉर्णर में आओ गया और देखोगे, page का zooming level है 159 percentage, अब मैं इस zooming level को कम कर रहा हूँ, ज़रा ध्यान दीजिया, मैंने कर दिया, zooming level को कम और इसको रख दिया 10 percentage, कितना zooming level र मैं final exam के question में add करने हूँ, जिसकी मदद से आपको certificate मेलेगा, तो आपको याद रखना है, मैंने suppose वापी पूछा है कि Microsoft Word के अंदर minimum zooming level कितना है, तो उसका जवाब आप दे सकते हैं, अगर आप वीडियो द्यान से देख रहे हो तो, so got it, चलो ठीक है, आपको यह आइड़ा चुका है, minimum, maximum zooming level, और मैं zooming बढ़ा सकता हूँ, keyboard के जरीए, और mouse के जरीए भी, keyboard के जरीए मतलब, keyboard का control button मुझे प्रेस करके रखना है, और mouse का जो scroll button होता ना, बीच का button, left और right, दो mouse के button होता है, आपको पता है रहेगा, यह basic जानकार देने की मज़रोद नहीं है, अलड़ी आगी की तरफ गुमाओ, zoom in होते जाएगा, आगी की तरफ, right, और अपनी तरफ गुमाओगे तो zoom out होते जाएगा, तो आप ऐसे keyboard की मदद से भी zoom in, zoom out कर सकते है, बस scroll bar आगे पीछे घुमाना है आपको, right, so पहले तो आपको यह पता चला, Microsoft Word का interface, अब Microsoft Word का interface हमने जान लिया है, तो अब हम तोड़ा सा इसके page size के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि जब भी हमें इसके अंदर कुछ भी बनाना है, तो हमें page के बारे में पता होना चाहिए, तो इसके page size, page margins के बारे में हम जानते हैं, तो अभी हम page setting सबसे पहले सीख लेते ह तो सबसे पहले तो यहां पर पहले कुछ भी content type करता हूँ, page size में आपको दिखाने के लिए, तो content यहां पर लेना है मुझे, basically, तो मैं कोई भी practice के लिए content लेना चाहता हूँ, तो मैं इस तरह से लिखूँगा, rand, open bracket, और close bracket, अगर मैं इतना ही लिखके enter करता हूँ, तो य पहले वो बता देता हूँ, इसे मैंने select किया, ऐसे अब select कर सकते है, click and drag, mouse का, left button यहां पर click करना है, उसके बाद drag करना है, उपर की तरफ, यहां पर cursor रखिए पहले, click कीजिए cursor से, और left button यहां पर click करके रखना है, दबागे रखना है left button और खीचना है नीची की तरफ, तो Ctrl A button पहले प्रेस करो, और delete button प्रेस करो, और delete button प्रेस करो, यह चूमंतर हो जाता है, I am into से delete हो जाता है, अब देखिए, मैं क्या करो, यहां पर मैं rand open bracket लिखने के बाद, मुझे थोड़ा सा बड़ा paragraph चाहिए, तो rand open bracket मैं zoom करता हूँ, ज्यादा zoom करूँगा तो mobile से बाहर bracket close, अब याद रखिए, जब आप bracket close, bracket open, यह वाले brackets से यूज़ करना चाहते हैं, तो उन्हें आप shift button प्रेस करके यूज़ कर सकते है, shift button प्रेस करके आप open bracket देंगे या close bracket देंगे तो आएगा, अगर आप shift नहीं प्रेस करोगे तो वापे 90 आ जाएगा, तो वापे क्योंक प्रेस के लिए, 51 pages आगे और हम लोग अभी है page number 50 पे फिलाल, यहाँ पे आपको 51 पे basically, 51 पे हम लोग, अगर मैं करसर उपर रखता हूँ, हम लोग कोन से page पे यहाँ पे बताएगा, यहाँ पे directly अपडेट हो जाएगा, इसे कभी-कभी अपडेट होने के लिए टाइम लग इतना सारे paragraph इसलिए insert किया, क्योंकि मुझे page का settings बताना है, page के बारे में आपको बताना है, तो वो है layout tab, सबसे पहले layout tab में हम जाएगा, दिखाए दे रहा है, layout tab में यह जो pages आ रहे, 51 आ रहे, इसकी size कौन सी, total 51 pages की, तो यहाँ पे layout tab में सबसे पहला option आपको यहाँ पे size दिखाए दे रहा है, जिस पर मैं click करूंगा, और size पर click करते हैं, यहाँ पर आपको दिखाए दे रहे, यह later size selected है, अब later तो हम use नहीं करते है, later में 8.5 by 11 inch size रहता है, later का दिखिए, तो यहाँ पे हम ज़्यादा दर A4 size आज कल use करते हैं, तो मुझे A3 चाहिए, A5 चाहिए तो मैंने यहाँ पर click कर दिया, जैसे मैंने A4 किया, तो आपको कुछ changes नज़र आएंगे, यहाँ पर status बार पर नज़र आएंगे, जातर page में कुछ यादा changes नहीं नज़र आ रहा है, लेकिन यहाँ पर दिखाए दे रहा है, total 51 पर जिसते 2 page कम होगे, कैसे, तो अगर आप मतलब यह page vertical है, vertical है नहीं कि मैं इसको zooming कम करके दिखाता हूँ, zooming कम करने के लिए control बटम प्रेस किया और scroll बार अपनी तरफ घुमाया, right, माउस को middle बटन है, scroll बार अपनी तरफ घुमाया, तो यह page vertical दिख रहे है आपको, तो यहाँ पर आपको orientation नाम का एक option मिला रहा है, layout म orientation, यह आपको सबसे पहले पता होना ची, page को आप portrait की जगर landscape भी कर सकते हैं, right, तो printing के लिए page आप कैसे भी रखो, यहाँ पर landscape अगर set करते हो, तो यह horizontal प्रिंट होगा, यहाँ पर portrait प्रिंट होगा, मतलब page तो आपको printer में एक ही जग पे ऐसे vertical ही रखने रहते हैं, लेकिन यहाँ से अगर आप landscape करते हो, तो landscape horizontal प्रिंट होगा, vertical चाहे तो vertical, यहाँ पर बस एक click से horizontal, vertical में change होता है, और वो layout tab में है, वो याद रखना है, यह सबको पता होना चीज़, सबसे पहले, मेरे सबसे यह जान करे हूँ चीज़, next, यहाँ पर margins हम देख लेते हैं, अब margins क्य page के लिए जरूत है है, जादा तरह में left और right में हम थोड़ा बहुत कम कर सकते हैं, left और right में भी page का spacing चाहिए हमें, लेकिन अगर आपको लगता है, ज्यादा spacing ही है, तो आप वो कम कर सकते हैं, left और right इसलिए चाहिए कि वो punching के लिए हम यहाँ पर जगत चोड़ना है, so margin मे side से, top, bottom, left and right, चारो side से, one, one inch space है, तो मैं इसे narrow करता हूँ, narrow margin, यहाँ पे click करते ही, सभी side से, 0.5 margin, अब इससे क्या होगा, margin कम होगी, आप बोलोगी आरे वा, इससे space आपको थोड़ा सा और मिल रहा है, pages आपके जहाँ पे, 51 pages, 49 होगे थे, 49 होगे थे, 49 होगे थे एफोर चले जाएंगे, तो वो normal margin ही, ठीक है, professional वाले तो normal margin ही, यूज करते है, और अगर आपको थोड़े से pages बचाने है, printing में, तो आपको लगता है, बहुत ज़्यादा प्रिंट करना है, और आपको उन्हें बाइंडिंग वगारा तो कुछ करना नहीं है, आप नेरो margin भी इस्त हो, don't worry, columns में में click कर रहा हूँ, और यहां पर मैं करता हूँ, columns में, चले में 3 column करता हूँ, तो यह 3 column में divide हो गया, newspaper में होता है, 2 column, तो 2 column, लेकिन यहां पर गडबड आपको दिखाए दे रही है, जरा ध्यान से देखेंगे तो, वो भी चीज में आपको बताँगा, यहां knowledge अभी होना, ज़रूर है, मेरे साब से आपको, जब आप column में इसे convert करते हैं, तो Ctrl-J, यह shortcut की है, justify की, और Ctrl-J प्रेस कीजिए नहीं, तो यहां पर click की, home tab में, यह देखिए, I mean to say, यह proper align हो गया, right, यह music में बीच में लगा देता हूँ, क्योंकि कुछ magic हो गया, तो आपको justify करते हैं, तो गडबर solve, right, so Ctrl-L, left, Ctrl-E, center, Ctrl-R, right, Ctrl-J for justify, okay, that's it, तो अब मैं यहां पर क्या करता हूँ, justify वगरा, तो मैंने आपको बता दिया, चलो, यहां पर मैं फिर से जाता हूँ, layout tab के अंदर, और यहां पर columns में जाकर, one column करता हूँ, तो आपको idea आ चुका होगा, कि column से क्या होता है, basically, right, clear है, अब यहां पर एक बात याद रखना, margins में आपको यहां पर जाकर, suppose यह margins तो मैंने आपको दिया है, कि यहां से आप set कर सकते, लेकिन यहां पर एक option भी है, custom margin, यह भी देख लो, custom margin में जाकर आप खुद से margin डालना चाहते है, तो you can put the margins, right, यहां पर मैं 0 रखना चाहता हूँ, top, bottom, left, right, सब जगह मैंने 0 कर दिया, 0, 0, 0, 0, 0, मैंने क्या क्या है, यहां पर 0, click क्या 0, tab बटन प्रेस के next, tab, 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 tab से आप next, next, next box में आ सकते, tab बटन कीबोर पे प्रेस करके देखे, okay, और यहां पर बोल रहा है कि आप जो margin fix कर रहे हैं, व पर से आपको page में कई भी margin नहीं दिख रहे हैं, यह कंजूसी की हद हो गई, ऐसा print आप मत करो, कुछ लेटर मिसिंग हो जाएंगे print से, pages यहां पर वैसे कम लगेंगे, लेकिन यहां पर ऐसा printing तो इतनी कंजूसी मत करो, थोड़ा बहुत तो care करो, okay, so यहां पर आप margins custom भी क formatting options देखने वाले हैं, कैसे हम document को format करते हैं, मैं यहां पर home tab पे click करूँगा, home tab पे already click है, और font group में जाओंगा, font group में formatting से related बहुत सरे options है, मैं यहां पर zoom कर रहा हूँ, इसे zoom करने के लिए मैंने control बटम प्रेस करके scroll बार आगे घुमाया, दुबारा बता देता हूँ, और यहां पर मैंने cursor रख दिया, starting में, यह दिखे, cursor starting में रख दिया, enter कर दिया, enter, नीचे, और यहां पर क्या हो गया, paragraph नीचे shift हो गया, जैसे मैं enter करूँगा, और मैंने यहां पर title दी दिया, capital में लिख दिया, chapter 1, capital small कैसे लिखना है, caps lock on रखेंगे keyboard पे, तो यह capital आ जाता है chapter 1 को मैंने select किया, ऐसे click and drag करके आप select करो, जैसे आप select करोगे, इसी की उपर एक mini toolbar आता है, format जैसे आप इसे select करोगे, देखिए, इसी की उपर, यह जो formatting का mini toolbar आ रहा है, यह formatting की options आपको उपर भी दिखाए देंगे, तो आप वो mini toolbar से करो, या फिर यहां से access करो, कोई problem नही तो यहां पर देखिए, font size बढ़ाने के लिए option दिया है, increase font size, इस तरह से आप font size यहां पर बढ़ा सकते, और decrease करने तो decrease यहां पर click करके भी, आप font size बढ़ा दो, उसके अलाव आप यहां पर इसे bold करना चाते, आप इसे italic करना चाते, देखिए, formatting यहां पर जैसे मैं click करू अलग-अलग format के देना चाता हूँ, तो यहां से मैं दे सकता हूँ, अच्छा मैं font color देना चाता हूँ, I can change the font color, देखिए, तो यह options बस click and okay, आप जैसे click करोगे, you can see the result, और यहां पर जाकर आप इसका font style बदलना चाते, अलग-अलग-अलग-अलग-अलग font की formatting आपको मिल चाती है, तो यहां पर font का कौन सा style आप रखना चाते, font यहां पर बदलो, जो font आपको अच्छा लगता है, right, जो मन को भाए, उसे आपको select करना है, दोस्तो, right, तो यह मैंने select कर लिए, चलो, ठीक है, अब यहां पर आपको formatting, पता चलो, formatting दे दिया, अब आपको लगा कि य इसे मैंने इस पर click किया ना, धो डाला, मतलब पूरी formatting clean हो गई, अब मैंने clean की, अब दुबारा मुझे उतनी formatting देने के लिए, वापिस वैसे ही click, click, click करते जाना पड़ेगा, size बड़ाना पड़ेगा, नहीं, इतनी सारी चीज़ी नहीं, अभी-अभी मैंने जो steps की ना, व undo, right, तो यहाँ पर undo कैसे करना है, ctrl-z, z, मतलब एक step पीछे, एक multiple step ऐसे ctrl-z प्रेस करते जाएंगे, तो एक, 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 back, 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 right, one step backward, अब मैं इसे forward करना चाहता हो, तो ctrl-z के लिए undo था, और ctrl-y क्या रहेगा बताओ, पांडू नहीं रहेगा, याद रखिए, ctrl-y, redo, मैं ctrl-y प्रेस करो, यह देखिए, सारे steps फिर से होगे, so यहाँ पर undo options आपको मैंने बताया, और redo options बताया, right, तो undo मतलब ctrl-z, z, जो की one step backward होते जाएगा, और redo मतलब वही forward करते जाएंगे, suppose मैंने इसे यहाँ पर delete कर दिया, यह undo, right, और ctrl-y यह उसी को हम redo use करेंगे, right, तो चलो, आपको यहाँ पर formatting के options पता चले किस तरह से करने, उसके बाद alignment मैं आपको बताता हूँ, alignment वैसे भी मैंने आपको बताया, लेकिन यहाँ पर formatting की बारी है, तो alignment में यहाँ पर देखिए, center alignment, ctrl-e आप प्रेस करो, ctrl-r प्रेस करते हो, right, औ ctrl-l प्रेस करते हो, left, और justify तो मैंने पहले ही आपको बताया था, right, इसके पहले section में, जिसमें मैंने आपको page के setting के time पे column insert किया तब बताया था, तो यहाँ पे center है, right है, और justify alignment है, justify इसको करके कुछ भी मतलब नहीं, result दिखाई नहीं देगा, justify paragraph की उपर होता है, जसी यह paragraph है, ctrl-a करो, यहने justify करो, justify यह देखिए, align हो चुका एक line में, left यह रहा, right, तो इस तरह से justify आप कर सकते है, right और left align होने के लिए, automatically वो word के बीच में space adjust करता है, और उसे justify alignment दे देता है, and now what is the next, यहाँ पर इसे हम select करते है, और इसको जड़ा shade color देते है, shading color, right, यहाँ पे fill color basically, यह fill color हम यहाँ से दे सकते है, तो आप fill color देना चाहते है, तो यहाँ पर इसे border देना चाहते है, तो all border, all borders, right, आपको इन्हें को remove करना है, तो याद रखी, इसे select करना है, यहाँ पर जाकर आप simple no color, और border में जाकर no border, यहाँ पर options आपके पास है ही है, इस तरह से add कर सकते चलो, ठीक है, formatting में आगे बढ़ते है, suppose आपने कोई list टाइप की, अब मुझे यहाँ पर list टाइप करनी है, लेकिन यहाँ पर मैंने बहुत सरा document अलरी content आड़ किये, तो मैं list टाइप करने के लिए एक नया document ही लेता हूँ, control N, control N, नया document मैंने लिया, और मैंने टाइप किय आजे, विजे, आरवी, शंकर, सचीन, अनवी, विराट, ऐसे मैंने नाम टाइप कर लिए, अब यहाँ पे मैं इने सेलेक कर रहा हूँ, तो अभी में मेरा mouse pointer यहाँ पे home tab में उपर paragraph group में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, याद रखी, यह दिखिए, इससे क्या हो रहा है, bullet मैं इसे अलग bullet में लेना चाहता हूँ, तो यहाँ पे छोटा सा arrow दीखता है, याद रखी, उसके बाज़ो में arrow है, मतलब और भी options आपको मिले वाले, वैसे यहाँ पे numbers ले लो, या फिर ABC ले लो, इंट्रेस्टिंग, तो यैसे आप bullets and numbering भी यहाँ से दे सकते हैं, और क्लियर कैसे करते हैं, alignment proper कैसे होता है, line spacing कैसे होता है, इसके idea आपको होनी चाह, और यह मैंने दे दिया, अब हम next देखेंगे कि content को copy paste, या फिर edit कैसे करते हैं, या फिर replace वगरा कैसे करते हैं, वो जीज हम next वाले section में देखेंगे, तो यहाँ पे हम content को copy paste वगरा सीखना चाहते हैं, तो मैं control and button प्रेस करूँगा, नया document में लेता हूँ, नया document में मैंने यहाँ पे लिखा है, रमेश is good boy, क्या लिखा मैंने रमेश is good boy, यह एक sentence यहाँ पे लिखा है मैंने, अब इस sentence को मैं दुबारा लिखना चाहता हूँ एक ही sentence आपको दुबारा लिखना है, तो आपको क्या करना है, simple है, दुबारा type करना है, नहीं, आपको होगी ऐसा, मैं कहूँगा कि इसे select कर लो, select करते ही home tab के अंदर उपर आपको left side में यहाँ पे clipboard group दिखा दे रहा है, जिसमे copy, cut और paste option दिखा दे रहे हैं, अब मैं यह यहाँ पे copy पे click करता हूँ, right, copy click करने के बाद यहाँ पे cursor रखूँगा और enter करूँगा, enter करने के बाद यहाँ पे मैं control V, control V, control V, paste, यहाँ पे paste उपर दिखा दे रहे है, click, यह दिखिए, यहाँ पे click कर रहा हूँ है, जैसे आप paste करते जाओगे, अभी copy क्यों highlight नहीं है, copy तभी highlight होगा, जब आप कोई word sentence select कर लोगे तब, मैंने इसे select कर लिया है, देखिए, sentence word select करने के तरीके याद रखिए, अगर मुझे good word ही select करना है, मैं double click करूँगा, यह अकेला select हो जाएगा, अगर मैं पूरा sentence select करना चाता हूँ, तीन बार, mouse का button, left button, फटा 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 तीन बार, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, फास्ट, ऐसे, यह sentence select कर लेगा, वो कितना इप बड़ा sentence होने तो यह देखिए, यह काम करते, यह वाला paragraph लेते, अब मैं एक document से दूसरे document में कैसे आ रहा हूँ, keyboard की उपर मैं alt tap कर रहा हूँ, जैसे मैं alt tap press करूँगा, alt hold करके र और मैं चाहता हूँ कि इसे मैं select करूँ, यह वाला chapter 1 को, chapter 1 को मैं select करता हूँ, जैसे मैंने select किया, मैं copy करना चाहता हूँ इसे, और मैं chapter 2 को दूसरे page पर, यहाँ पर मैं cursor रखता हूँ, और मैं cursor रखके enter करूँगा, यहाँ पर enter करूँगा, पहले enter, और यहाँ पर cursor उपर कट कट होता है एक लोकेशन से कट होगा दूसरी बेम कट हateg準 करने के लिए का कट होता है और यहां पे नीचे रखना मुझे एंटर करोंगा मैं जगा करोंगगा यहां पर ctrl paste इस तरह से control x control v याद रखिए control x मतलब cut और control v मतलब paste और copy paste मतलब इसे select कर लो copy sorry control x ही कर दिया मैंने undo कर दिया copy मतलब यहाँ पे रहेगा copy किया control c और उपर भी control v जहाँ पे रखना चाहते वहाँ पे आप रख सकते हैं right अच्छा यह clear हो चुका है आपको चलो ठीक है copy paste cut paste हो गया अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ इसे मैं delete कर देता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ chapter 3 copy paste cut paste तो आपको समझ मैं है chapter 3 chapter नहीं यार chapter spelling mistake होगे आपने बताया भी नहीं मुझे ज़रा बताया करो अब यहाँ पे chapter 2 है यह देखिए chapter 2 का मुझे क्या करना है यहाँ पे chapter 2 का जो formatting है वही formatting मुझे chapter 3 को चीए right तो chapter 2 का formatting chapter 3 को apply करने के लिए chapter 2 को पहले select करें द्यान से देखिए इससे पहले select करें उसके बाद format painter में जाए format painter यह option आपको clipboard group home tab में मिल रहा है click कीजिए और यहाँ पे इसके उपर drag कीजिए यह brush मिल रहा है brush को लेकि ऐसा खीचे जैसी undo कर देता हूँ जैसी आप इससे select करके brush के उपर click करते है format painter वो इसकी formatting brush में ले लेता है और इधर fill कर देता है यह time saving है अगेन यह formatting के trips आपको पता होनी चेए बिसिकली format यह copy paste का है ट्रीक है लेकिन हम इससे क्या करें formatting copy करें content नहीं copy करें content copy करने के लिए आपको यह Ctrl-C Ctrl-V Ctrl-X Ctrl-V यह याद रखना है cut paste मतलब move करना copy paste मतलब copy करना format painter का इस्तमाल कैसे करना है definitely आपको इसके idea आ चुकी होगी तो इससे जरूर पहले practice यह देखिए यह topic के practice कीज़े इसलिए मैंने section रखा है तो पहले page size यह margin के practice कीज़े दूसरा हमने section देखा कि formatting कैसे करते है उसकी आपको practice करना है तीसरा हमने देखा यहापे copy paste यह format printer की कैसे practice करनी है format printer कैसे इस्तमाल करना है लेकिन अभी यह session खतम नहीं हुआ इस session में हम find and replace भी देखने वाले find, replace और go to यह options हमें देखने है अब find, replace और go to यह एक time saving option है useful option से याद रखिए अब example ले लो यहाँ पे मैं क्या करना चाहता हूँ यहाँ पे मैं देखना चाहता हूँ कि यह जो video word है इस document में कितनी बार आया है और कहां कहां है तो अगर मैं ऐसे एक एक गिंते बेटूँगा video, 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 video मैं तो चकर आखे गिर जाओंगा कि वीडियो कहां कहां है ऐसे क्योंकि यहाँ पे 50 बेज़े से और मेरा बहुत समय जाएगा लेकिन अगर मैं धूनना चाहता हूँ एक word कितनी बार आया तो keyboard की उपर एक shortcut की मैं दबा दूँगा Ctrl F Ctrl F Find यहाँ पे जैसे मैं Find दबाऊंगा एक navigation pane यहाँ पे दिखाए दे रहा है इस pane में आपको टाइप करना है आपका word एंड बस आराम से बैठ जाना है वो बता रहा है कि इसमें 668 ताइम यहाँ पर जो आपने word सर्च किया है वो आपको दिखाए देगा इतने times आ चुका है और highlight भी कर रहा है वीडियो कितनी बार आ रहा है और अगर मैंने यहाँ पर audio लिख के देखा जो कि word इसमें है नहीं है तो यहाँ पर आपको audio no we couldn't find what are you looking for आप क्या देख रहो हमको नहीं मिल रहा है तो यह कई पर भी रहने है तो जैसे example के लिए मैं क्या करता हूँ मेरा नाम ही यहाँ पर लिख देता हूँ जैसे मैंने यहाँ पर कोई क्या भी नहीं रहा है इधर मेरा नाम लिख दिया मैंने सतीश अब मैं चाहता हूँ कि भाईया यह जो word है कई पर भी हो directly find out हो जाए सतीश तो एक ही बार है तो यह देखते है यह direct highlight हो चुका है और one result ctrl f find ctrl f press key या फिर home tab में extreme right side में आपको आना है and find option आपको दिखा दे रहा है अचा अगर यह video की जगह मुझे audio करना है तो एक एक video को replace करने में बहुत time जाएगा तो ऐसे मैं मैं क्या करूंगा यहाँ पर मैं क्या आपको replace करना है आपको replace करना है वो find out में लिखो मुझे video replace करना है लेकिन किस की जगह जिसकी जगह मतलब replace with में वो डालो जो आपको replace करना है तो वीडियो की जगह मैंने audio कर दिया and replace all धैंट यह देखिए six six eight times replacement हो चुका है क्या बात है time save हो चुका है जहाँ पर भी magic दिखने मिलेगा तभी आपको मेरा music भी सुनने मिलेगा धैन टाडान तो यह magic है ना भई एक एक word आप replace करोगे तो कितना सारा time जाएगा लेकिन Microsoft Word ने आपका यहाँ पर काम आसान कर दिया है और यह काम कब आता है जब आपका कोई agreement है बड़ा सा जिसमें suppose agreement है 2022 का year का उसमे इसे example के लिए बताता हूँ यहाँ पर रमेशी is good boy है मैं control edge करता हूँ मैं रमेश को good नहीं करना चाहता हूँ रमेश को मैं bad करना चाहता हूँ replace all एक second में हो गया all done we made replacement यहाँ पर कितने replacement के six क्योंकि उसको good six times मिला यहाँ पर मैं अभी boy करता हूँ और boy की जगा मैं girl करता ह तो रमेशी यहाँ पर लड़की बन जाएगी दो second के अंदर यहाँ आपको रमेशी is bad girl मैंने बोल रहा computer जी बोल रहे हैं तो यह जो find and replace को option है basically यह 3D8 movie में अमीर खान ने use किया है अगर आपको याद है movie देखा होगा तो चमतकार का कुछ और किया था आमेर खान ने तो य find and replace कैसे किया जाता है, formatting कैसे किया जाता है, practice कीजिया, next section की तिरफ बढ़ते हैं next session है हमारा, यह जो हमने content यहाँ पर type किये जैसे यहाँ पर 50 pages मैंने notes बना लिया है, suppose right, तो यहाँ पर notes बना लिया है, तो अगर मेरे notes आपने देखे होंगे, या कोई भी notes आपने देखे होंगे, मैं एक example के लिए notes open करके भी दिखाता हूँ, यह notes है, जो कि मैंने recently एक video डाला था, learn more channel पर आपने देखा होगा, आयो मैं setting करना सीख गया, right, तो यह जो है, अन्ना जी setting करना सीख गया, फिलाल, यहाँ पर आप देख सकते computer setting notes by 17 यह जो उपर title दिखाए दे रहे न आपको, यहाँ पर website वगर basically, यह जो आपको header दिखाए दे रहा है, फूटर दिखाए दे रहा है, वैसे मैं बताओ, यह setting की notes मैंने free में रखे अपने app की उपर, right, तो आप से आप डाउनलोड कर सकते है, यह setting की पूरी पूरी notes, जो computer tricks और tips सीखना चाता है, वो यह video भी देख सकते है, description में इसकी link दे इस फाइल को बंद कर रहा हूँ, मैं आपको सिखाऊंगा, w अगयरा क्या होता है, फिलाल यहां पर मैं चाहता हूँ कि इसमें header में notes का नाम आड़ करूँ मेरे, तो कैसे आड़ करूँगा, तो यहां पर insert में मैं जाना चाहूँगा, insert tab में आपको एक option मिलेगा, यह बहु यहां पर आके simply आगर आप double click भी करते हो तो अभी यह देखे, header activate हो गया, और page पर double click करते हो तो page activate हो जाएगा मतलब जब आप header activate करते हो, तो आप page पे काम नहीं कर पाऊगे, और जब आप page पे आते हो, double click करके, तो page पे काम करऊपऊगे, header में नहीं कर पाऊगे, तो header पे जाने के लिए, दो तरीके, एक तो यहां पे double click करो, तो ब्याँ पे जाने के लिए, तो यहां पर document title देना है, जैसे मैं यहां पर document title देना चाहता हूँ, suppose यह है, skill course notes, okay, तो मैंने यहां पर title में लिख दिया, skill course notes, वाइस सतीज ड़ले, और date पर click करता हूँ, मैं यहां पर calendar आ जाता है, और कोई भी date यहां पर pick कर लेता हूँ, चलो, okay, आज की date यहां पर आ चु लेकिन footer में मुझे क्या चाहिए, page number चाहिए, तो आप page number यहां से direct add कर सकते हैं, यह देखिए page number option दिया है, लेकिन यह आया कहां से page number, यह header and footer tab, activate हो जाता है, जब आपका cursor header में है, right, यह पिर page के उपर आते हो, तो यहां पर नहीं activate आ भी देखिए, यहां पर header and footer tab अब नीचे आजाओ, suppose मैं footer में आता हूँ, यहां पर double click करता हूँ, तो दुबारा वो देखिए header and footer tab आ चुका है, यहां पर cursor रखिए, और यहां से आप page number आपको चाहिए, यहां से आपको page number आपको कौन सा चाहिए, तो मैंने यहां एक select कर लिए page one of one, one of one वाला page number, मतल नीचे स्क्रोल करेंगे, देखिए, two of fifty, automatic, और इसे आप align वगयरा कर सकते हैं, आप चाहते हैं इसे left में रखना है, तो इसे select कर लो, home tab में alignment है, या control L, यह फ्रेस करके आप align कर सकते हैं, अब साथ में यहां पर logo, add करना है, आपकी company का वगयरा, तो आप insert tab में ही जाहिएग इंसर्ट टैब में, picture एक option है, जहां पर click करके आप directly यहां पर logo के राइड करते हैं, तो पिच्चर टैब में जाहिए, और यहां पर हम क्या करेंगे, picture टैब में इस फिसी सेलेक करेंगे, इस फिसी में आपके जिस भी location पे, जैसे मेरे d-drive location पे, जादा तर pictures अवाले बेले photos करेंगे, तो आप उस folder को select किजिए, d-drive में स्किल को फोलडर select कर लिया है, और यहां पर मैंने ये logo अड़ कर दिया है, अब मैं इसकी size कम कर देता हूं, size कैसे कम करना है, simple है, mouse pointer corner में लेकर आना है, और यहां पर यह ऐसा खीचना है, खीचना है, खीचना है, खीचना है, खी तरफ खीचोगे इमेज की तरफ ऐसे तो छोटा होते जाएगा लेकिन आप एक है कि यह इधर ही चिपक्यार है मुझे यह राइट साइड में उठा के ऐसा रखना है लेकिन इसे मूँ करना है सबसे पहले तो मूँ करने के बिले एक ट्रिक या एक इसे प्याद रखिये वह है कि आपको फिचर फॉर्मेट यह नहीं आएगा इसी है यह फैले कुर्छ करो अब ध्यान से नहीं सुनते या अब इमेज को सिलेक्ट करेंगे पिच्छर फॉर्माट आजएगा उसे आना ही पड़ेगा राइट तो पिच्चर फॉर्मेट आईगा या खाली format tab आएगा पूराना version है तो picture format में यहाँ पर आपको wrap text में जाना है और यहाँ पर आपको in front of text करना है in front of text याद रखिए अब क्या होगा in front of text करती है आप इसे उठा के कई पर भी पटक सकते हैं I mean उसे रख सकते हैं मुग करके and I want to put down oh yeah right यह footer में आ चुका है okay that's it guys तो आपको यह idea आ चुका है अब मैं एक और चीज़ आड करना चाहता हूँ मैं यहाँ पर एक line भी add करना चाहता हूँ चलो यह footer में रखना चाहता हूँ यहाँ पर एक और line भी add करना चाहता हूँ उपर तो line कैसे add करेंगे line draw करने के insert में option दिया है यहाँ पर shapes से shapes में जाओ और धेर सारी line यहाँ पर आपको मिल जाएगी जो line मारनी है चाहती हो वो मार सकते I mean to say arrow वाली line draw करना चाहते line मारना मतलब draw करना यह मेरा मतलब है मारना मतलब समझ के न आप वैसे आपको line मारना आता होगा shift button press करोंगा keyboard पर shift hold कीजिए और mouse का left button click and drag कीजिए यह line यहाँ यहाँ पर आ चुकी है and once you draw the line you will get shape format क्या मिल रहा है shape जैसे आप picture लेते हो तो picture format आता है तो head and footer लेते हो head and footer आता है वैसे यहाँ यह shape draw किया है तो shape format आ जाता है shape का outline कितना रखना है आपको रख सकते हैं आप यहाँ पर outline की style वगरा भी change करना चाहते हैं सब कुछ options यहाँ पर दिये है and like यह आप खुछ से चेक कर सकते हैं color भी मुझे change करना है blue रखना है dark blue रखना है जो भी है इस तरह से तो यह होने के बाद head and footer complete होन आप notes बनाती तो notes बनाती समय header and footer आपको add करना आना चाहिए और कैसे add करना में step by step बता है बाकी बहुत सारे option इसमें आप खुछ से explore करने की कोशिश वहाँ पे ज़रूर करो अब हम next section में कुछ और चीज़े देखने वाले header and footer के अलाव और भी important चीज़े जो हम आगे step by step तो चलिए अब मैं इस section में आपको बता हूँगा कि आप इसको proper notes कैसे बना सकते proper notes जैने कि आपको इससे क्या करना है basically आपका auto mark भी इसमें add करना है आपको कुछ tables भी add करने कुछ shapes भी add करने मतलब एक proper जो होता है na books उसके लिए आपको Microsoft Word के कौन से option use होंगे यहाँ पे मैं इसमें मेरा background में logo रहे company का ताकि auto mark रहे basically auto mark हमें add करना चाहते ताकि मैं print कर तो auto mark दिखाए दे और फिर यहाँ पे इसे कोई भी copy नहीं कर पाए राइट वो आपके लिए copyright के लिए auto mark add कर दो so मैं क्या करूंगा उसके लिए auto mark के लिए आपको simple design tab select कर लेना है design tab यह जरूरी लेकिन यह लिखने से तुड़े ही होता है लोग copy करती है confidential लिखे भी तो आप अपनी company का नाम add करना चाहते है चलो फिलाल यहाँ पे मैं confidential आड करना चाहते हो तो confidential यहाँ पे देखिए पीछे auto mark आ रहे है रहे है यहाँ आपको थोड़ा यह light दिखा दे रहे है अब control P प्रिंट प्रियू आता है तो वह बता रहे है कि कैसे आ रहे है देखिए confidential अब मैं यहाँ पर escape button प्रेस करता हो मैं और मैं चाहता हो यह confidential की जगह अपना खुद का नाम रहे तो खुद का नाम लाने के लिए यहाँ पर watermark में जाकर custom watermark देखिए हम design tab में order mark में मैंने क्लिक क मैंने क्लिक किया एक dialogue box आपके सामने आएगा अब इस dialogue box में confidential के जगह लिखना चाहता हूँ जैसे complete technology हमारे channel पे video आप देख रहे हो so I am going to put the complete technology technology ठीक है यह नाम मैंने लिख दिया and I can change the font font size and there are a lot of options तो मैं वो change कर सकता हूँ यहाँ से अगर मैंने इसे dark रखा और मैं control P button press का तो तो यह dark आ रहा है और यह थोड़ा सा odd भी लग रहा है इसलिए आपको dark रखना है रखना है आपकी उपर है dark color so यहाँ पर एक और options भी उन्होंने दिया है कि वह semi transparent है यह already dark रखे भी semi transparent मतलब थोड़ा बहुत light दिख रहा है अगर मैं इसे हटा दूंगा न यहाँ और मैं apply करूंगा भी देखिए यह पूरा dark हो जाएगा semi transparent मैंने हटा दिया एक मिन मैं इसका color rate रखता हूँ अभी apply rate द transfer रखते हैं लेकिन मेरे साब से तो यार यह text वगरा ओटरमाक से तो आप picture ओटरमाक अड़ करो लेकिन कैसे एड़ करो तो इसी box में जारा ध्यान से देखो उपर एक option दिया है picture ओटरमाक नहीं चाहिए तो no ओटरमाक लेकिन चाहिए picture वाला चाहिए तो select picture from file और यहाँ पर percentage लेना चाहते हैं यह 100% तो बहुत बड़ा हो जाएगा 50% लेलो और कम हो रहा है और कम करना चाहते है आप यह पर लिग भी सकते है अगर आप यह percentage नहीं दिखाए दे रहे है you can write down there 25% नहीं नहीं मुझे यार और थोटा चाहिए यह भी बहुत बड़ा लग रहा है so you can go for 10 percentage okay चलो ठीक है यह लोगो थोड़ा सा मुझे प्रोफेशनल एक दम बीच में ठीक लग रहा है ओके इस तरह से आप लोगो ऐड़ कर सकते हैं it looks and light तो आप इससे थोड़ा सा डार्क हो जाएगा ज्यादा है यह देखिए तो यह ज्यादा डार्क हो जाता है यहाँ पे तो ला जाता है देखा कि कैसे आताए प्रिंट में भी डार का राता है apply किया अखे किया यहाँ पर आप देखेंग और शओ आपको मिल जाती है यह देखिए पिच्चर तो यहां से आप डिरेक्ली डोक्यमेट में चाहिए, मैंने पिच्चर एडक ना आपको आलड़ी बताया लेकिन no citation में अमने चाहिए लेकिन आपको डोक्यमें यहाँ पे मात करना है पीच्चर तो यहांप इमने एक cursor रखने के बाद पिच्चर में जाइए, इस पीसी में जाइए, आपको किसका भी photo लेना है, जैसे आप मेरा फोटो ले लिजे, एक काम कर लेता हूँ, मैं मेरे photos folder में जाता हूँ, एक कोई भी photo में मेरा ले लेता हूँ, यहाप फोटो दिखा ए, दे रहा है आपको, मैं इसे insert कर देता हूँ, यहाप यहाप इस तरह से photo insert कर सकते हैं, यहाप यह बहुत बड़ा आ रहा है, मैं इसके उपर click करता हूँ, यह देके corner पर mouse पॉंटर लेकि है ना हमारे पास उपर देखिए और रैप टेक्ष में इसे इन फ्रॉंट आप टेक्ष मत कीजिए अभी इन फ्रॉंट आप टेक्ष करेंगे तो इसके पीछे टेक्स चला जाएगा वहाँ पे नीचे ठीक था क्योंकि वहाँ पे टेक्ष नहीं था और हमें ब्लैंक स्पेस प तो आप यहाँ पर रखोगे ना टेक्स्ट हट जाएगा उदर जहाँ पीचर जा रहा है वाँ क्या इंट्रेस्टिंग है तो आप यहाँ पर रखना चाते हो जैसे आपने न्यूस पेपर वगरा में देखा होगा ना बहुत सरी जागा पर तो वैसे ही कुछ है यह आप यह यह आप साइज कम कर सकते है तो यह साइज मेने कम कर दिए इस पिच्जर फार्मैट में रीध्व बैगराउं एक oluş बरम कर लेता है और अगर आपको लगता है या या डैघ्राउंड त inter bisa मेरे मेरे में अ सर को भी देक्र कर लिया कर लिया है तो ऐसा ना हो इसलिए आप इस पे क्लिक करो और यहां पर यह देखिए Mark area as a keep पे क्लिक कीज़े और इस पे drag कीज़े कि मेरा जो सर है वो तो आने दो और मेरे shoes आदे कट गए है उसे भी मैं लेना चाहता हूं Mark area as a keep तो यहां पर आ चुका है लेकिन एक्स्ट्रा आ गया है यहां पर कुछ Mark area, erase ले लो यह वाली चीज़ भी आ गई इसको हटा दो इसको हटा दो राइट और इसको भी हटा दो shoes के बीच में भी कुछ गड़बड हो गया ठीक है Now I can say keep changes यहां पर दिखाए दे रहा है keep changes ओ थोड़ा सर कट गया राइट तो ठीक है बतलो आपको idea आ चुका होगा भी कैसे करना ही है and you can do it wrap text में जाकर इसे भी क्या कर सकते आप square या tight या पी जो भी करना है square मत कर इसे आप square कर गए तो square आ जाएगा इसे tight कर लो जब आपके वास PNG में जए tight कर लो इसे यहां पी थोड़ा सा background और भी आ चुका है तो कोई बात नहीं उसे आप erase कर सकते मैंने idea तो दे दिया आपको लेकिन यह tight करके आप ऐसा रख सकते है तो idea मैंने दे दी कि कि कैसे आप picture insert कर स जो कि मैंने आपको बोला था आप export line मारने में तो draw करो मारो जो भी है उसके बाद rectangles चाहिए आपको कई पर shapes add करने जैसे मैंने rectangle ली लिया और यहापे मैंने draw कर दिया rectangle और इसके उपर right click करके add text इसमें मैं text लिखता हूँ welcome कुछ भी लिख देता हूँ मैं यहापे चलो example के insert में जाओंगा icons पर क्लिक किजिए icons ने version में मिलेगा याद रखिए पुराना version आपके बस तो यह icons ने मिलेंगे यह पर apple लेना चाहते हो तो apple पर click करो insert करो गाड़ी लेना चाहते हो जो जो चाहिए आपको आप यहां से insert करो वो icons यहां पर दिखाए देंगे आपको right interesting है na graphic format में जाकर आप इन icons के साथ खेल सकते हैं I mean to say खेलना गाड़ी के साथ खेलना नहीं है color बजल सकते हैं इसका गाड़ी है तो यह icon आपको attractive informative notes बनाने के लिए बहुत helpful रहते हैं तो यह icon आप इस्तमाल कर सकते हैं insert में जाकर आप यहां से chart भी insert कर सकते हैं 3D models भी है कुछ आपना content लिखो तो वो जल चक्र बनाना चाहते है right to water cycle बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको लिखना पड़ेगा कि यहां पर क्या आता है cloud अपिर क्लाउड क्लाउड से क्या आता है वारिश आती है बारिश क्या होता है पानी नदी में चला जाता है रइट तो नद तो इंसर्ट के अंदर पिच्चर, स्मार्ट आर्ट, चार्ट वगरा यूज़ कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए इस सेशन में इतना है, नेक सेशन में हम सीखते हैं कि इंसर्ट की मदद से और क्या-क्या इस डॉक्यूमेंट में हम अड़ कर सकते हैं अब आपको यहाँ पे नोट्स में एक टेबल भी आड़ करना है, जिस टेबल में कुछ इंफोमेशन होगर आड़ करनी हैं, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ, यहाँ पे मुझे टेबल आड़ करना है, तो टेबल हम सीखने वाले अभी सेशन में, इंसर्ट में क्लिक करना है, और यहाँ पे आपको ऑफ्शन मिल जाता है, इंसर्ट में टेबल, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, तो यहाँ पे जैसे माउस पांटर गुमाओगे, आपको दिखाए देरे, नमबर आप रोज इंसर्ट होते जाएंगे, वन, टू, थी, फोर, फाई पर निचे देखे रोज, अली को हम रोज बोलते हैं, और वर्टिकल लएन को कॉ लोज बोलते, अब यह बच्चा बच्चा जानता है, इसको बताना ही जाता है, जरू होते हैं अब यह द्रैक करो, यह देखे, इतने रोज और इतने कॉलम आ जाएंगे, या पिर आपको प्रियल नंबर आगे, जाने के लиях राइज या नाम टmqu've कर सकते हैं, यह राडव प्रेस कर लिए से आना Ready है कर ने प्रेस कर सकते हैं, यह राडवных स्वेतकी प्रेस रेट तो में चुड़न का नाम एड़ किया शारुक खान इस तरह से तो आप अलग-अलग यहां पर आपके शुड़न के नाम एड़ कर सकते हैं यह सब हमारे श्टुड़न है एक्जामपल के लिए अब यह हमारे पास नहीं पढ़े हैं फिर भी हमने एड़ कर दिये हैं EU चाह Gir में 3 खानको एड़ कर दिये हैं और यहां पर ओंन नंबर आड़ कर सकते हैं हैं काव मतलगा एगा और उसके बाद इनकी सीटी ृक्टे लिक सकते हैं और उसके बाद इनका जिख सकते हैं तो इस तरह से लिक आ角शने लेकिन आपको जखते हैं यहां पेर और कॉलमल में कुछ और इंफोमिशन एमेल आइडियो गर अड़ करना है तो कॉलम कैसे इंसेट करेंगे आप क्या करो यहां पर करसर रखो लाश कॉलम में लाश कॉलम में करसर रखे आपको जाना का पर लिएवट टैब में धेर सरी ऑप्षन है देखिए यहां पर टेबल से रिलेटर धेर कॉलम ज्युक देखिए कशने इंसट लेट करहा है तो मैं इसे सलेक्ट रखोमगा मतलब क्या इसमें करसर एक तो रखो तो भी चले गा और जाके इलीट कॉलम करो यह इलीट कॉलम तो यहां पर इंसर भी होता है यहां पर कॉर्णर पर क्या के साइज पाड़ा सकते है ऐसे आपको लगता है या पिर सिरियल नंबर देख लिए इस पेस आ चुका है तो इस कॉलम के बॉर्डर पे माउस पोईंटर लेके आजाओ इसे आप इधर खीको जितना उस को लगता है कि इतना ही होना की इतना इपका स्पेसN कर कर सकते यहां डीजैन पार लेकिंच कर सकते यहां बार्डर पेल पेञा के सही फедवा बॉर्डर सबने ले लो और फिर यहां पर जाके all order कर लो जो भी यहां पर select करते हो न वो all order से apply हो जाती है तो यह कापी interesting option है table के साथ काम करने के लिए आपको यह चीज़े पता होनी चाहिए कि रोज कहा से insert होते है, column कहा से insert होते है हाँ यहां पर रोज insert करना है तो एक और तरीका है मेरे पास यहां पर cursor last में रखूंगा और keyboard पर tab बटन दबा दूँगा, tab, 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 tab बटन दबाते जाओंगा तो यहां पर रोज ने-ने insert होते जाएंगे, undo कर रहा हो है, यहां पर यहां पर जा सकते table layout में basically, table के अंदर cursor रखा हुआ है तो layout tab मिलेगा, click कि इस layout tab में और जाकर यहां से आप insert below कर दीजिए, insert below below below, यहां पर formatting में थोड़ा सा issue आ रहा है, लेकिन आप select all करके यहां पर click करो, और table design में जाके, border में जाके, all borders, वो apply हो जाएगा, अगर नहीं दीख रहा है तो, formatting भी यहां पर shading color है, जो आप खुद से भी change कर सकते है, so you can try it guys, तो इस तरह से आप table यहां पर insert करते है, अच्छा, यहां पर एक और चीज़ है कि आपको readymade table चाहिए, आपको लगता है, यार मुझे ऐसा है, readymade table insert करना है, तो insert में जाओ, table में, आपको यहां पर नीचे एक option मिल जाएगा, quick tables, जो कि readymade, आपको tables मिल जाएगे, जो कि formatting और सब कुछ add रहे तो readymade table चाहिए, तो वो भी आप ले सकते है, readymade format वाला, और आप खुद से draw करना चाहते है, तो drawing option भी इन्हों ने दिया, draw table, draw table में जाओ, ऐसा rectangle draw करो, कितने rows और column चाहिए, यह आप ऐसे draw करते हैं, बैटो, एक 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 करके draw कर सकते हैं, यहां पर rows मैंने लिए, दो यह रा अब इतना बड़िया document हमने यहां पर बना लिया, header and footer, images, logos, watermarks, सब कुछ add कर दिया, अब यह document हमें save करना है, PDF में save करना है, Word document में save करना है, protect करके save करना है, या फिर इसे print करना है, तो यह सारी जानकरिया भी हम लेते हैं, तो चलिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंग यहां पर मैं my documents लेके save कर दोंगा, my documents चाहिए, या फिर more location क्लिक करके, यहां पर जैसे more location क्लिक करोगे, वही file में save options है, वही आएगा, और browse options पर जाएंगे, browse में जाकर वो बोल रहा है कि आपको यह document कहां पर save करना है, तो save का तरीका है control less, control less करो, यहां पर जाकर more locations लेलो, नए वर्जिन में ऐसा आता है, और पुराने वर्जिन में control less प्रेस करते ही, यह dialogue box आता है, अब यह मैंने कैसे लाए dialogue box यह बताओंगा, डोंट वरी, लेकिन आप देखेंगे, यहां पर control less पुराने वर्जिन में प्रेस करते ही, यह वाला dialogue box आता है, तो इसमें आपको more options यहां से जा सकते हैं, या फिर more options में जाकर यहां से भी लाज सकते हैं, ब्राउज में, ब्राउज में जाओगे, तो यही option आ रहा है, दिखिए, कहां पे save करना है आपको, तो आपको पूछ रहा है कि यह location पहले select करो, चलो मैं इसको save करना चाहता हूँ, desktop की उपर, और मैं यहां पे लेना चाहता हूँ, Microsoft Word practice file, यह हमारी पहली practice file है, यह practice के लिए भी देता हूँ, Microsoft Word practice file, यह मैंने इसका file का नाम रखा है, पहले location select करो, कहां पे save करना है, बाद में file का नाम दो, उसके बाद यहां पे आपको देना है, उसका file type, तो अभी आपको देनी की बिल्कुल जरूत नहीं, क्योंकि यह docs type file बनती है, वर्ड का extension होता है, अभी extension क्या होता है, extension मतलब हर एक file का पैचाने का तरीका है, अगर आप यह file किसी को बेजोगे, उसके पास Microsoft Word नहीं है, तो वो docs extension से पता चल जाएगा, उसके कि यह document file है, क्योंकि यहां पे file का नाम आम आपने य का होता है, अलग-अलग, तो Word का DOCX है, Excel का XLSX है, PowerPoint का PPTX है, तो अलग-अलग extension रहते हैं, यहां पे इसका extension याद रखना है, document file का DOCX रहता है, यह exam के लिए मैं पूछूँगा, जो final exams रहते हैं, ऐसे सवाल जो मैं आपको बता रहा हूँ न, यह final exam जो आपको certificate मिलने वाल इसकी जुरुत है क्या है, तो मैं ऐसे टेंपर लिया था, right, document 3 है, तो मैं Ctrl-W करूँगा, Ctrl-W, close, और यह पूछ रहा है, आपको यह save नहीं किया भाईया आपने, right, भाईया या बहें जी, तो आप इसे save करना चाते है, तो save करो, don't save, Ctrl-W, यह बता रहा है कि भाईया, आपन Microsoft Word का, यहापे file, यह रहा हूपर, Microsoft Word Practice file, right, यहापे मैं इसे double click करूँगा, I can open it, तो यह save हो गया, लेकिन यह desktop पे save है, मैं इसे save करना चाता हूँ, और एक बार, तो इसे F12 बटम प्रेस कर आप, F12, कैसे आ रहा है, देखिए, F12 से डालब बहु साता है, इसे save as बोलते है, जो कि multiple times एक document को आप save कर सकते है, right, तो आपको इसको D drive में भी save करना है, तो आप D drive में, E drive में भी save करना चाते है, आप desktop पे same नाम से नहीं save कर सकते है, क्यों, क्योंकि desktop पे already यह नाम से save है, अगर आप नहीं save हो जाएगा, right, एक घर में same नाम के दो बच्चे तो नहीं रहत का, तो PDF क्यों बनाना है, क्योंकि यहाँ पे यह जो file है, यह editable है, मैं अभी इसको portable document format में बनाना चाहता हूँ, तो वो भी दीख लीज़े, F12 बटन दबाती ही, आप क्या करोगे, यहाँ पे word document यहाँ पे selected है, उससे अप select करके PDF करोगे, PDF बनाने का एक तरीका तो यह है, वैसे भी आप file में जाओगे, आपको direct option मिलेगा, यहाँ पे export to PDF, यह रहा, तो यह करोगे आप यह देखो, इस पे click करता हूँ, तो वही dialogue box आ रहा है, publish बस इसको उपर ना में, बट यह वही हो रहा है, वही चीज हो रही, यह देखिए, बस save as type में PDF लिक के आ रहा है, बाक से सोने दो ज्यादा पेज़े से तो थोड़ा बहुत, यहाँ पर processing के लिए time लग सकता है, तो यहाँ पर मेरा processing पूरा हो चुका है, and now I am going to open this file from desktop, यह रहा PDF, टाडाण, open हो चुका है, PDF बन गया है, हमारे notes का, क्या बाद है, right, great, right, okay, तो इस तरह से PDF बनाते है, आपको यह सब कुछ प्रापर आ रहा है, फिर जाओ print बटन पे click करो, लेकिन पहले printer select करो, printer चालू है कि नहीं देखो, यह offline आ रहा है, मेरा printer connected यहाँ पे है नहीं, मतलब चालू नहीं है, HP printer connected है, जो भी printer है, वो company का नाम में आपे रहेगा, आप इसे select कर लेना है printer आपका, और print करना है जब यहाँ पे printer online दिखाएगा, status, तो यहाँ पे print करो, सारे pages प्रिंट होगे, लेकिन सारे pages के दो-दो copy चाहिए, तो यहाँ पे दो copies, यहाँ पे तीन-तीन copy चाहिए, तीन copies, जितने copy चाहिए आप यहाँ पे ले सकते हैं, यहाँ पे आपको print करते हैं समय ध्यान रखना है यहाँ पे वही options आपको नीचे भी दिखाए देंगी, कि page आपको change करना है, page का size वगएरा, या पिर normal margin, page आपको landscape रखना है, तो यहाँ पे portrait कर सकते हैं, जिससे आपको दिखाए देगा page कैसे आ रहा है, यहाँ पे आप portrait कर सकते हैं, तो यह options आपको यहाँ भी दिखाए द कर रहा हूँ, लेकिन उसके लिए मैंने Microsoft Word का dedicated course design किया, यह crash course है, जो important points है, वो मैं यहाँ पे cover कर रहा हूँ, मतलब जो जरुरी है, important तो सभी वैसे, लेकिन जो आपको पहले आने चाहिए, Microsoft Word में पता होने चाहिए, वो सारे points में यहाँ पे cover कर रहा हूँ, लेकिन आग अग course है, Microsoft Excel का जो application के उपर course available है, बहुत ही companies में, and you will get the practice file and all, आपको Microsoft Word का Hindi e-book भी मिलेगा उस course में, अगर आप इंट्रेस्टों जरूरी चेक आउट कीजिए, अगर मेरी teaching style समझ में आरी, पसंद है, तो भाईया, चेक कीजिए, without advertisement, with ISO certificate course वापे सीखने मिलेगा, okay, फिलाल तो म document saves related है, इस document को मैंने desktop पे save किया था, यह मेरा important document है, यह कोई भी open करके देख सकता है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं इसे password protected करूँ, तो उसके लिए मैं F12 बटन दबा दूँगा, F12 बटन दबाने के बाद यह save as का डेलावक्स आएगा, यह सब ऐसे ही रखूँगा, as it is, password देना है, वह ही आपको, मैं password बता हूँगा आपको, क्योंकि मैं आप पे भरोसा करता हूँ, राइट, राइट, यह तो मेरा कोई important file नहीं, इसलिए मैं 123 password दे दिया है, so आप यहाँ पे जो भी password देना चाहते हो, देजीजे, desktop पे इस file को मैं same location पे दुबारा save कर रहा दिखाएंगे, enter password to open file, अयो, यह password डालने के बाद open हो रहा है, क्या बात है, right, तो समझ मैं होगा आपको अभी, तो मैं यहाँ पे कुछ भी password डालोंगो, तो open तो होने वाला नहीं है, तो मैं सही password डाल देता हूँ, तभी open होगा, right, खुल जा, sim, sim, तो आपको पता चला कि, कि भाई, document को password कैसे देते है, right, तो यह instruction में हमने इतना सीखा, अब हमारी बार यह कुछ practical सीजे सीखने की, जैसे कि हम later वगएरा कैसे type करते हैं, और हमारे bio data resume या CV कैसे बनाते हैं, वो हम देखते हैं, तो हमने बहुत सारी चीजे Microsoft Word document में अभी सीख ली, अब आखरी एक और important चीज में आपको बताने वाला हो, कि इस तरह का professional CV या resume जो भी आप बोलो, इसे, यह कैसे हम बनाते हैं, यहाँ पे कैसे shapes अड़ हो चुके हैं, यह shape के अंदर कैसे picture अड़ हो गया, यह attractive resume हमने कैसे ब करूँगा, control and net document लेता हूँ, और सबसे पहले करना क्या, insert tab में जाओ, insert tab में जाकर यहाँ पे shapes option आपको दिखाए दे रहा है, यहाँ पे मैं rectangle ड्रॉ करूँगा, और rectangle कैसे ड्रॉ करूँगा, मैं यहाँ से लेकर इतना portion पे rectangle ड्रॉ करूँगा, जो कि वहाँ पे आपको दि कीजे, shape outline or no outline, outline बिल्कुल यहाँ पे मैं रखना चाहता हूँ, okay, so सबसे पहला step मैं नहीं आगी, उसके बाद यहाँ पे मुझे text add करना है इसके बीच में, तो मैं insert में जाओंगा, insert में जाकर यहाँ पे एक option आपको मिलेगा, text box, right side में, shape में से भी आप ले सकते, text box ले लो पता ही है, example ही दूँगा, ने तो अगर original contact number दूँगा, तो मुझे सोनी नहीं दोगे आप लोग, okay, so example मैंने दे दिया, तो यहाँ पे फिलाल मैं email ID देता हूँ, वैसे इतना popular भी नहीं हूँ मैं, लेकिन फिलाल अपना contact number में, वीडियो में दू तो गड़बड हो जाएग है, तो इसको फ़र्माट कैसे करना है, सतीज डाउले, इससे select कर लीजिया, और इसका जो size है, मतलब तीनों का एक काम कीजिये, तीनों को select कीजिये, center में लीजिये, पहले तो, फिर सतीज डाउले, इसका size बढ़ा दीजिये, इस तरह से, और इसको थोड़ा सा बढ़ा रहा है वो फॉंट आप यूज ले लो यहाँ पर कोई ज्यादा फैंसी फॉंट लेना नहीं होता है रिजुमे के अंदर राइट लेकिन यहाँ पर इक चीज नूटीस करो यहाँ पर इस पेसिंग बहुत ज्यादा नहीं लग रहा है आपको तो इससे सिलेक कर लो और आपको जाना कहा पर देखिया पर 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 इस तरह से अद आइवाँटेट तो मेक इत बोल्ट तो इसे मैं सिलेक करके बोल्ट करता हूं इस तरह से अब एक और चीज़ यहाँ पर क्या किया है अगर आप नोटीस करोगी यहाँ इसका कलर अलग रख है और इसका बैक्राउंड कलर है यह नहीं तो मैं क्या करूंग इससे सेलेक् और Shape Format में जाकर Shape Fill में जाकर No Fill, और Shape Outline को भी No Outline, Outline भी नहीं नहीं कुछ नहीं, अब आपको यह प्रॉपर मिल रहा है, अब एक बार इसकी Size थोड़ी सी कंट्रोले कर लीजे, इसे Select करके, थोड़ी Size पूरी की पूरी बढ़ा देते हैं, थोड़ा रख देते हैं, ठीक है, अब इसे Center में रख देते हैं, अब दूसरा चीज यहाप इस Satish को Color अलग देना है, तो Satish को Select करो, और इसको कुछ अलग Color आपको देना है, वह आप रख सकते इस तरह से, और धोले को भी आपको, यह नीचे वाला टेक्स तो Black में मत रखो, यह पूरा पूरा हमजे White करना है, ओके तो मैं White कर देता हूँ, यह रहा, राइट, ग्रेट, तो आपको यह उपर कैसे बनाना है, आइडेया आ चुका होगा, पहला Section अमने उपर का बना लिया आप उसे और भी attractive करना चाहते है, आपकी सबसे वो करो, लेकिन जादा fancy बनाने की जुरूद नहीं है, वैसे भी, आप जितना decent रखोगी उतना, अब क्या करना है, यहाँ पर आपका जो role है, job role, यह basically यहाँ पर add किया गया है, लेकिन यह भी आपको यहाँ पर दिखाए दे जो content का, जो text box आ रहा है, basically अभी यहाँ पर इसका border दिखाए दे रहा है, तो shape format में shape fill, नहीं, shape outline में no outline, तो आप इसे outline ऐसे गया, उसके बाद यहाँ पर एक photo आपको add करना है, लेकिन उस circle में होना ची, तो उसके लिए insert में जाओ, shapes में जाओ, और यहाँ एक ellipse, यह जो दि जाओ, पर इस circle में picture रखना है, यह भी simple है, shape format उपर दिखाए दे रहा है, tap, yes, मुझे दिखाए दे रहा है, आपको दिखाए दे रहा है, सब को दिखाए दे रहा है, shape fill में जाए है, और अभी आप यहाँ पर picture में जाए, shape fill में एक option है, picture, zoom करके बता रहा हो दोस्तो, picture में जाए है, from file में जाए है, and आपका कोई भी square वाला फोटो रहना है, square में, यह square है, मतलब इसका thousand by thousand size है, अगर आप rectangle वाला फोटो डालोगे न, फट जाओगे, I mean to say, वो stretch हो जाएगा, horizontally, मतलब जैसे picture फटता न, वैसे नजर आएगा, तो वो नहीं करना है, insert करना है, आपको एक square वाला इमेज, वो आपको यहाँ पर proper fit मिलेगा, नहीं तो आप square वाला नहीं डालोगे, तो गडबड हो जाएगी, तो गडबड गोटाले से बच जाओ, और अप इसकी size कम ज्यादा करना चाहते हो, तो करो corner से, यहाँ पर corner पर mouse pointer लेके हो, लेकिन shift button press करके कम करो, shift नह आप इसके साथ कुछ भी changes करते हो, what is next, हम यहाँ पर line मारनी है, यानि कि एक horizontal line और vertical line draw करनी है, basically, अगर हम professional language बोले, तो insert में जाओ, shapes में जाओ, और यहाँ पर line पर क्लिक करो, insert shape lines, यह already पता है, जो मैंने already बताई है, और इसे shift button press करके draw करोगे, तो यह सीधी आ जाएगी, नहीं तो यह TD आ जाएगी, और shape की outline, weightage वगरा जो है, यहाँ से आप change कर सकते है, जैसे आप रखना चाहते हो, आपकी मर्जी, ओकी छोलो, ठीक है, यह line यहाँ यहाँ पर रख दी, और इसको black color रखना है, मुझे basically, इसे select कर लो, shape format में जाओ, shape fill में जाओ, मतलब shape outline में जा करूँगा, यहाँ पर line पर click करूँगा, और यह line मुझे यहाँ पर चाहिए, यह मुझे ऐसा section, दो sections बनाने है, तो मैंने यह दूसरा section बना है, shift button press करके line में यहाँ तक draw करूँगा, page के ending तक bottom तक जहाँ तक है आपके content, और फिर इसे भी shape outline में जाकर weightage दे सकते हैं, one का मै यह resume का format, एक idea में आपको दे रहाँ, basically ऐसा ही बनाना ऐसा कुछ जरूरी नहीं है आपको, right, तो आप आपके सबसे बना सकते हैं, मैं idea आपको दे रहाँ कि इसमें अलग-अलग content type करने के लिए आप क्या-क्या इस्तमाल कर सकते हैं, insert में जाओ, आप यहाँ पे text box में करो, इसी को आप copy paste करो, नीचे रखो, और copy paste करो, नीचे रखो, और इसमें आप content आप add करते जाओ, जो भी आपको अलग-अलग experience आड़ करना है, personal details आड़ करनी है, सारे content यहाँ पे, content type करके तो मैं दिखाऊंगा नहीं यहाँ पे, बस आपको बता रहो कि इन text box की मदद से यह सारी चीज़े adjust होती है, और आपको adjust करनी आनी चाहिए, कि भई कैसे आपको adjust करना है, text box की मदद से हम कैसे content को add कर सकते हैं, अब इस content में कैसे क्या लिखना है, bullets कैसे apply करना है, जैसे यहाँ पे दिखाए दे रहे, bullets अगरा, यह सारी चीज़े मैंने सीखा ही है, already, right, already हो इन्रॉल कर सकते है, that's it guys, Microsoft Word का यह crash course यहाँ पे मैं finish कर ओ, लेकिन अब शुरू करेंगे हम Excel का crash course, तो यह था Microsoft Office का Microsoft Word software, यह तो crash course है दोस्तों, इसमें मैंने बहुत सारी चीज़े बतानी के वैसे भी कोशिच की, जो useful चीज़े वो मैंने सब के सब इसमें cover की है, लेकिन इस एक separate certificate आपको Microsoft Word का मिल जागा, क्योंकि एक separate course है और separate detailed course है इसका, तो इसमें बहुत सारी चीज़े आपको सीखने मिलेगी, क्या क्या सीखने मिलेगी, आप description में जाकर check out कर सकते है उस course को, उसमें ebook हिंदी का आपको मिल जाता है उस course में, yes, ebook भी हम free में दे रहे हैं, उस course क साथ साथ, और देर सारी चीज़े, content देर सारे आप जाकर check out किज़े application के उपर, हमने application के link दी, या play store पर आप skill course सर्च कर सकते है, और skill course application को download इस्टॉल कर लीजिए, और उसके बाद ये course enroll कर लीजिए, तो फिलाल Microsoft Word के इस course के बारे मैं आपको बता है, तो अब मैं certificate लेने के कर लो, उस पर register कर लो, ये पहली चीज़ आपको कर लीनी है, register कर लो, तब तक मैं आपको Microsoft Excel पढ़ाता हो, और Microsoft Excel के बीच में कई पर मैं आपको second step बताने वालाओ, याद रखिए, बीच में कई पर बताने वालाओ, ending में नहीं, तो आप directly Microsoft Excel के ending में जाओगे, मुझे पता है यह इंटरेस्टिंग है, मुझे पता है, आप सीखना चाहोगे, चलिए, शूर करते स्क्रिंग पर, यहाँ पर हमें Microsoft Excel सीखना है, तो पहले हम देखेंगे, Microsoft Excel हमारी computer में start कैसे करेंगे, यहाँ पर आ चुका हमें desktop के उपर, यह मेरा Windows 11 का system है, तो यहाँ पर आपको जो पर मैं क्लिक करूँगा, तो Excel स्टार्ट हो जाएगा, अब मेरे केस में Excel 2021 इंस्ट्रॉल है, तो आपके केस में अगर Excel 2016, 19, 13, 10, कोई भी है, कोई प्रब्लम नहीं है, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ कि नए वर्जन में कुनसे नए आप्शन है, तो अगर आपके ब पास Windows 11 नहीं है, Windows 10 ने तो आपका या पर Windows को logo लेप में आएगा और वहां से इसे स्टार्ट कर सकते हैं, और एक तरीका मैं आपको बताता हूँ, Windows और R की, अगर आप कीबोर्ड पे विन की और R की प्रेस करते हो, तो run command आती है, जिसमें आपको Excel टाइप करना है, Excel, open में Excel कीजिए, OK कीजिए, and that's it, Excel स्टार्ट हो गया, अब यह जो इंटरफेस आपके सामने Microsoft Excel का आ रहा है, यह है Excel का welcome screen जिसमें आपको blank workbook यहां पे दिखाए दे रहा है, और हमें blank workbook से हमें हमारा काम शुरू करना है, यहाँ पर welcome to Excel, drop down, यहाँ पर ready template भी मिल रहे है, drop down tutorial, formula tutorial, यहाँ पर देर सारी tutorial है, but don't worry, यह tutorial यहाँ पर जाओगे तो आप पढ़ते बैटोगे, मैं आपको वीडियो में explain करने वाला, तो इसकी आपको ज़रूत नहीं है, आप blank workbook पे click करके शुरू कीजए, यहाँ पर आपको recent जो file मैंने use की है, या बनाई है Excel के अंदर, वो आप आपको दिखाए दे रही है, यहाँ पर open option, file open करने के लिए, new option नहीं फाइल लेने के लिए, और home option यहाँ पर यह सारा interface आपको home से दिखाए दे रहा है, फिलाल हम blank workbook पे click करेंगे और Excel के screen पे आ जाएंगे, यह है आपका working zone, यह है आपका stadium, basically जहाँ पर हम खेलने वाले Excel क साथ ही हमारा Excel का stadium ही समझ लो, तो Excel के stadium में क्या-क्या है, यह नहीं कि Excel की screen पे क्या-क्या है वो पहले समझ लेते हैं, तो सबसे पहले उपर आपको यहाँ पर जो दिखाए दे रहा है, this is again title bar, यह title bar है, Excel की file को workbook बोलते है, याद रखिए, word की file को document बोलते है, Excel की file को workbook बो page layout, formulas, data, review, view, ऐसे tab आपको यहाँ पर दिखाए दे रहे है, यहाँ पर change किस नाम का tab है, जो मैंने खुद design किया है, तो यह जो है, वो आपकी case में नहीं रहेगा, developer शायद आपने on किया नहीं रहेगा, तो आपके पास रहेगा, नहीं रहेगा, लेकिन यहाँ से अब देखे इसे हम ribbon बोलते हैं, और यह ribbon के अंदर clipboard, font, alignment यह group है, तो यहाँ पर insert पर में click करता हूँ, तो आपको insert के options दिखाए देंगे, page layout पर click करूँगा, तो page layout, तो ऐसे हर एक tab के अलग-अलग options आपको इस ribbon में दिखाए देंगे, उसके बाद सबसे important चीज आपको जान नहीं है यहाँ से नीचे हुँ, क्योंकि अभी देखे, ribbon, group, यह सारी चीज़े आपको Microsoft Word और PowerPoint में भी मिलेगी, लेकिन यह जो चीज़े है, जो आपको Microsoft Word में नहीं मिलेगी, name box, इसे name box कहते है, यह जो दिखाए दे रहा है, यहाँ पर A1, और यह है formula bar, यह formula bar, जहाँ पर हम अपना formula जब देते हैं, तो यहाँ पर हमें दिखाए देगा formula, इसका use कहा है, name box का और formula bar का यह आपको मैं समझाओंगा, बस अभी नाम याद रखना, क्योंकि इनका बहुत ज़्यादा use है, जब आप Excel में काम करते हो, तो यह name box और यह formula bar, उसके बाद, यहाँ पर आ रहा है आपका stadium, जो कि मैंने आपको बताया था, जहाँ पर हमें काम करना है, A, B, C, D, these are the columns, vertical lines Excel में जो है, उन्हें हम columns बोलते हैं, और horizontal lines जो है Excel में उन्हें हम रोज बोलते हैं, दुबरा बता देता हो, याद रखना है, vertical lines को columns बोला जाता है, horizontal lines को रोज बोला जाता है, तो अब आप य multiple sheet insert कर सकते हैं, याद रखिए, अब मैंने sheet 1 पर क्लिक किया, यह देखे, sheet 1, यहाँ पर sheet 5 पर जाता हो, तो यह sheet 5, तो सब में same rows और same column ही रहते हैं, लेकिन कितने rows और कितने column रहते हैं, यह आपके मन में doubt रहेगा, अगर मैं ऐसे down arrow प्रेस करते जाओंगो, तो कितने rows रहे और down arrow, यह shortcut की याद रखना है, डायरेक्ली आप last row पर पहुच जाओंगे दोस्तों, last row, zoom करके दिखा रहा हूं, बताओ, 10,48,576, right, 10,48,576, इतने सारे rows है, इतना सारा records आप यहाँ पर बना सकते हो, control up arrow, right, यहाँ पर एक number row पर हम आ चुके, control down arrow, 10,48,576, दिखिए, कहने के लिए तो यह 10,48,576 रोज यहाँ पर है, लेकिन इतने record अगर हम Excel में टाइप करने जाओंगे, और कोई formula लगाने जाओंगे, Excel प्रॉपरली वर्ग नहीं करता है, हैंग हो जाता है, इतना बड़ा, इतना बड़े डेटा पर काम नहीं कर पाता है, तो इसलिए उन्होंने Excel के आगे क्या advanced version निकाले data analytics के लिए, power query निकाला data handling के लिए, बड़े-बड़े data को handle करना है, power pivot निकाला, right, और power BI भी निकाला data analytics के लिए, तो यह उन्होंने आगे versions इसलिए निकाले क्योंकि बड़े data पर जब काम करना है, क्योंकि एक organization के लिए 10 लाग data तो कुछ भी नहीं आगे की बात है, लेकिन मैं आपको आइड़े रहा हूँ कि दस लाग रोज इसमें है, और हमारा अच्छा काम हो सकता है, वैसे भी, लेकिन बड़ा data जब 1 लाग या दो लाग के उपर data जाता है, और formula आप टाइप करते हैं, तो slow होने चालू हो जाता है, चलो ठीक है, जाएंगे ऐसे, तो column कितने तक रहेंगे, आप बोलेंगे A, B, C, D है, मतलब Z तक रहेंगे, yes, Z तो ही है, लेकिन Z के आगे भी जा रहा है, A, B, A, C, A, D, समझे, A, D, I mean, column का नाम बता रहा हूँ, मैं किसी को A, D नहीं बोल रहा हूँ, समझे, A, D, तो A, D, यहाँ से A खतम हो जाता है, A, Z पर और फिर से चालू हो जाता है, B, A, B, B, column, ओकी, यहाँ पर B, B, column भी है, आपके पास है कि नहीं, पता नहीं, यहाँ पर B, B, C, B, D, B है, जलाओ फिर, तो यह column से यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा, ऐसे कितने column है, Ctrl, Right, Arrow दबा दो, एक एक देखने स 384, छलो, ठीक है, column और rows आपको पता चले है, और हर एक sheet के अंदर है, इतनी सारे rows और इतनी सारे columns हर एक sheet के अंदर है, छलो, आपने इसका interface जान लिया है, और एक चीज रहेगी, यहाँ पर आपको नीचे जो option दिखाए दे रहा है, यहाँ पर status बार है, और status बार में max लेके जाओ, तो यहाँ पर 400 तक ही max रहेगा, इसका, right, Excel के अंदर याद रखिए, तो यहाँ पर 100 नहीं, मैं थोड़ा सा ज्यादा रखना चाहता है, तो मैं control बड़म प्रेस करूँगा, और आगे की तरफ ऐसा scroll करूँगा, zooming लिए और यहाँ पर बढ़ रहा है, कम ज्य box आपको पता चला, shutters bar, zooming level पता चली, tab, ribbons, मैंने आपको बताया, तो यह interface है, इसके बारे में हमने जान लिया, लेकिन interface के साथ-साथ यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पर आपको यह चीज़ पता होनी चाहिए, आप जैसे ही cursor यह जहाँ पर रखते हो, यह cursor जहाँ पर रख रहे हो, यह C column और row number 4 का intersection हो रहा है, तो इसको क्या बोलते है, इसको बोलते है cell, right, इसको cell बोलते, C-E-L-L, याद रखो, C-E-L-L, यहाँ पर यह भी cell है, यह भी cell है, यह भी cell है, यह भी cell है, लेकिन हर एक cell का एक unique ID होता है, जो आपको name box बताता है, name box आपका location बताए कि आपका cursor कौन से cell पे click है, B3 पे click है, आप जो भी type करना चाहोगे, यहाँ पर type कर सकते है, लेकिन यहाँ पर B3 में है, और जब यह आप number type करोगे, तो वो right side में automatic आएगा, देखिए, number align to the right and text align to the left, automatic, तो वो Excel identify करता है, यह number है, यह यहाँ पर, यह number है, text भी detect कर लेता है, तो यहाँ पर यह sale का नाम क्या है, बताओ, E5, यहाँ से जाकर आप देख सकते, E5, इसका क्या है particular sale ID या sale address बोल सकते, आप इसको sale का नाम भी बोल सकते, sale address है F4, right, इसका क्या है, F8, यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर यहाँ पर यह और यहाँ पर G column तक है, तो D4 से लेकर G8 तक है, तो इसे ऐसा लिखते है, D4 से G8, इसे बोलते है range of sale, एक range में इसे लिखे, range of sale, याद रखिए, D4 to G8, range of sale, clear है आपको, तो यहाँ पर जो भी content type करते हैं, वो content कहाँ पर दिखाए देता है, आपको formula बार में दिखाए देत मैं यहाँ पर 9 into 5 type करता हूँ, look at there carefully, मैंने 9 into 5, लेकिन is equal to sign के साथ type किया है, अब यहाँ पर आपको 45 ही दिख रहा है, यहाँ पर भी 45 है, लेकिन इन दोनों में क्या फ़र्गे, मैं ऐसा देखूँगा, यहाँ पर sale में तो 45, 45, same number आप बोलोगे, लेकिन अगर मैं इस पे क्लिक करो और formula बार में देखूँगा, तो बताएगा कि यह answer आपका formula के साथ आ रहा है, और formula बार का काम ही यह है, if there is a formula in your cell, it will display formula, if there is a number in your cell, it will display number, if there is a text, whatever content will be there, तो वो as it is show करेगा, याद रखिए, जो भी content वहाँ पर है, वो as it is show करेगा, लेकिन अगर वाँ पर formula बार ह जैसे मैं is equal to देता हूँ, is equal to, because every formula begins with is equal to in Excel, याद रखो, without is equal to formula यहाँ पर चालू हो गाई नहीं है, and every formula contains is equal to sign also, like maths में आपका यह rules आपको पता रहेगा, कि is equal to है, तो वो formula बनता है वाँ पर, तो यहाँ पर is equal to मैंने दिया, and I am going to click on this cell, और मैंने plus का sign दे दिया, और इस cell पर भी click किया, तो automatic उसने डिरिक किया कि D5 और D6 यह दो cell आपने उठा लिये, I mean to say आप इनका addition करना चाते है, बीच में अपने plus sign दे दिया है, और यह हो गया आपका 90, और यहाँ पर बता रहे है कि आपने formula लगा, so formula बार का काम होता है, कि exact जो content आपने formula से लाए, तो formula बा चला, तो यह पहला हमने इसका interface जान लिया, और इसके बारे में जान लिया, Excel के बारे में, Excel में काम करने के पहले आपको formula बार, name of sale, column, रोज यह पता होना चाहिए, और यह मैंने आपको बता दिया, अब बढ़ते section 2 की तरब, जिसमें मैं आपको बताने वाला हो, कि भई, Excel के अंधर number of sheets हम insert कर सकते हैं, तो delete भी कर सकते होंगे, तो कर सकते हैं, कैसे, delete कैसे करते हैं, sheet को protect कैसे करते हैं, यह चीज़े हम यहाँ भी देख लेते हैं, अब यहाँ पे मैंने 5 sheet insert की, और चाहिए shift 11, नया sheet insert तो हो रहे है लेकिन वो left मैं आता है, याद रखीए, जब यह आप keyword shortcut key से sheet insert करते हो, तो left मैं आता है, shift 11 से अगर आप insert करते हो, और अगर अगर आप इधर click करते हो, और यहाँ पे click करते जाते हो, तो वो right मैं आता है, और आप कोई भी shift को shift कर सकते हैं, कई पे भ आपको इसको इधर लेना है इसको इधर लेना है आप ऐसे ले सकते हैं तो शीट यहाँ पर इस तरह से मुग होती है दूसरी चीज़ इस शीट 11 में आपने कोई content नहीं लिखा है लेकिन इसको इपर right click करके अपने इसे delete कर दे राइट लिट कर दो तो कोई message नहीं कुछ नहीं है कुछ नहीं है डिलीट हो गया डिरेक शीट लेकिन इसमें कुछ content लिखे आपने शीट 10 में लिखा है और आप शीट को right click करके delete कर रहे हो तो वह एक message आपको दे रहा है Microsoft Excel will permanently delete this sheet do you want to continue right उसने कहा क्या आप कुकि Microsoft Excel will permanently this sheet delete करेगा इसके अंदर के content है वो आप undo नहीं कर सकते है मतलब यह sheet delete होने के बाद undo नहीं होगी content undo होगा जैसे मैं इस sheet delete करता हूँ मैं Ctrl Z प्रेस करता हूँ यहाँ पर शीट नहीं आने वाले शीट नहीं आएगी लेकिन हाँ इसके अंदर मैंने कुछ content लिखे है और मैं इसे delete करता हूँ Ctrl Z यहाँ पर होगा content delete कर दिया sheet के अंदर काम करते वक्त मैं undo कर सकता हूँ लेकिन sheet को delete मैंने किया तो वो undo नहीं होता है समझे क्या याद रखना इस बात को याद रखो ok so delete हो गया दूसरा आपके क्या करना चाता हूँ 12 मेनी के बारा sheet insert करना चाता हूँ तो बारा मेनी की हर एक का नाम में देना चाता हूँ तो मैं इसे नाम कैसे क्ईसे दूँगा इसे अब select कर लो select करने कबाद right click करो और rename option दिया इन्होंने, rename पर क्लिक करो या फिर शीट के उपर double click करो, double click करो इसे नाम देना है, jan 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 बोल रहा हूं है, गलत मत समझना मुझे, jan, feb, march इस तरह से आप इसे नाम दे सकते हैं, right, april, best practice के नाम में space दे भी सकते हैं, लेकिन नहीं देना यह best practice है, मतलब आपको य तो अच्छा है, में project भी चलेगा, कोई problem नहीं आप से space दे सकते हैं, right, but मेरा recommendation रहेगा कि इसमें आप space ना दो, best practice है, की sheet में ऐसा ही, जो professional है, वो ऐसा करते हैं, आप बोलोगे, ऐसा क्यों, इसका reason यह होता है, जब हम इस sheet को coding में यूज़ करते हैं, तो हमें यहां पे ना sheet का नाम देना, आपको पता चला, sheet में नाम कैसे देना, right, click करके rename करना है, यह मैंने आपको बताया, delete यहां पर कर सकते है, insert भी यहां पर option दिया, यहां पर view code का option दिया, लेकिन यह आपको अभी ज़रूरी नहीं, जो यह macro से related है, VBA से related है, coding से related है, अब हमें ज़रूर यह sheet can quarter का है, तो मैं इसको थोड़ा सा green color में रहा हूँ, तो आप ऐसे tab color में जाकर, set of sheets की sheets कर सकते है, अलग अलग color से, right, यहां पर आपको color दिखाए दे रहा है, great, और यहां पर मैंने कुछ content type की है, sheet के अंदर, अभी तो कुछ content नहीं, लेकिन example के लिए मैं कुछ content यहां पर ले रहा हूँ, और content मैं random लेना चाहता हूँ, इसलिए Excel में भी हम random यूज़ कर सकते है, जैसे word में मैंने एक random formula बताया था, वैसे यहां पर भी एक random between formula है, आप is equal to करो random between formula टाइप करो, यह देखिए, मैं content कोई भी random लेयर करना चाहता हूँ, बस practice के लिए, मुझे street को protect करना इसके लिए, तो random between में type करोंगा, random between, is equal to random between एक formula में type करो, random between, ओके, और tab ब्रेस करोंगा, keyboard पर tab ब्रेस करती है, यह देखिए, जैसे मैंने थोड़ा सा formula लिखा न, यहाप नीचे formula आ जाता है, आप इससे select करो, और tab ब्रेस करो, यह पूरा आ जाता है, भी तो open bracket, आपको प tab ब्रेस किया, down arrow प्रेस करके उसे select किया, जब भी मैं कोई formula लिखता हूँ, तो यह आगे मैं समझाओंगा, वैसे भी, यहाप नीचे जो आते हीने argument कहते, यह पूरा पूरा syntax है, arguments में हमें arguments में देना है, bottom number मैंने दिया 10, top number देना है, यहाप एक number आया है, इस number को मैं repeat कर रह करे, इसे मैं protect करना चाता हूँ, इस content को, यहापे कोई edit ना करे, तो इस sheet के पर right click करूँगा, मैं protect sheet, यहापे option दिखाए देर, आपको protect sheet, protect sheet में मैं click करूँगा, इसे मैं protect sheet पे click किया, वह आपको पूछेगा कि भाई password to unprotect sheet, भाई password दे दो अगर protect sheet है, उसको unprotect करने के ल और से कुछ गलत काम नहीं करोगे, मुझा कर रहा हूँ, लेकिन यहापे देखिये, delete button, मैं press कर रहा हूँ, the sale or chart you are trying to change is unprotected sheet, to make the changes, you must unprotect this sheet, right, तो आपको right click करना है वह यहाँ और यहाँ पे unprotect बोलना है, और यहाँ पे password देना है, and now you can change it, 1, 2, 3, अब इस sheet में आप यहा मुझे कहना था कि आप sheet को protect करके रख सकते हैं, अगर content आपको किसी को allow नहीं करने, edit करने के लिए, right, तो यह protection sheet का मैंने आपको बता दिया, अब sheet protection मैंने आपको जो बताया, इसमें एक और चीज में आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे क्या होता है, कि कही बार आपको क क्या करना यह sheet में कुछ content allow करने, कुछ content allow नहीं करने, जैसे यहाँ पे मैंने कुछ number यह पे type कर लिये है, एक ही number suppose सब जगा पे लिया भी, तो अब मुझे क्या करना है, suppose यह content मैंने लिखे, इसमें से यह 2 content है इनको मुझे क्या करना है, unlock रखना है, और इसे lock रखना है, मैं इसे unlock रखना चाहूँ तो इसमें मैं type कर सकता हूँ और इन दोनों में type नहीं होना चाहिए या पिर कई भी type नहीं होना चाहिए तो जिसे unlock रखना है उसे select कर लो और आपको home tab में जाना है उपर home tab में मैंने क्लिक किया है आपको format वाले यहां पर जो options दिखाए देना format वाला इस पर क्लिक करना है sales group में और नीचे आपको protection का option दिखाए देगा जिसमें अब मैं यहां पर क्या करता हूँ अगर मैं इससे select करके दिखाऊंगा तो आपको दिखाए देगा कि यह lock cell का icon कैसे है अब देखो कैसा icon है अभी वह highlighted है मतलब यह lock है अब मैं protect sheet करता हूँ यहां से protect करो यहां पि right click करके protect करो one and the same अब मैं यहां पर password देता हूँ 123 123 reenter password दो अब मैं इस content को delete करना चाहता हूँ नहीं लेकिन इस content को मैं delete करना चाहतहु इस वाले content को मैं delete कर सकता हूँ यहां पर कुछ नहीं कर सकता हूँ इवन मैं इन ब्लैंक सेल्स में भी कुछ नहीं कर सकता हूं कि यह भी प्रोटेक्टेड है तो आपको प्रोटेक्शन के आईडिया आ चुकी तो शीट की उपर काम करते वक्त आपको प्रोटेक्शन कैसे देना है अब प्रोटेक्शन की बात आपने चेड़ी भी है तो एक और प्रोटेक्शन बता देता हूं मतलब मैंने चेड़ी है आपने नहीं चेड़ी मैं बता रहा हूं तो एक और प्रोटेक्शन है कि भाई इस फाइल को मुझे लॉक करना है देखो यह तो एडिटिंग के लिए आल आलो बोक्स आता है, बट F12 करूँगा, तो यहाँ पर सेव में क्या होता है, दीखे, चुन्ट्रोलेज करूँगा, तो यह नए वर्जन में आपको डायरेक्ली पहले, टूल्स में जनरल अप्शन और पासवर्ट टू ओपन एक बार दूँगा, एंटर करूँगा, पासवर्ट टू ओपन देखे, एंटर और रेंटर, एंटर, अब अगर मैं इस फाइल को सेव करता हूँ, यह फाइल कैसे सेव होगी, देखिए, एक्सेशन का एक्सेल का मैं इसे Ctrl-W करता हूँ, अब मैं डेक्स्टॉप पे नहीं जाता हूँ, Ctrl-W close कर दिया, फाइल में जाता हूँ, यह देखिए, रिसेंट में मिल जाएगा न, मुझे उपन करने के लिए, दिखा रहे है न, ABC डेक्स्टॉप पे सेव है, चलो यहां से उपन कर लेते, वो पहल कैसे देना है, सब कुछ मैं आपको बता दिया, अब Excel में काम करते हैं, अब डेटा इंटरी सीखते हैं, छलिए, फटा फट, डेटा इंटरी का पोर्शन, जो कि आपके लिए कापी important हो सकता है, तो अब ही मैं इस workbook को यहां पे Ctrl-W कर रहा हूँ, नया workbook ले रहा हू, Ctrl-N, और मैं जूम भी कर रहा हूँ थोड़ा सा, अब जूम अगरा कैसे करना है, बतानी की जुरूत है क्या, नहीं है, अब यहां पर content type करते समय, content type आप ऐसे कर सकते, यहां पर आपको क्या करना है, caps lock मैं on कर लेता हूँ, और यहां पर serial number type करता हूँ, right arrow दबा देना है, right, right, left, या आप left right arrow से भी कर सकते हैं, या टैब से भी आगे बढ़ सकते हैं, तो यहां पर एक चीज आप notice करोगी, अगर आप data entry Excel में पहली बार कर रहे हो, तो यहां पर कुछ columns जो है, जिसको आप देखेंगे यहां पर ध्यान से, कि उस column को यहां पर बढ़ा होना चाहिए, name of student ल लेकिंगे ड्रैक करके खीचो, खीचो पाओ, टाइम जाएगा न, इससे अचा आप यहां पर mouse pointer लेकिया और double click करो, काम खतम है, यहां पर देखो, इसके उपर A और B के बीच में mouse pointer लाना, double click करना, A, B, C, C के बीच, C और D के बीच में mouse pointer, double click करना, D और E के बीच में double click करना सब को एक साथ select कर लो, A से लेकर G तक, और कई पर B, C, कई पर उनके border पर आ जाओ, यहां पर एक arrow आ रहा है, इस तरह से, जो resize का होता है, double click कर लो, सब के size यहां पर एक साथ adjust हो जाएगा, जितना content है, उतना size automatic आ जाएगा, एन इंट्रेस्टिंग, यहां पर देखें, मैं mouse का left button दबा के रखिए, खीचिए, या फिर A पर रखिए, खीचिए, और दोनों के बीच में कई पर भी आ जाई है, कोई भी column के बीच में double click, right, तो यह data entry करते हैं समय important चीज़ याद रखनी, पहले important चीज़ मैंने आपको बताई, column की size कैसे adjust करनी है, okay, आप इसे shortcut की साथ कर सकते हैं, मैं तो shortcut की साथ करना चाहोंगा, आप भी करना चाहोंगे, तो मुझे follow कर लो, right, करना क्या है, control A, content select, okay, पहला, मैंने keyboard को हाथ लगाया, mouse को हाथ नहीं लगाया, mouse को मारो गूली, और आप बोलो मेरी बोली, I mean to say, मैं जो shortcut की बता रहा हूँ, वो, आप इस्तमाल करो, so यहाँ पर प्रेस करना है, alt-hoi, मैंने फटा-फट प्रेस कर दिया, alt-hoi, आप बलो कि इतनी लंबी shortcut की, लंबी ज़रूर है, लेकिन एक दो बार practice करो, यह दे कि मेरा कितना fast हो रहा है, alt-hoi, alt-hoi मतलब होता है, alt-prेस करोगे, तो उपर आपको home tab के लिए, insert के लिए प्रेस कर दिया, alt-hoi, याद रखिये, alt-hoi, sequential shortcut की है, मतलब आपको alt-hoi एक साथ प्रेस करके रखने नहीं है, alt-prेस करो, छोड़ दो, o-prेस करो, छोड़ दो, i-prेस करो, छोड़ दो, okay, right, तो अब keyboard के उपर सब कुछ छोड़ दो, alt-hoi, interesting है न, यह भी मैंने आपको बता चलो, ठीक है, data entry में आगे और चीज, अभी मैं यहाँ पर data entry तो कर सकता है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, right, ऐसा, लेकिन आप इसके लिए form भी बना सकते, आप इसे select करो, इतना select करो, और उपर यहाँ एक form को option दिखाए दे रहा है, data entry form, right, अब यहाँ पर click करो, और यहाँ पर ok करो, जैस Excel में नहीं तो don't worry, मैं बताऊंगा, यहाँ पर click करो, ok करो, यह देखिया, एक form आग एडिटर, यहाँ पर one type करो, name of program type करो, ok, और उसके बाद यह मेरा नाम मैंने लितिया, और कितने marks मिले, चलो, मैंको जितने भी marks मिले, मैंने type कर दिया, total यहाँ पर मैंने निकाला, total के ल सकते हैं, तो यह जो option है, यहाँ पर लाने के लिए, आपको यहाँ पर इस वाले quick access tool bar पर right click करना है, और right click करने के बाद, customize quick access tool bar, right click करके customize quick access tool bar, click किया, यहाँ पर quick access tool bar दिख रहा है, यहाँ पर फिर आप from है, मैं इसे remove कर देता हो, हटा दिया मैंने, यह रहा, अभी नहीं म मेरे पास, तो लाना कैसे, लाना यहाँ से popular commands की जगह, यहाँ पर all commands ले लो, पहले popular commands की जगह, all commands ले लो, और यह secret tips याद रोखवा, यहाँ पर form type करो, for type किया, तो भी for related, यहाँ पर option आएंगे, for type करने के बाद, form select करो, और मैं add कर रहा हूँ, आ गया, that's it, इस तरह से आ आपको यह भी idea मैंने दे दिया, तो चलो, data entry का तो idea मैंने दे दिया, form कैसे बनाना है, अब यहाँ पर one type करने के बाद, मुझे बहुत सो लोगों का data add करना है, तो one type करो, corner पर mouse pointer ले के आ जाओ, यहाँ प एक fill handle का tool बारा आता, देखिए, Excel में तीन तरगे mouse pointer रेते, एक यह यह है, यह है, selection tool, यह जो mouse pointer दिख रहा है, आपको plus sign, यह बड़ा plus, यह selection pointer, यहाँ पर जो corner पर आता है, यह होता है, fill handle, यह दिख रहा है, चोटा सा, यह corner पर ही आता है, cell के corner पर, fill handle, और एक रहता है cell के border पर, यह border पर लेकिया जो यह देखो, यह arrow आता है, four headed arrow, चारो पर mouse pointer लेकिया आता हूँ, तो यहाँ पर मैं fill handle से क्या कर सकता हूँ, ओ, क्या हो रहा है, यार, मुझे type करने की जुरूत नहीं है, आपको क्या करना है, fill handle यहाँ पर लेकिया आना है, control नहीं प्रेस किया तो क्या होगा, one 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 one, लेकिन आप control प्रेस करो, mouse का left button दबा के रखो और खीचो, ओ, interesting, या फिर आपने यहाँ पर two type किया है, अब दोनों को select करो, दोनों को, दोनों को ऐसा select करो, उपर वाला white दिखेगा, नीचे वाला gray और यहाँ पर फिल handle पर लाओ, अब control मत प्रेस करो, अब control की ज़रूत नहीं है, क्योंकि one two में जो अंतर है, वही अंतर नीचे आ जाएगा, मतलब क्या है, one or six लिखा है, तो आगे क्या आएगा, बताओ, six के बाद five add क्या है, मतलब इतना, इसमें जो gap है, बिसलिए, तो छे, पाच, ग्यारा, ग्यारा, पाच, सोला, सोला, पाच है, किस, oh, interesting, तो आप जो number चाहते, आप दो, चार, ऐसे number चाहते है, तो यहाँ पर मैं पाच number ही लेता हूँ, फिलाल, छोलो, ठीक है, control button प्रेस करके, मैंने ड्रैग दिया, अब यहाँ पर नाम टाइप कर लेते है, example के लिए, data हमें इंटर करना है, basically, यहाँ पर मैं random number लेता हूँ, random number कैसे लेना है, दुबारा बताता हूँ, random between, oh, is equal to sign यहाँ पर जब लेते हो, तो इसे bottom और top number देना है, इसमें दो argument देना है, मैंने लिए 10 से 99 के बीच में मुझे random number चाहिए, तो मैंने bottom number 10 लिया, और top number 99 लिया, और मैं enter कर रहा हूँ, 92 आ गया, control D, ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो content है, इस cell के नीचे फिल करने है, control D, आप बोलोगे, वहाँ पर 92 था, अलग कैसे आगया, क्योंकि यह random formula है, बार बार random number जनरेट करते रहेगा, और right में fill करना है, control R, ध्यान से देखिए, मैं दुबारा बताता हूँ, यहाँ पर अपने कुछ भी type किया, hello, कुछ भी है, hello लेलो या कोई number लेलो, चलो छोड़ा number यह 45 है, मैं right में चाहता हूँ, control R, fill right, और bottom में चाहता हूँ, control D, ऐसे, या फिर अगर आप ऐसा select करके करोगे, control R करो, पूरे row में आ गया, तो वही मैंने किया इसके साथ, यहाँ पर random between formula लगा है, और सब जगह पर random formula आ चुका है, क्या-क्या, दुबारा दिखाता हूँ, यहाँ पर random between formula है, मैंने ऐसा select करके रखा है, control D, control R, okay, अब यह formula बार बार number चेंज कर रहे है, इसके साथ तो कुछ तो होना चाहिए, तो यह formula अगर मुझे हटाना, यह एक चीज है, यह tips है, और यह important tips है, जो कि आपको पता होनी चाहिए, सब को, जब आप किसी भी sale का formula नि उसको formula से मतलब नहीं, लेकिन आपका formula मेनत वाला है, तो यह formula यहाँ पर दिखेगा हो, तो आपको नहीं चाहिए, formula नहीं देना, यह content ही देने, तो आप इसे copy कर लो, जहाँ पर formula आपने लेगा है, आगे चल कर, उसे बस आप copy करो, select करके, और paste एक option मिलता है, home tab में, जो कि पूरे sales का formula गा है, random between formula ही नहीं है, अब यह content है यहाँ पर fix होगे, यह change ही नहीं होगी, क्योंकि formula में नहीं हटा दिया, तो चलिए यह और चीज़ आपको पता चलिए, कि sales का formula आप कैसे हटा सकते है, content ही रखना है, तो कैसे रख सकते हैं, अब data entry में basic formulas हमें सीखने की बारी आती है, data entry तो मैंने आपको बहुत कुछ बता दिया, लेकिन एक और चीज़ में data entry में बताना चाहूँगा, यहाँ पर important, data entry फिर cover करते हैं, फिर basic formulas की तरफ बढ़ते हैं, अब data entry में यहाँ पर एक और चीज़ यह है, कि अगर आप data entry करते करते हैं, नीचे चले गए, अब यह चीज़ मैं आपके साथ ज़रूर शेर करना चाहूँगा, और यह सब को पता होनी चाहिए, मेरे इसाब से, क्योंकि यह मैंने practically face किया है, मेरे पहले job में, मैं experience भी बता दिता हूँ, जब मैं पहले job के लिए लगा तो data entry का a job था, ज्यादा अच्छा का सा, Excel का knowledge मुझे नहीं था, 12th pass किया था, job चाहिए था, तो मैंने Excel थोड़ा बहुत सीख लिया था, और गया था, तो वहाँ पे क्या था, कि वहाँ पे ऐसा बड़ा सा data, income tax की file थी, और मुझे data type करना था, बहुत सारे column में, ऐसे बहुत सारे column थे, 20-20 column, और मैं क्या करता था, बार-बार उसका column heading देखके यहाँ पे type काता था, फिर उपर जाता था, और मेरा confusion इसले था वो, क्योंकि वो लंबा चोड़ा data था, income tax में, पैन नंबर, यह नंबर, वो, राइट, ऐसा लाब-लाब, बहुत सारे था, तो यहाँ पे confusion था, कि यार बार-बार उपर जाओ, नीचे जाओ और मैंने देखा मेरे बाजुवाला जो बेटा था data entry करने वाला, उसका यह पहला row था न, वो fix था, पहला row उसका fix था, और यहाँ पे उसे दिखता था, नीचे जब scroll करके type कर रहा था न, कौन से भी row में, तो उसको दिख रहा था, तो मेरा नहीं दिख रहा था, तो मैंने तो data entry में मैं ऐसा परेशान था, तो मुझे लगा कि यार यह परेशानी तो सहरी copies में होती होगी, तो फिर आपको भी यह परेशानी ना हो, इसलिए मैं चाहता हूँ कि यह मैं आपको बताओ, तो क्या करना है, सिंपल है, यहाँ पे एकरसर आप रखो, आपको जाना है, यह थोड़ी से अलग है, यह वाली लाइन देखेंगे, रो में, अगर आप यहाँ पे स्क्रोल करोगे न, ओहो, काम हो रहा है, दोस्तों, आपको यहाँ पे नीचे जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप कौन से रो में काम कर रहे हो, कौन सा heading, column heading, basically उसका वो आपको पता चल र है, क्योंकि वो पहला रोप फ्रीज हो चुका है, और यहाँ से जाकर ही उसे अन्फ्रीज कर सकते है, व्यूव में जाकर, तो यह एक और important चीज मुझे लगा data interest related आपको पता होनी चाहिए, जो मैंने बता दी, सो इसके उपर practice कीजिए, अब next section की तरफ बढ़ते basic formulas अब basic formulas म सबसे पहला formula मैं आपको बताऊंगा, is equal to sum, आप इसे is equal to sum लिखो, open bracket करो, यह आ जाता है, यह बोलता है कि आपको कौन-कौन से number add करने, this, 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 लेकिन आपके पाद ज्यादा number होता, ऐसा थोड़ी करते हो गया, this, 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 आप direct इसे select कर लो, c2 to e2, इनका sum होगा, addition होगा, c2 to e2, जितने भी number आ रहे, 273, देखिया न, delete कर रहा हमे, is equal to this plus this plus this, वही है न, यही करना है न, 273, वही हो रहा है न, तो is equal to sum, open bracket देना नहीं है, देना है, लेकिन tap बढ़न प्रेस करोगे तो automatic आ जाएगा, तो याद रखो यह, यह आदत ही दाल दो, is equal to sum लिखा अपने tap बटन पूरा आ जाएगा, इससे select को, इससे भी आसान तरीका में बता तो, यही formula आपको यहाँ पर मिलेगा, home tab में भी, same, पहले आसान तरीका बात में बताऊंगा, पहले यहाँ पर देख लिजे, home tab में जाना है, और यहाँ पर auto sum पर क्लिक क और यह text है, तो उसे नहीं लिया, उसने पर अबर इन तीनों को लिया, और auto to seven three आ लिए, और इससे भी आसन, जो तरीका में बताने वाला, वो shortcut किये, alt is equal to, alt equal to, जैसे मैं प्रेस करता हूँ, enter प्रेस करता हूँ, ओ, डडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड cell को फिर यहाँ पर आकर double click करो, इस corner पर, phil handle पर double click करो, क्या बात है, बहुत ही time saving गयार, drag भी कर सकते, control नहीं प्रेस करने, phil handle के लिए, बस double click, या फिर drag, या फिर, तीसरा तरीका, इससे select करो, control D, है न, आप बोलोग यार, मुझे पूरा keyboard से ही करना है, माउस को आती नही प्रेस करके, इससे select करो, control D, shift बटम प्रेस करके, आप इससे select कर सकते, यहाँ पर cursor रखा है, shift right, right side में select, shift down, downside में select, cursor कहाँ पर वो matter करता है, मतलब आपका यह cell पर cursor है, shift up arrow, shift left arrow, ऐसा, तो यह selection के लिए याद रखो, alt is equal to, आपको पता चला, max मुझे निकालना है, basic formula में, max म value यहाँ पर आजाएगी, mean मुझे निकालना है, simple है mean, इधर click करूँगा, mean formula आजाएगा, mean type भी कर सकता हूँ में, लेकिन यहाँ पर मैं गलती कर रहा हूँ, यहाँ पर maximum जो आ रहा है, क्या गलती हो रहा है, c2 to f2 ले रहा है, क्योंकि उसके website में सारी number दिख रहा है, तो मै c2 to f2 नहीं करूँगा, इसे delete करूँगा, और क्या करूँगा, c2 to e2, मैं तीनों subject में maximum देखना चाहता हूँ, यह देखिए, अब यहाँ पर भी जोगलती है, is equal to, mean type करो, यहाँ फिर उपर से select करो, यहाँ पर इन तीनों को इस select करना है, enter, clear, max, mean, average, basic formula आगे का देखना च average जब आप निकालते हो, तो decimal places बहुत ही जादा आ रहे, 68.33, 38, 33, 38, 38, 33, 38, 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 एक चीज इंपोर्टन मैं आपको बता रहा हूँ, αपर नम्बर ग्रूप में चाहो हूँ यह पर देखे dizkg бंप अपको करना कया करना क्या चाहते हो वभया क्लिक करते जाओ decreeral the crc करना है, increase, decrease करना है, decrease, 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 पूरा decrease, और round figure कर लेता है, यह देखिए, अब आप इंक्रीज कर लेता हूं, यह 67 है, 63.67, यह 64 कर लेगा, क्या बात है, क्योंकि वो normal rounding method यूज़ कर रहा है, पचास की उपर है, तो वो directly 64 कर रहा है, और पचास की नीचे है, तो उसको कुछ नहीं कर रहा है, तो आपको यह पर average पता चला कैसे निकालना है, और क्या बाकी है हमारे इसमे, count number, यहाँ पर formula देना है, यहाँ पर counting देते है, counting, subject count करना है, यहाँ पर counting, so यहाँ पर click करके count numbers पर click करते हैं, और इन तीनों को select करते हैं, कितने number है, तीन सब्जे के हैं, तो आगया counting करेगा, so इस तरह से basic formulas आपको यहाँ पर मैंने बताए, अब यह vertically निकालना है, तो cursor आपको यहाँ पर रखना है, अल्ट is equal to enter, अल्ट is equal to, अल्ट is equal to से some formula, यहाँ पर काम का रहा है, यह vertical आपको total चाहिए, यह लेलो, यहाँ तक चाहिए, यहाँ तक total, तो आपको idea आचुका होगा, कि यह formulas कैसे सिस्तमाल कर रहा है, लेकिन यहाँ पर एक और formula मैं आपको बताना चाहूँगा, वो है percentage का formula percentage का formula, आप बोलोगे average तो निकाल ले, percentage का formula अलग होता है, वो हमें customize देना पड़ता है, कैसे, it's equal to, this total divide by, divide by what, divide by, कितने में से marks मिले हैं आपको यह, कितने में से मिले, 300 में से, into 100 percentage, तो आपको मिलेगा 91, आप बोलोगे क्या अलग होता है, इसका result और इसका result तो same ही आ रहा ह अब आप यहाँ पर नंबर देखके तो जरूर बताएंगे कि वह सेम ही होता है, देखो दोनों भी same आ रहे, average percentage बिल्कुल same नहीं होता है, ज़रा ध्यान से सुनिए गा, यह तो school में complete हुआ है, average percentage अलग-अलग होते है, क्योंकि percentage 100 में से ही होता है, और average तो आपको number of counts, जो भी होगा, right number of counts, तो यहाँ पर इस case में दोनों सेम इसलिए आ रहे, क्योंकि यहाँ पर 100, यहाँ पर 100, और यहाँ पर 100, 100, 100, 100, 100 मार्ग के हैं, तो आपको तीनों सेम आएंगे, अगर एक subject देड़ सो मार्ग का होता है, और मुझे आपे 150 मार्ग, 148 लेते हैं, और और ये दोनों subject 100 में से, तो ये हो गया 300 में से marks, ये 300 में से हो गया, total, तीनों भी, 1500, 100, 100, उसको मिले 300 में से, 330, पराबर है, मिलेंगे, क्योंकि ये 1500 में का subject है, लेकिन average तो ठीक है, उसका 107, percentage 100 से ज्यादा कैसे हो सकता है, so here it is some mistakes, हमें क्या करना पड़ेगा, यहाद रखो, out of marks से percentage निकाला जाता है, तो percentage average अलग-अलग है, अगर उसके subject के marks, अलग है, so नहीं है, so है तो वो equally रहेंगे, तो यह आपको formula कैसे देना है, idea आ चुका होगा, कि बहुत कस्टमाइज formula दिया, मैंने app 2, बटन दबा दो, edit active cell, a, b, c, d, right, edit active cell, app 2 दबा के, app 2 एक shortcut की याद रहो को, मैं सारी shortcut की बता रहा हूँ, सारी shortcut की मैं practice के लिए भी दे रहा हूँ, इसके लिए आपको description मेरा application है, वहाँ पे practice के लिए मिलेगी, आपको करना का application की पर study material नाम का folder है, study material नाम का folder आपको home tab में मिलेगा, जिसके अंदर आपको YouTube चैनल प्रैक्टिस फाइल मिलेगी, और वहाँ पे YouTube चैनल प्रैक्टिस फाइल में आपको complete एक लाँ चैनल पे यह इसकी practice फाइल भी मिलेगी, यह पूरा MS Office scratch course से related जितनी भी practice फाइल है, या फिर shortcut keys, PDF, सब कुछ आपको मिलेगा वहाँ पे, MS Office scratch course folder में, so check कर लेना, अब यह फाइल में save कर ले तो basic formulas हमने cover कर लिये है, अब हम आगे बढ़ते थोड़े से, आगे के step की तरप, जहाँ पे हम देखने वाले useful options, बेसिक formula के बाद हम useful options सीखेंगे, फिर बाद में हम सीखेंगे advanced formulas, तो अब हमे useful options क्या सीखने, यह मैं आपको बताने से पहले, इस file को मैं save कर देता हूँ, ताकि यह है अमरी practice file 1, जो कि आपको practice के लिए useful रहेगी, इसके उपर ही आप अपने formulas की practice कर सकते हैं, तो मैं इसे MS Office crash course folder में save कर रहा हूँ, practice file 1 Excel की है, तो मैं इसे save कर रहा हूँ, ठीक है, अब इसको दुबारा में save as करता हूँ, और इसमें हम useful options, practice file 2 लिख देते हैं, practice file 2, useful option, save as के लिए F12 button दबाने है, simply और save कर देना है, फटा फटा हो जाता है, तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़े बताने हो लाँ, सबसे पहले useful option बताने से पहले, यहाँ पर यह extra जो मुझे मैंने निकाला था data यह हटाना है, तो मैं इसे select करूँगा, यह total निकाला है, इसे पूरे row को select करूँगा, यहाँ पर click करूँगा, मैं ऐसे delete तो कर सकता हूँ, लेकिन मैं पूरे row को delete करना चाहता हूँ, तो मैं इस row पर click करूँगा, और control minus keyboard पर दबा दूगा, पूरा row delete, गाइब, तो आपको जो चीज़े नहीं चाहिए, वो आप इस तरह से कर सकते हैं, मुझे suppose अब यह basic formulas इस वाले sheet में नीची, क्योंकि अलड़ी वो पहले वाले practice file में है, तो यह नीची, max select करिए, तो मैं इन columns को ऐसा select करूँगा, control minus, यहाँ पर मुझे column add करना है, subject one के पहले, मतलब name of student और subject one के बीच में, तो इस column को मैं select करूँगा, keyboard पर control plus दबा दूगा, control minus से delete ह यहाँ पर मुझे पर शेक्षा है, control plus एड़ होता है, याद रखिए, आपको column select करना है, जिस column के पहले आपको column चाहिए, तो आपको subject one के पहले चाहिए, तो इसी column को select करो, control plus, और यहाँ पर मुझे add करना है, इसका contact number, या जो भी है, कुछ भी add करना है, आप यहाँ पर यह अब मैं जो option बताने हो लो, यह बहुत useful option है, और यह daily use वाले option से दोस्तो, daily use में आते है excel के अंदर, और आपको आने ही चाहिए, सबसे पहले तो मैं आपको sort बताने हो लो excel के अंदर, जो कि यह data tab के अंदर, data tab में भी मिलेगा, home tab में भी यहाँ पर आपको sort मिलेगा, यह द उपर है, इसको कम marks कर देते हैं, अब यहाँ पर जिसको भी ज्यादा marks है इस पूरे list में, अब देखेंगे इसको ही ज्यादा वैसे एक number पर है, तो ज्यादा number वाले जो भी person ज्यादा marks जिसको है, वो उपर आजाए एक number पर, अब मैं एक काम कहता हूँ, इसके marks बढ़ा द लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो रहा है, जैसे मैं पूरा data को select करके Z2A करूँगा, तो वो पहले column की सबसे उसने Z2A कर लिया, देखें, 654321, undo करो इसे, Ctrl Z, ऐसा नहीं करना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस column की सबसे करना है, तो मैं एक तो एक column को select कर सकता ह और मैं Z2A क्लिक करूँगा, तब वो बोलेगा कि भई, इसे आपको क्या करना है, आपने यह column select किया, लेकिन अगर आप इस column को देन से दिखिया, आपने खाली एक ही column select किया है, वो बोल रहा है, Microsoft Excel found data next to your selection, since you are not selected this data, it will not be sorted, मतलब आपने जो data select किया है, बेसिकली, उस data के आ यह formula मुझे हटाना पड़ेगा, यह पर content होंगे, तब यह sorting प्रॉपर हो जाएगा हमारे लिए, तो content यहाँ पर रखने formula हटाना है, तो copy करो, ctrl c, paste करते समय आपको यहाँ पर paste special में जाना है, और value जाना है, जो आपको पहले ही मिलने बता दिया, अब यहाँ पर content है, content रहन तो right, दीवाला निकल जाएगा, मतलब जिसका result है यार, वो तो चकर आके गिर जाएगा, यार मैं तो pass होने रहा था, number 1 आ ले रहा था, फेल हो गया, तो ऐसा नहीं करना है, तो यहाँ पर मत करो ऐसा, ctrl z कर लो, ok, तो करना क्या है, expand selection करना है, z to a कर लो, expand selection sort, यह देखो 294 227, यह proper आ गया, एक तरीका तो ऐसा है, दूसरा तरीका तो पूरा data select कर लो, अब आप इस वाले sort पे click करो, और यहाँ पे एक dial-up box है जिसमें पूछेगा कि कौन से column को sort करना है, वो column यहाँ पे दो, कौन सा column sort करना है, total, और क्या करना है उसे largest to smallest, क्या करना है उसे largest to smallest, ascending, z to a descending, या फिर largest to smallest और smallest to largest, इस तरह से आप ascending, descending, sorting कर सकते हैं, अब मैं आपको sorting के बाद बताने वाला हो, दूसरा useful option, filter, filter के लिए आप shortcut की इस्तमाल कर सकते है, alt AT, तो मैंने alt AT दबा दी, यहाँ पे filter apply हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते है, filter apply हो चुका है, कैसे प क्लिक करो CT पे, आपको दिखा है दे रही है, यहाँ पे CT repeat है, CT, Delhi, Mumbai, Delhi, Mumbai, Delhi, Mumbai, Delhi, Mumbai, यहाँ पे क्लिक करो, और यहाँ पे आप क्या करना चाहते हो, मैं चाहता हो कि Delhi का रेकॉर्ड दीखे, बस Delhi के student, Mumbai के नहीं दीखे, Mumbai के student चुमंतर होगे, चुमंतर यानि कि hide होगे, अब पे फिल्टर अपलाई करते हो, तो यह भी ब्ल्यू कलर में दिखता है, यहाँ पर देखे, यहाँ पर देखे, यहाँ पर क्लिक करो फिल्टर पे, और फिर से यहाँ पर Mumbai पर चेक करो, और Delhi को गाइब करो, ओहो, यहाँ से आप easily data को फिल्टर कर सकते हो, फिल्टर हटा दो, रिमो फिल्टर, फिल्टर कैसे करना है, दुबारा देखे, अल्टे टी दबाईए, यहाँ पर क्लिक कीजिए, या फिर कंट्रोल शिप्ट एल भी दबा दोगे, तो भी फिल्टर आ जाता है, यह भी शॉटकुट की उसकी, यहाँ पर क्लिक करो, यहाँ पर एक तो आपके सर्च भी कर सकते, यहाँ पर सर्च कर लो, या फिर आपके पास एक तो बस, सारे रेकॉर्ड तो आप जाकर begin suite लगा सकते कि begins with या contents भी contents मतलब कैसे content का जरूर है कभी होता है जैसे यहां पर मैंने एक नाम लिख दे contents भी आपको मैं बताता हूँ मैंने यहां पर कुछ नाम लिख दे example के लिए बता रहा हूँ सूरज शिंदे और यहां पर और यहां पर अजय नाम का दूसरा भी एक है लेकिन उसका नाम है अजय काले लिख दे चलो तो यहां पर मुझे क्या करना है कि बहई जो सिंदे सिंडी नहीं सिंदे सरनेम के लोग है वह याने चाहिए तो मैं यहां पर क्लिक करूँगा और टेक्स फिल्टर में जाओंगा और कंटेंस में जाओंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा शिंदे लिखूंगा ओके करूंगा शिंदे सरनेम के लोग आ जाएंगे तो यह फिल्टर बहुत ही काम की चीज़े यार मतलब डेटा को फिल्टर फटापट कर लो आपके जो भी condition है उसके according जैसे मुझे चाहिए कि भई याप पर 250 की उपर जो लोग है वही दिखे बाकी नहीं तो यह लगा दो फिल्टर फिर यहाँ पर क्लिक करो यहाँ पर इस कॉलम के लिए फिल्टर लगाना है उद्धर क्लिक करो यहाँ पर लिखे क्या रहा है अभी नमबर फिल्टर आ रहा है क्योंकि वहाँ पर नमबर है उस कॉलम के अंदर तो यहाँ पर जो greater than greater than पर क्लिक करो और यहाँ पर देखे जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपको फिल्टर भी समझाओगा आपको यहां पर सॉट भी समझाओगा यह option बहुत useful है और यह ज़रूरी भी है इसके अलाओ और क्या आपको इसके अंदर जानकारी होनी चाहिए आपको remove duplicate आना चाहिए जैसे example ले लो मैं इसी को copy करता हूँ यह फिल्टर सॉट के practice के लिए रहने द ठीक है यहां पर भी कुछ आजे काले आड़ कर देता हूँ तो सुरज सिंदे का नाम तीन बार आ चुका है और आजे काले का नाम दो बार आ चुका है तो मैं यहां पर क्या करना चाहता हूँ डूब्लिकेट हटाना चाहता हूँ इसे मैं select करूँगा तेहन दीजिए जो ज उसके बाद एक dialogue box आएगा उसमें आपको क्या करना है कि कौन से column wise select करना है मतलब कौन से column wise duplicate remove करना है तो पहले unselect all कीजे सब को unselect कीजे और यह name of student इस column wise मुझे duplicate हटाने और यह भी check रखिए my data has header header है आपकी data में यह अगर आप check नहीं रखोगे तो वह उपर का column भी pick कर ल oh that's it, है ना interesting तो इसकी भी practice कीजी यह data मैं यहाँ पे रख देता हूँ practice के लिए undo कर रहा हूँ, duplicate तो आपको बता चला, चलो next sheet पे जाते हैं और कुछ और interesting सीखते हैं, यहाँ पे मैंने बस इस sheet में क्या कर लिया, इस नाम को लिए paste किया है, अभी एक और interesting option मैं आपको बता अलग करूँ, right, तो मैंने अलग-अलग column में, मैं सूरज को लेता हूँ, copy करता हूँ, paste करता हूँ, Ctrl-E दबाता हूँ, सूरज अलग हो गया है, अजे, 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 इन तीन में अलग है, यहाँ पे सूरज है, चलो मैं सिंदे को अलग करना चाहता हूँ, मैंने copy किया, य Ctrl-E बटन दबा दिया, क्या बात है, समझ मैं है कुछ, Flash Fill, Ctrl-E मतलब Flash Fill, यहाँ पे मैं सिंदे को Small में लिखता हूँ, मैं Small में चाहता हूँ, सिंदे को, Small में लिखा मैंने, और मैं यहाँ पे Flash Fill पे क्लिक करता हूँ, क्या हो रहा है, यह दिखाए दे रहा है आपको, तो Right, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक Column Insert करता हूँ, दो Column Insert करता हूँ, मैं यहाँ पे नाम और सरनेम को अलग-अलग करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे Ajay लिखूँगा, Ajay बस, पहला नाम लिखूँगा इसमें, और इसे क्लिक करूँगा, और डेटा में जाकर Flash Fill पे Small में कर सकते हैं, Capital में कर सकते हैं, Proper में कर सकते हैं, तो यह चीज काफी Interesting है दोस्तों, काफी Interesting, जरूर इसे Check कर लेना, इसकी Practice करना Flash Fill की, Flash Fill जरूर है, जरूरी है, जानना Flash Fill आपको आना चाहिए, वैसे तो Excel में धेर सारे Options आपको आने चाहिए, धेर सारी चीज़े आपको आ Beginners to Advanced, Excel Mastery या Excel Professional Course कर सकते हैं, जो कि with Certificate बहुत ही कमफीज में आपको मिलेगा, साथ ही में आपको Excel का e-book मिलेगा हिंदी में, जी हाँ, और Shortcut Keys की PDF मिलेगी, पूरी की पूरी और आपको कुछ VBA Tools मिलेगे, तो धेर सारी चीज़े आपको मिलेगे, डिस्रिप्शन में है, Certific Advanced Formulas, जो कि हम अभी शुरू करने वाले Advanced Formulas एक्सेल के अंदर. Advanced Formulas सीखने वाले दोस्तों, तो सबसे पहले हम शुरूरात करते है, Text Formulas से, Text Formulas कब यूज होते हैं, आपको पता चल जाएगा, सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे जो लिखे गए लेटर से, वो दिखेंगे आप ध्यान से, जो भी content यहाँ पे लिखे, आजये देखो, यहाँ पे आजये का A Capital है, पांडे पूरा का Capital है, और वैसे अगर आप देखोगे, तो यह प्रॉपर में नहीं लिखा है, मतलब प्रॉपर वे में नहीं लिखा है, ऐसा आपको लगता है, पूरा का Capital आपको चाहिए, तो कई पे K Small है, कई पे कुछ और है, यहाँ पे मुझे प्रॉपर केस में चाहिए, तो प्रॉपर में उसे ले सकता हूँ, प्रॉपर मतलब पहला Alphabet हर एक वर्ड का Capital होगा, हर एक वर्ड का, यहाँ आजये का A, पांडे का P, यहाँ पर मैं पूरा Capital चाहता है, तो मैं Upper कर सकता है, पूरा Small चाहता है, तो मैं Lower कर करोगे, देखिए, अब बोलोगे, तो Flash Fill से भी आपने पड़ाया था, यह आप पर फर्मॉला क्या इस्तामाल करने की ज़रूरत है, हाँ, करना ज़रूरी है, जब आप चाहते हो इसे, क्या मुलते हैं, डैनेमिकली चेंज होता है, यहाँ पे सिंग सरनेम का कुछ वर्मा मै बेसिकली यहाँ पे आपको दिखा दे रहाएं, और यह फ्लेश फिल में नहीं होता है, फ्लेश फिल में हो क्या करता है, बस AI टूल की मदद से इसको कर देता है, और यहाँ पे अगर सोच डेटा में आप चेंज करते हो, तो यहाँ पे और चेंज नहीं आते हैं, तो यह ए क्यों argument देना है देखिए और उसके बाद यह argument देदिया अब यहां पे challenge क्या है यहां पे यह मैंने proper कर लिया और यह मुझे लगता है कि यही मुझे इस जगह पे रखना है तो मैं अगर इसे copy करता हूं तो यहां पे पेस्ट करने जाओंगा तो यहां पे problem grade होगा तो copy paste नहीं करना है अंडू कर रहा हूं में copy तो करना ही है लेकिन paste वैसे direct नहीं करना है जो कि paste का एक तरीका में आपको बताया था जिसमें हमने formula अगर sale में इसमे formula है ना basically तो उसको values में convert करने के लिए paste में home tab में paste में paste special के section में आपको मिलेगा यहां पर values राइट यहां पर वैल्यूज पेस्ट करते हो तो you can see यहां पर जो था content as it is यहां पर आ चुका है जो कि आपको प्रेक्टिस के लिए अपर लोर और प्रॉपर क्या करता है डेफिनिटली यह formula clear हो चुके होंगे अब नेक्स्ट है हमारे पास समीप काउंट इप देखिए इसमें समीप काउंट इप और इसके advance origin यानि कि सम इप्स और काउंट इप्स यह चारों फर्मूला आम एक काउंट इप या सम इप्स जहां पर यह लगता है इप के आगे तो सम इप्स या काउंट इप्स एवरेज इप्स ऐसे यह सब statistical फॉर्मूला जहें अभी statistical फॉर्मूला यानि कि एक stats आपको यहां पर मिलता है डेटा में से जैसे example लेलो यहां पर आपको बोलाए कि काउंट करो प्रोजेक को मार्ग और रॉक प्रोजेक को काउंट करो यानि कि यहां पर मार्ग और रॉक प्रोजेक्ट दो प्रोजेक्ट है हमारे और वो कितनी बार आये मार्ग कितनी बारे उसके कितने प्रोजेक्ट है मार्ग के और रॉक की कितने है तो उसकी काउंटिंग यहां हमें चाहिए. तो हमें condition के according count करना है, to count if. normal counting करना है, तो count, लेकिन condition अगर है, condition है, मार्क के या लग, रोग के या लग. So condition के अकोड़िंग count करना है, तो count if और यहां पर मुझे पुछा गया है कि हमार्क और रोग प्रोजेक की जो जो sales है basically, उन सभी का total यहाँ पे लाना है, और rock के सामने जो जो total मतलब number है, उनकी total यहाँ पे लेना है, तो यह हो गया आपका sum, addition ही करना है आपको इन numbers का, लेकिन वो condition के according, तो sum if, यहाँ पे use होता है, तो चले पहले मैंने आपको समझा भी दिया हमें करना क्या है, अब यहाँ पे count if formula लगा देते हैं, जब भी कोई formula लगाते हो, is equal to start होता है, जब आप count if formula लगते हो, तो यहाँ पे उसका definition, description, जो भी वो लाप, एक information आ जाती, counts the number of sales within, मैं जूम करके बताता हूँ इसको आपको, यह रहा, counts the number of sales within a range that meet a given condition, जो आप condition देते हो, वो condition मिलती है, तो वो count करता है, कि वह कितना यह particular condition के सबसे वो word वापे है, तो count if जैसे मैं लिखूँँगा, यहाँ पे आपको बता है, count if open bracket करने के बाद, आपको मिलेगा, यहाँ पे, range और criteria दो argument, यह syntax है, basically formula का, इसे syntax के अं argument compulsory है, compulsory और optional ऐसे दो टाइप के argument रहते है, जो आपको मैं वी लुक अप की टाइम पर समझाऊँगा, चलिए तो, यहाँ पर क्या है, कि उन्हों नहीं पहला, range देतो, comma criteria दो, तो range देना है हमें, वो column, column ले लो, या फिर इतना data लेंगे तो भीचे लेगा, लेकिन आपको कर सकते है, वैसे दूसरा तरीका मैं बताता हो, कि इसे अटा दो और इसे select कर लो, directly यहाँ पर अगर आपने कई पर mark लिखा है, तो उसे select कर लो, and that's it, criteria हो गया, criteria range भी हो गया, जरा formula देख लीजे, and bracket close करके enter कीजे, आपने directly enter किया, तो भी चलेगा, वो हो जाता है, bracket close, 7 counting, वो बोल रहा है कि mark के project साथ है, और अगर मैं इसे नीचे drag करूँगा, तो क्या यह रॉक का भी count करेगा, अपको स करेगा, लेकिन, हमें क्या करना पड़ेगा, यह जो C2 to C11 है, इसे fix करना पड़ेगा, अब यह fix reference पहली बार आप सुन रहे होंगे, तो मैं आपको बता दू तो fix reference क्या होता, इसका एक example पहले बता देता हो, ताकि आपको Excel एकदम beginner उनको पता है नी fix reference क्या बोल रहा हो मैं, Excel में दो तरह के reference होते, एक होता है fix reference, एक होता है relative reference, fix कोई absolute reference भी बोला जाता है, याद रखना है, अब यहाँ पे example के लिए मैं type करता हो, fix reference और यह Excel में समझ यहाँ पे एक ही बार formula लिखोंगा, this plus this, एक ही बार formula लिखोंगा, f12 plus z12, क्या रहा है देखिए ध्यान से, और मैं इस formula को नीचे drag करता हो, एक ही, तो यहाँ पे आपको दिखाए तेरा f12 नहीं आ रहा है, f13, z13 आ रहा है, अगर मैं last तक drag करूँगा, तो यह left, उसके relative left side म कौन से sales है, उनका ही total हो यहाँ पे लिगा, और Excel by default relative reference ही show करता है, या follow करता है, अब हमें absolute और fixed reference की क्यों ज़रूद पढ़ती है, मैं example के लिए बता तो, इन तीनों number को मैंने delete कर दिया, अब मुझे क्या करना है, यह formula भी delete कर देता हूँ, अब मुझे क्या करना है, यहाँ जितनी भी number से, यहाँ पे जितनी भी number है, कुछ जादा भी हो सकते है, उन sub में मुझे 30 आड़ करना है, तो मैंने 30 बार बार नहीं लिखा है, यह एक ही जगा पी लिखा है, इसका reason यह कि 30 की जगा मैं आगे चलकर 50 भी करना चाहूँ, तो कर सकता हूँ, बार बार सब जगा आ जाएगा, पहले तो आ गया, अगर हम इसे drag करूँगा, तो problem क्या होगा, आपको पताइए, F13, G13, F14, G14, F15, G15, यहाँ पे 30 आड़ ही नहीं हो रहा है, क्योंकि इस cell में 30 ही नहीं, एक तो आप यहाँ पे 30 टाइप करते बैटो, और आपको boss ने बोला कि 50 आड़ करना है यह reference क्या ले रहा है अभी, G12, तो इसका reference मैं अभी absolute कर रहा हूँ, fix कर रहा हूँ, और उसे fix करने के लिए मैंने क्या किया है, dollar sign अड़ किया, G12 के आगे, 12 के आगे, मतलब row भी fix, column भी fix, यह column fix करता है, यह row fix करता है, और यह G12 कैसे अड़ किया है, मैंने, यह shortcut किसे इसके, जैसे मैं F4 बटम प्रेस करता हूँ, you can see, यहाँ पर dollar sign apply हो चुका है, यहाँ पर फिर से मैं F4 करता हूँ, G12, दिखा दे रहा है, अब खाली 12 को ही dollar sign है, फिर से F4 करता हूँ, अब खाली G को ही dollar sign है, फिर से F4 करता हूँ, दोनों का गया, फिर से F4, तो यह कभी यहाँ पर देखेंगे कि भाई column के लिए क्यों, रो के लिए क्यों, अब इसे मैं drag करता हूँ, you can see the changes, अगर मैं यहाँ पर 50 कर लेता हूँ, ओ हो, अगर मैं यहाँ पर 30 कर लेता हूँ, यहाँ पर 10 कर लेता हूँ, सब मैं change हो रहा है, because, see the formula, यहाँ पर F14 हो चुका है, यह यहाँ पर F15 हो चुका है, लेकिन यह Z12 का Z12 ही है, और वही हमें चाहिए, basically, यहाँ पर जब मैं formula नीचे drag करूँगा न यह, तो यह नीचे drag करूँगा, तो हमें यह जो range है, यह range fix हो नीचे हमारी, अगर मैं नीचे drag करूँगा, तो answer तो यह 3 सही रहेगा, लेकिन यह 14, 2 C12 आ गया, अगर मैं यहाँ पर भी रॉक लिखता हूँ, तो रॉक तो 4 है, लेकिन 4 नहीं count हो रहे, 1, 2, 3, 4 नहीं हो रहे, इसका reason यह, क्योंकि इस formula को उसने C3 से लिया, Excel नीच आ गया है, हम लोग Excel नीच आ गये, तो C12 का C, C2 का C3 हो गया, और यहाँ पर C12 हो गया, C11 का, तो यह नहीं होने दिना है, तो इसलिए इसे select कर लो, और इसे F4 बटम प्रेस को, इसे पूरा range को select करके F4, this is called fix reference, यह भी मैंने आपको समझा दिया, अब आप drag कर लो, you can see 64, right, अब यहाँ पर mark करो, rock करो, कोई problem नहीं, वो proper कर लेगा, क्योंकि इसकी range fix हो चुकी है, So this is about the fix reference, जो आपको हमेशा याद रखना है, हर एक formula में इसका इस्तमाल होता है, बहुत सरी जगा पे होगा, we look up में होगा, match and index, बहुत सरी जगा पे होता है, तो अब बढ़ते next formula के तरफ, जो है हमारा sum heap, sum heap कैसे देते, sum heap में 3 argument है, एक है range, criteria और तीसरा है sum range, तो range कुन सा आप इतना range भी ले सकते हैं, एक बात याद रखना है, जो range आप देते हो, range को आपको याद रखना है, वही लेना है, जिसका criteria आपको ढूणना है, तो आप यहां से लोगे तो उपर miss हो जाएगा, आप एक तो content जहां से चलो रहे हो, वहां से ले लो, या पूरा column ले लो, यह भी आपकी मर्जी है, पूरा S तरह से भी लेंगे तो भी चलेगा, F4 बटम प्रेस करो, इसे fix करो, अभी यह fix किया, fix क्यों करना है, अभी समझाने की ज़रूद नहीं मुझे, range को fix करो, criteria ले लिया, criteria ले लिया, criteria ले लिया, criteria ले लिया, देखिए range, criteria and some range, तो मैं कॉमा क है, यह इसका, C1 से start किया, तो यह भी D1 से होना चाहिए, और यह भी क्या होना चाहिए, fix, F4 बटम प्रेस करके, इसे भी fix करो, D1 to D11, उसके सामने सामने, यह देखिए, आप जिसका total करना है, that is, sum range, तो वो आपको यहाँ पे ले ले लिया, sum range को last में, पहले इधर criteria बीच म नहीं है, जब हम sum ips और count ips इस्तामल करेंगे अभी, तब इसकी जरूरत पड़ेगी, तो आपको यह idea आ चुका है, कि वही यह किस तरह से काम करता है, अभी, right, sum ips और count ips क्या होता है, total यहाँ पे बता रहा है, अगर आप यहाँ पे mark की जगा रॉक करोगे, तो दोनों ज यहाँ पे changes आपको नजर आ रहे, so this is the way that you can use count ips and sum ips formula, but यहाँ पे अभी count ips और sum ips सीखने की बारी दोस्तों, थोड़ा सा advance इसमें अभी और जाते, जिसका knowledge आपको बहुत ज़रूरी है, अभी यहाँ पे इसके लिए मुझे करना क्या पड़ेगा, मैं एक काम करता हूँ इसी sheet का duplicate करता हूँ, इसे duplicate करने के लिए right click कीज़े, more copy कीज़े, move to the end, create a copy, इसका मैं ने duplicate किया, यह ending में, और इसे मैं नाम देता हूँ, double click करके, नाम कैसे change करना है, double click कीज़े sheet की उपर, और यहाँ पे नाम आप change कर सकते है, some ips, count ips, अब इसमें एक और formula मेरे पास है, insert और यह location में ने add कर दिया, क्या add कर दिया, location, Delhi, Pune, यह दो location में ने add कर दिया, Delhi, Pune, Delhi, Pune, drag कर दिया, अब मुझे क्या बोला गया है, कि यहाँ पे मेरे पास अभी tricky है, tricky question से थोड़ा सा, हम लोग इसे delete कर देता हूँ, मैं, इसमें tricky क्या है, मैं आपको बताता हूँ, इसमे क्या निकालने के लिए बोला है, sale और counting निकालने के लिए बोला है, अलग-अलग, तो भई, mark के कितने project है, अभी देखो, आपके पस data थोड़ा सा भी बढ़ गया, क्योंकि एक और column बढ़ गया, इसलिए, अब उन्होंने क्या बोला है, आपके boss ने, एक stats निकालने के लिए आपने बताया भी नहीं, आपका ध्यान की दर है, तो अभी मैंने correct कर लिया, actually मैं मुम्बई देली लिखता हूं, अमेशे लेकिन इस वार मैंने देली लिख दिया था और पूनी लिख दिया था, इस वार मैंने पूनी लिख दिया था, तो यहां पे आपको idea आ चुका है कि तो कितने हैं शुक्त परोद्विन मार्घ्य काउंटिआ परोग जिल परोद्वल काने माली हुं परोख काोंटिद यहां परोड्य परोद्विन सभने हैं। Criteria range 1, Criteria, Criteria range 2, Criteria, इस तरह से आपकी अलग-अलग arguments रहेंगे, तो पहला range है, पहला हम इससे स्टार्ट करते है, यह हमारा project, याद रखो आप अगर D1 से चालो कर रहे हो, तो यह सारी range D1 से होनी चाहिए, अगर आप D2 से करो तो सारी range D2 से होना चाहिए, तो मैं D1 से अगना, देलिया, Criteria क्या है, वो पूछ रहा है वो पूछ रहे है कि इसका क्राइटरिया क्या है यह कहां पे ढुखना है, मतलब क्या ढुखना है इसमे, Mark ढूखना, यह क्रेतरिय Whole, आप फिर से वो क्या बोल रहे है, लेकिए, पहला Criteria Range 1 दे दिया, Criteria दे दे खतम लेकिन हमारे पास multiple condition वो बोल रहा है कि criteria range 2 दे दो आभी 2 अब यह हमारा है C1 से start करेंगे और यहां पर comma करके क्या करेंगे comma करने के बाद यहां पर पूने को select कर लेंगे आणने का पूने को रई क्यों कि यह जो मेंने select क एन उसम्में पूने और डेली ढूणना है तो यह मैंने यहां पर कर लिया और आपका result आ चुका देखते हैं पुने के तीन प्रोजेक्ट है मार्ग के तो पुने यहां पर मार्ग वाला है पुने यहां पर लाश में एक मार्ग वाला यह है एक मार्ग वाला यह है एक मार्ग वाला यह है एक मार्ग वाला तीन बरबर पुने के तीन ही है अब मुझे यहां पर पुने के रॉ नहीं चलेगा, काम नहीं करेगा यह 0 बता रहा है, यह भी 0 बता रहा है, यह भी 0 बता रहा है कुछ गड़बड है, गड़बड क्या है मैं आपको बता तो यह SRA ने दो, डबल क्लिक करो यहां पर देखो क्या रहा है, D2, 2D12 पहले यह तो fix नहीं, पहले तो उपर नीचे आ गया यह 12 तक, यहां पर blank है, पहली चीज तो यह तो fix नहीं दूसरा यह H3 आया है, चलो इसे H3 आने तो क्योंकि मुझे रॉक डूनना है, लेकिन यह I2 आ रहा है I2 में हमारे पास पूने लिखा हो है नहीं यह तो नीचे आ गया, क्यों नीचे आ गया क्योंकि यह I1 था और जब मैंने इसे drag किया तो यह I2 होना ही है क्योंकि मैंने इसे fix नहीं किया तो आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा आपको पहले तो यह range तो fix करनी ज़रूरी है यह तो आपको समाझ में उसके बाद आपको I fix करना पड़ेगा लेकिन I कैसे fix करना पड़ेगा I1 fix करना पड़ेगा मतलब अगर drag करोगे तो I1 का क्या हो रहा है I2 हो रहा है तो वह 2 नहीं होना चाहिए क्या होना चाहिए वह बस I1 ही रहना चाहिए तभी यहां पर result आ जाएगा और इस case में जब right में हम drag करते है तो यहां पर भी एक गड़बड हो चुकिए यहां पर आप देखोगे यह range तो ठीक है चलो इससे हम fix करेंगे लेकिन यह I1 यह range तो दिखें यहां पर यह range भी तो change हो रही है E1 आ रहा है और D1 आ रहा है तो हमें क्या करना है बेसिकली हमें इसको भी fix करना पड़ेगा जब हम इसे drag करते है range को तो fix करना ही पड़ेगा लेकिन यहां पर I2 और J1 में fix करना पड़ेगा I2 जो दिखाए दे रहा है यह आ रहा है हमारा H2 था मार्ग यहां पर लिखा है तो यह 2 को मैं unlock रखूँगा याने कि zoom करता हूँ याने कि मैं बस H को ही dollar send column को dollar send लगा हूँ जब मुझे कोई भी formula vertical drag करना है द्यान से देखिए तो उसमें row आपका unfix रहेगा जब यहां पर आपके बस row vertical drag करना और यहां पर row में value change होती जा रही है आपको लगता है तो H यह दिखा है H2 का H3 होना चीए तो यह row मैंने यहां पर नहीं लेकिन row मैंने यहां पर fix नहीं किया लेकिन यहां पर column क्यों fix किया क्योंकि H column के सेवब project और करी लिखा नहीं है तो H column के सेवब I में या कई पर और जाना नहीं चाहिए इसलिए h को fix कर दिया वैसे ही i के साथ मैं करूँगा i के लिए क्या करूँगा लेकिन यहाँ पर changes थोड़े से रहेंगे i के लिए मैं यहाँ पर row fix करूँगा q row fix किया 1 i क्यों नहीं fix किया क्योंकि i column यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है लेकिन यह j column में भी देली लिखा है और यह दो column तो i change हो गया तो चलेगा i का j होना चाहिए लेकिन 1 का 2 नहीं होना चाहिए क्योंकि एक number row में ही पुने और देली दोनों भी पड़े है हम इंटू से दोने लिखे गया है इनको ज़रा ध्यान से देखिए वह à यह है a जिस को जिससको समझना एंना कि यह मैं fame i credit यह पे column i way जब में upload अ यह पर करता हूँ तो क्या हो रहा है देखिए अब यहां पर counting भी तो आ रहा है साथ में हो क्या बोल रहा है यह देखिए h2 अपनी position पर वो change नहीं हो रहा है एज की जगह दूसरे column में जाहीं नहीं रहा हो क्योंकि h को fix किया और यहां पर j column हो गया i की जगह क्योंकि जहाना ही चाहिए था वो डेली का counting चाहिए हमें यहां पर तो उपर का i का j होना चाहिए इसलिए i को fix नहीं किया था इसलिए j हो गया उसका लेकिन यह fix है one जब हम इसे और टिकल भी ड्रैक करते हैं तो यह one ही रहता है j1 और यहां पर h3 यह रहा h2 का h3 हो गया यहां पर क्या रहा था h2 आ रहा था यहां पर क्या रहा है तो कई पर row और कई पर column fix करना है वो logic आपको समझना है जिसको logic समझा उसको sum ifs भी आएगा क्योंकि count ifs की तरह ही sum ifs होता है बस यहां पर sum range additional आपको add करना रहता है So that's it, यह आपको definitely समझाओगा, देखिए, यह range तो fix ही रहेगी, बाद में इस range में H column इसलिए fix रहेगा, क्योंकि H column के सिवा और जगह पे project लिखा नहीं है, लेकिन 2 कौन fix इसलिए करना है, क्योंकि यहापे mark और row अलग-अलग project यहापे लिखे रहते हैं, तो 2, 3, 4 ऐसा होना easy to apply the sum ifs also, तो अगर आपको यह समझ गया count ifs, तो sum ifs में तो बस sum range चीज़ आयर करना ही, criteria range, criteria range, criteria range, criteria, same ही है, count ifs, बस sum range additional है, मतलब आपको यह चीज़ करना ही, यहापे एक चीज़ sum range लेलो, f4 करो, इसे fix करो, comma fix करो, sum range additional, मतलब पहले sum range दो कि किस की total करनी है, फिर criteria देद criteria दिया, this one, f4 fix करो, comma, criteria दिया यह, right, आपने क्या लिया है, project, तो project पहले select करो, comma, उसके बाद, उसके बाद क्या है, आपने दूसरा criteria range लेना है, दूसरा criteria range कहा पे लेंगे हम, यह मैं यहाँ पे इस साट जाता हूँ, और यहाँ पे हमारा दूसरा criteria range, okay, right, criteria range ले ले लिया, क्यों नहीं हो रहा है, इसे हम select करते हैं, और fix करते है, criteria range को, उसके बाद comma करेंगे, और criteria देंगे, देली, और इसे क्या करेंगे, h7 को क्या करेंगे, बताओ, h7 में h column रहेगा, fix, of course, और यहाँ पे रहेगा 6 fix, i column fix नहीं होगा, that's it, यह एक बार अपने countips में इसे कर लिया राइट, तो यह sumips and countips कैसे करना है, definitely, definitely समझाओगा, यह statistical formulas है, यह जरूरी आना, वैसे यह pure table या pivot table जो भी आप बोलो, उससे भी हो सकता है, ज्योंकि pure table का extension हमारा होने वाला है, इसके बाद, और उसमें मैं आपको बताऊँगा, यह चीज pure table से भी कर सकते हैं, बड़ फॉ अब बढ़ते, next formula की तरफ, जो है match and index, यह भी interesting, यह easy है, यह look up formulas में आता है, यह statistical formulas में आता है, okay, so match and index क्या काम करता है, मैं आपको बताता हूँ, और उसके बाद, हम we look up देखने वाले है, जो सबसे useful formula in Excel, वो भी हम इसमें सीखने वाले है, यार, सब कुछ होने वाले है, ब प्रिचर नेम या स्टाप नेम या faculty नेम जो भी है, faculty यहां पे लिताँ, faculty, faculty का नाम यहां पर मैं ड्रॉपडाउं लीट बनाना चाहता हूँ, और मैं चाहता हूँ, यहां पे एक लापडाउन लीट बना दू, time का भी, right, तो यह dropडाउन लीट कैसे बनाओ मैं प्रिक का, म सेटिंग में जाओ, लिश में हमारे लोगों को सेटिंग बहुत आच्छे स्याधी ले लिए लो और सोर्स में करसर रखो सोर्स में करसर रखने के बाद यहां पर हम इससे सिलैक करें गैं मैं इस लिए को क्या पर faculty name चीए करसर रखो जहाँ पर drop down बनाना है data validation पर जाओ यहाँ पर list जाओ list में जाओ basically यहाँ पर source में करसर रखो और यहाँ पर इसे select करो ok करो देखे data validation वैसे देखा जाए तो in depth अगर सीखने जाओ कि तो इसमें धेर सारे options होते हैं अब यहाँ पर गड़बड हो रही है देखी तरह मैं 11 से लेक करो कुछ और आ रहा है ऐसा क्यों क्योंकि इस sale का जो format है home tab में जाई तो आपका काम बन जाएगा time all a format जरूरी रखना है वाँ ठीक है मैं यह बता रहा था कि इस data validation में बहुत कुछ सीखने के लिए रहता है और बहुत कुछ advanced लेवल पर Excel का मैंने 30 गंडे के कॉर्स है उसके लिए design किया with interview questions and all with ISO certificate तो जरूर चेक आउट करो आप इंट्रेस्टिंग है तो मेरे application skill course description में है या app में जाकर skill course download install करो घर बेटे ISO certificate साथ course से सीखने का मौका पाओ मैंने तो information दे दिए है अब आपका काम बनता है सीखना है तो आज आओ भीया यहाँ पर फिलाल तो मैं faculty और time select करूँगा तो मैं चाहता हूँ कि भी उसका कौन सा lecture है जैसे मैं faculty time select करूँगा तो कौन सा lecture है तो यहाँ पर मुझे lecture display होना चाहिए subject display होना चाहिए तो यहाँ पर मैं दूँगा क्या कैसे करूँगा जरा step देखिए सबसे पहले तो मैं यह लुकप फैल्यू, लुकप एरे, मैच, टाइप, लुकप फैल्यू रहेगी, आजे, यह हमें देखना है, कॉमा, लुकप एरे, कहां पर ढूनना है, उसे इस रेंज में ढूनना है, स्टार्टिंग से, टाइम, टीचर से लेकर, मैंने पहले से लिए, ऐसे लेकर करके, मुझे इस पर्टिकुलर रो में ढूनना है, कि भाई, उसका नमबर क्या है, और मुझे कॉमा करके, एक्जेट मैच चाहिए, यह बोल रहा है कि आपको एकजेट मैच चाहिए, दिखिए, तो एकजेट मैच के लिए क्लिए आपको यह पर जोरो लिखना है, तो मैच में फॉर्मु आउनी है तो पाच नमबर कॉलम है, ओहो, क्या बात है, उसका पाच नमबर है, चलिए मैच दुबारा देख लेते हैं, मैच, दुबारा मैच खेल लेते हैं, राइट, कौनसी मैच खेलेंगे, क्रिकेट की मैच, यहाँ पे लुक अप वैल्लू, कॉमा, लुक अप अएरे, ल उसके बाद एक जैट मैच, जीरो, अब हो बताएगा कि वैज ① जिए जिए एइसका 4ınt. तो आव नहीं मैं मैं आप यह पाच नमबर कॉलम में 1,2,3,4,5 और यह दो, 2,3,4,5 अपने बारा डोड़ा तो यह पाच नमबर है 1,2,3,4,5 यह रहा पाच नमबर है रहाएट नाओट इस ताइम तो फाइंड़ा लेक्चर, इंडेक्स यूज़ करो इंडेक्स जब आप लेते हो, इंडेक्स में आपको सबसे पहले array लेना है, ये पूरा data, array में, उसके बाद कॉमा करना है, array में पूरा data, उसके बाद row number लेना है, ये row number, ये row number है न हमारा row number, और column number, ये देखे, row number ये लिया था, column number ये यहां पे निकाला, इंटर करो, you are getting tally, बिसिकर पढ़ा रही है, बारहां बज़े, टैली, अवनी मैं, 9 बज़े क्या पढ़ा रही है, 9 बज़े पढ़ा है, हाँआःई मैं, 10 बज़े क्या पढ़ा रही है, अब मैं चाहता हूँ कि भाई, आपके सर पढ़ा है 10बजे, 18 सरप पढ़ा है 10 बज़े का hardware उनका, यह यह match अलग से निकालो, फिर index अलग निकालो, जरूरी नहीं है, match अलग से निकालो, इन दोनों की जगह उपर जो formula आपने यहाँ पर निकाला है, वो copy paste करो, या type करो, जैसे यहाँ पर हमने वो g10 select किया था, बतलब यह select किया था, तो यहाँ पर match लेलो, यह लेलो, look of value, यही थ match फिर से, this is look of value, कॉमा, देखिए वही चीज जो अभी अलग-अलग की थी, वो हम एक साथ कर रहे है, कॉमा, 0, यह दोनों match मैंने यहाँ पर लिख दी है, पहले match से क्या होगा, देखो, इसे select करके भी देख सकते हैं, इसे select कर लो, keyboard पर F9 दबा दो, you can see the result, क्या मिल रहा है तीन, बराबर है न, यह, तीन बता रहा है, ओके, इसे select कर लो, और F9 प्रेस करो 5, यह देखे 5, बराबर result है, Ctrl-Z, F9 करने बाद, Ctrl-Z, देखे F9 करके आप result देख सकते हैं, formula के अंदर formula यानि निश्टिंग formula, जब formula का निश्टिंग आप करते हो, तो अंदर के formula का result देखना और आपको यह दोनों की जरूत अभी नहीं है, जो कि match मैंने इसी में लिखा है, तो अगर आप 10 लेलो, 11, 12 लेलो, कुछ भी लेलो, यह पर result तो आना ही है, proper result आने वाला है, so this is the way that you can use index and match, क्या करता है, data फेच करता है, दो value के according, उसके सामने कौन सी value पढ़ी है, दो value आप आपको देनी है, वो table में कौन सी value है, वो आपको बता देगा, that is the use of index match, and अब हम बढ़ने वाले सबसे powerful formula की तरफ excel के, that is V lookup, V lookup, V stands for vertical lookup, यह ज़्यादा क्यों यूज होता है, क्योंकि जब हमारे पास बड़ा data रहता है, उसमें हमें कुछ lookup करना रहता है, example लेलो, एक customer care को आपने call किया, Reliance के customer care को, या फिर Reliance electricity, जो भी है, उनको बोला किया, मेरे light bill के बारे में मुझे कुछ doubts है, तो वो सबसे पहले आपको क्या पूछते है, customer care बोलते है, sir आपका mobile number दे दो register, या फिर आपका bill है, meter number दे दो, meter number दे दो, basically, bill के उपर जो भी meter ID है, meter number दे दो, तो वो आपका meter number क्यों लेते होंगे, बताओ, simple है, आप बोलोगे, sir, वो हमारे meter number के according, हमारा data दोनते होंगे, हमारे उनके system में क्या-क्या है, मतलब क्या दिखा रहा है, तो वैसे ही कुछ है, हमारे पास student का data है, लाखो student का है, और और, तो लाखो student का data हमारे पास है, and that time, we से ढूंड सकता हूँ, find करके, but मुझे records उसका अलग से चाहिए, मैं चाहता हूँ कि यार, मैं यहाँ पर लिखूंगा, 1003, तो उसका record यहाँ पर आजाए, जैसे कि आ रहा है, यहाँ पर already we look up apply, इसलिए, 1002, जैसे आप 10th और 12th के result में भी कर देखते हो, आप seat number type के हो, तो आपका result आजाता है, तो data phase करने के लिए, we look up का यहाँ पर इस्तमाल हम कर सकते हैं, आसानी से, वही चीज़ मैं यहाँ पर repeat किये, but I am just telling you example, we look up करता क्या है, अब यहाँ पर करना क्या है, मुझे देखिए, सबसे पहले मैं इने delete कर देता हूँ, और आपको एकदम starting से दिख क्या करना क्या है, मैंने आपको बता दिया है, basically, अब स्टार्ट करते हैं, अब यहाँ पर जो heading है, मैं इसे copy करता हूँ, we look up सीख रहे हैं, ध्यान से सीखिएगा, practice भी ज़रूरी, इसका practice file मैंने अल्री दिया है, इस practice file को डाउनलोड करने के लिए दुबारा बताते हैं, आप application डाउनलोड कीजिए, skill course, उसके उपर study material नाम का एक home tab में option मिल जाएगा, और उसके अंदर YouTube channel practice file folder मिलेगा, complete technology channel का folder मिलेगा, MS Office crash course का folder, उसके अंदर यह practice file सारी मिल जाएगी, दुबारा बता दिया है, अब यहाँ पर practice करना शुरू कीजिए, पहले इसे copy कर लिजे, प यह जो data है ना, यह horizontal का vertical, पेश्ट में यहाँ पर transpose है, यह options है, transpose, जो कि आपका data transpose कर देता है, okay, got it, now I am going to type 1001, मैं चाहता हूँ यहाँ यहाँ पर one का record आजाए, so for that, we need to apply we look up, एले मैं से जूम कर लेता हूँ, we look up, we look up क्या कहता है, यह जारा definition भी पर लो, बत लंबी of a table, looks for the value in the leftmost column of the table, and return the same row value, the column number you specify, याद रखिये, we look up का definition, मैं आपको बता भी देता हूँ, explanation भी देता हूँ, looks for the value in the leftmost column of the table, and return the same row value, the column number you specify, by default table, must be sorted in ascending order, इतना बडा definition है, यह आप रट्टा मरलो, बाहर करलो, कुछ भी करलो, लेकिन मैं इसका expression पहले देता हूँ, तो पूचा कि बता भी look up क्या होता है, तो आप बता सकते है, इसमें look up value आपकी यह रहेगी, leftmost column of the table, मतलब we look up क्या क्या करेगा, leftmost column of the table की value check करेगा, and return the same row, मतलब आपने 1004 इंटर किया है, 1001 इंटर किया है, and return the same row, return मतलब show करना, same row की value show करेगा, the column number you specify, आगे भी definition में, जो column number, दो number column specific किया, तो आज़े पंडे दिखाएगा, 3 number manager, 4 number purchase, 5 number email, में email नहीं, mail, okay, और 6 number में Mumbai, और यहाँ पे इस तरह से दिखाएगा, column number जो specify करेंगे, उसकी सबसे आ जाएगा, so, look up value, table array, column index number, range look up, यह 4 arguments हमें देने हैं भी look up में, compulsory याद रखिये, तो यहाँ पे मैं look up value दूँगा, यहाँ look up value मेरा, okay, आप course look up value सभी formula में यहाँ पे क्या रहेगा, same रहेगा, तो इसे क्या करना पड़ेगा, हमें fix, और fix के लिए F4 button press करते हैं, जो कि मैंने पहले भी बलाया है, F4 button press करना क्यों जरूरी होता है, J1 ही look up value है, सभी जब हम नीचे formula को drag करेंगे, त अब table array, table array मतलब यह पूरा data, यहाँ से starting से करो, यहाँ पी rending से, पूरा data ले लो, तो पूरा data ले लो, और यह भी data पूरा सभी formula में नीचे जब drag करेंगे, तो fix रहेगा, तो F4 button, इसे भी दे लो, table array दे दिया, पूरा table, J1 मतलब look up value उपर, जो हमने type की है, जो इसको हमें दूनना है, column index number, भाई, कौन से column में ऐसे value चाहिए, उसके सामने, तो मुझे employee name चाहिए, यहाँ पर, कहाँ पर value लिखना है, employee name का लिखना है, मतलब employee name मुझे page करना है, तो employee name, column number कितना है हमारे data में, employee ID, एक number column है, यहाँ पर employee name, दो number column है, दो number, and, range look up, range look up, should be exact match, इसमें ए रहता है, exact match भी रहता है, लेकिन फिलाल यहाँ पर zero लिखके, आप exact match करो, enter करो, you are getting your result, oh ho, क्या बात है, दुपार देख लीजिए, आप यहाँ से भी look up ले सकते हैं, दूसरा एक तरीका मैं बता तो आपको look up लेने का, आप तो यहाँ पर करसर रखो, fx पे click करो, और यहा आपको लग रही है, वो करो, आपको लगता है कि यह ठीक है, इसे करना है, तो इसे करो, look up value यह देखो, look up value यहाँ पर मैं सेलेक कर रहा हूँ, comma, j1, sorry, comma नहीं देने की जरूरत अभी, अभी comma देने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर आप table array ले लो, table array यह data पूरा का पूरा box, वही चीज़ कर रहा हूँ मैं, उसके बाद column index number मुझे देना है, column index number 2, क्योंकि मुझे यहाँ पर name of employee चाहिए, और exactly match के लिए, यहाँ पर range look up 0 रखेगा, इसको आपको करना होगा fix, और इसे भी करना होगा fix, F4 बडम प्रेस करके dollar sign apply कर दो, और okay कर दो, यह तरीके से भी किया, तो भी वही आज़ए पांडे आएगा, double click करो, वही formula दिखाए देगा, आपको जो अभी आपने type किया था, तो आप ऐसे करो, वैसे करो, कोई problem नहीं है, मैंने आपको तरीका बता दिया, अब आप बोलोगी, इसे drag करेंगे, तो answer आएगा, answer तो आएगा, लेकिन यहां पे है, चार नमबर कॉलम में, और यहां पे एक जेंडर का पे पाच नमबर कॉलम में, तो ऐसे के column change करते बैटेंगे, कि अप फिर formula drag करने का मतलब क्या, Excel यूज करने का मतलब क्या है वही या, तभी यह मतलब यह है, कि हमें उस formula को भी dynamic करना पड़ेगा, एक तो मतलब यह 3 है, H45, यह रहा, दिखाए दे रहा है, ओके, लेकिन आपको यह column hide करना पड़ेगा, जैसे आप इसको delete करते हो, चू मंतर, formula गड़बड कर देगा, तो यह क्या करें इसके लिए solution, solution एक और है, जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ, जो बहुत सरे लोग को नहीं यहाँ पर रो टाइप करते हो, रो, रो, किसी भी रो में आप रो टाइप करते हो, रो वाला formula, यह formula देखिए, तो बताता है उस रो का number क्या है, उस रो का number है, अगर मैं इस रो को यहाँ पर type करूँगा, तो यह बताएगा, रो number, ओ स्वारी, 14 बराबरे, और अगर मैं इस रो को यहाँ पर कई पर भी टाइप करो, इसका number क्या है, 17 में आपने type किया है यह रो number 17 है, तो यही काम मिलाते है न, हम लोग यहाँ पर रो number ले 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 दे, रो, यहाँ पर रो type कर देते है, एक और formula इसमे अड़ कर देते है, रो का, तो यह column index number में हमने रो formula दिया, ज F9 करके बता है मैंने, तो अपका कहना रहेगा, सर यह तो ठीक है, यहाँ पर था, इसलिए ऐसा कि आपने, अगर मैं इसे copy करके यहाँ पर लिखता हूँ, तो यह तो reference error आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर row number जो गड़बड कर रहे है, यह row number क्या आएगा देखो, 16 आएगा, य मैंने क्या किया, मैं बताऊंगा नहीं, आप बताऊ जारा इसका क्या मिनिंग है, अगर row 16 है, उसमें से 14 गए, तो रहेंगे कितने, 2, और मैं इसे खिचूंगा, तो रहेंगे कितने, 3, 4, 5, क्योंकि यहाँ पर क्या है, row number 17 और उसमें से 14 मैनस हो जाएगा, 3, और यहाँ प आपको थोड़ी सी तो मेनत करनी बड़ी, कि देखिए, वी लुक अप जो मैं अभी इस क्रेश कोस में एड़ कर रहा हूँ, मुझे लगता है कि यार मैंने आपको 20%, 10-20% वी लुक अप बता है, बट इसमें बहुत कुछ रहता है, और क्रेश कोस में मुझे नहीं लगता कि यार इतनी सारी चीज़े, इतनी लंबी चीज़े मैं बता पहूं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप वी लुक अडवांस लेवल पे सीखना चाहते है, 10-15 एक्जंपल के साथ, तो यू गो और चेक आउट मैं कोर्स दोस्तों, मैंने तो यहां पे वी आपको यहां पे क्रेश कोर्स रिलिटेड एक फोल्डर में लेगा, माइक्रोसफ ओपी स्क्रेश कोर्स रिलिटेड एक फोल्डर मिलेगा, उसके अंदर आपको जाना है, वहाँ पे आपको एक लिंक हम मिलेगी, बिसिकली उसके अंदर एक पीडियाप मिलेगी, जिसमें एक लिंक मिलेगी, लिंक पे क्लिक करती आपकी सामने एक फॉर्म आए प्योड टेबल सीखने के पहले मैं आपको बताऊंगे कि प्योड टेबल हमें क्यों उसकरना है प्योड पाइवोट जो भी आप बोलो अलगलग कंट्री में अलगलग प्रोनिशेशन होता है लेकिन प्योड टेबल जो बेसिकली होता है वह आपको समराइज रिपोर्ट देता कारणा, तो अब क्या करोंगे सबसे पहले कंट्रॉल करों कि जितना भी रीकड यह सेल का रेकारद में पास और काउन्टी स्टे तो यह सारी चीज़े मुझे data के insight बताएगा pure table और उससे हम निकाल सकते हैं बिना formula का तो उसके लिए आप आजाओ मेरे पीछे-पीछे यानि कि insert tab में जाओ pure table पे क्लिक करो एक दयलोग अपके सामने उपन होगा यह कमाल का डायलोग वोक्स यह रइं ? आपका काम आसान करने वाला डायलोग बोक्स मैं फिलाल escape करके उसे cancel कर रहा हूं और मैं इसकी shortcut का रहा हूं चाहिए मतलब आप report कहाँ पर जनरेट करना चाहते है existing अगर आप लेते हो तो यहाँ पर कई पर cursor रखो और okay करो यहाँ पर report जनरेट कर सकते हैं मैं नए में चाहता हूं यहाँ पर मेरा sales data मैं नए worksheet में इसको लेना चाहता हूं तो मैं new worksheet लेता हूं okay तो जैसे आप new worksheet करते हैं हमारा sales data यहाँ पर पढ़ा रहता है और हमारे पास एक नया worksheet आ जाता है pure table 1 यहाँ पर दिखाए दे रहा है excel बूल रहा है कि यहाँ पर आपका report बिल्ड होगा लेकिन उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी right side के इस options की pure table fields की अगर यह आपकी case में नहीं आया तो समझ जाना कि आपका cursor बाहर है इसमें click करो तब आजएगा right या फिर यह close हो गया तो इसे भी आप ला सकते इसे लाने के लिए आपको जाना है pure table analyze में और यहाँ पे field dish पे click करो यह देखिए pure table analyze tool तभी आएगा जब आप pure table लोगे और pure table में आपका cursor रहेगा cursor बाहर वो गायब cursor अंदर वो आ गया pure table analyze में जो फिलडिश में click करो and here it is pure table fields अब यहाँ पे is pure table fields में जरा बाते ध्यान में रखना है आपको क्या करना है वो पहले तय होना ची अभी मुझे statewide record निकलना है यह मेरा पहले तय है तो मैं state को खीचूंगा I mean to say state को यहाँ पर mouse का left button पकड़ के ऐसा drag करके rows में drop करूँगा तो सारे state यहाँ पर आ जाएंगे अब यहाँ पर notice करोगे तो यह जो state से repeat हो चुके हैं बहुत बार right सारे states इंडिया के लेकिन यहाँ पर वो जितने भी state से वो एक एक बार ही उनका representation आ जाएगा right double नहीं आए and it should be some यहाँ पर सम लिखा हो एना रेनाची सम है ओलडी सम अप कॉंटिटी एंड यहाँ पर आप देख पाएंगे कि भाई इसका टोटल आ चुका है अंधरा में कितना सेल हुआ है अरुना चल में कितना हो गया आसाम में कितना बियार में 36 गर ओ हो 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 सारे states का यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करो value filters में जाओ यहाँ पर filters भी दिया है इनो value filters जो कि मैंने filter आपको पढ़ाया तो already और यहाँ पर जाकर आप greater than भी select कर सकते लेकिन मुझे चाहिए top 10, top 10 नहीं, top 5 चाहिए यहाँ पर मैं top 5 लिखूँगा, step से याद रखिया और मैं ok करता हूँ, क्या हो और रहे जरा बताओ मुझे यहाँ पर top 5 states का record यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है, इन में हमारे सबसे ज़्यादा quantity बेचे गए है, आपको लगता है bottom 5 चाहिए, तो bottom 5 निकालो यहाँ पर जाओ और bottom करो top की जगो value filters में जाओ या फिर इसे रहने दो, यह top 5 का हो गया, आप इसे select ही रखो, control button press करके border पर mouse लाओ और इसका duplicate यहाँ पर रखो, wow, control button press करके border पर लाए और drag किया mouse से left button पकड़ के, अब मैं क्या करूंगा, यह filters में जाओंगा, value filters में जाओंगा, top में जाओंगा, top की जगा bottom ले लूँगा, okay करूंगा, यह bottom states है, जिन में कम sale हो चु report देना है, basically कि भई, ऐसा ऐसा है, तो यह करने के लिए मैंने क्या क्या, फहले तो मैंने control प्रेस किया, insert में क्या, pure table में गया, और मैं new worksheet select करके, okay क्या, मैं अभी new नहीं करूंगा, क्यूं, मेरे पास already एक new है, मैं existing करूंगा, यहाँ पर cursor रख दूंगा, और new तब ही करना है जब आपके पास नहीं sheet नहीं है, फिलाल तो मेरे पास एक sheet है, जिसमें मुझे और भी record चाहिए, तो मैं यहाँ पे लूँगा, अब मैं नीचे नहीं ले सकता कि यहाँ ले सकता हूँ, लेकिन यह मैं filter लगा चुका हूँ, अगर मैं इसे filter हटाना चाहता हूँ, तो problem होगा निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे product और state साथ में चाहिए, क्या चाहिए, product और state साथ में चाहिए, product लिया, state भी ले लो, तो मैं state यहाँ पे लेता हूँ, यहाँ पे उपर रखते तो product के, तो अंदरा के product आगे, अरोना चल के आगे, आसाम के आगे, या फिर मैं state को इस side रखत है, क्या बात है, क्या बात है, आप state को यहाँ पे रख सकते है, product को यहाँ पे रख सकते है, state नीचे इस तरफ आ रहे, अपकी product इस तरफ आ रहे, ज़रा थोड़ा सा मेच, zoom out कर देता हूँ, you can see the table, थोड़ा सा, देख सकते हैं, right, so इस तरह से यह आपको record मिल जाता है, again you can apply the filter, वो depend है, आपको करना है, नहीं करना है, filter apply कर सकते हैं, अब मुझे यह count करना है, कि भाई, एक state से कितने transactions होगे, यह तो मैं आपको बता है, product wise, लेकिन एक state के कितने transactions होगे, तो मैं state को यहाँ पे रखूँगा, ध्यान से देखिया, एक नए trick भता रहा हूँ, state को values में रखूँगा, अब क्या रहा है, देखिये, अब यह state में values नहीं थी, state में state ही था, लेकिन यह पे ओ count करेगा, sum नहीं करेगा, count, तो हमें count ही चाहिए, तो हर एक state के कितने transactions है, देखिये, right, आंदरा की कितने transactions है, 17, आरुना चल के 17, किसी के 16 है, किसी के 17, 17 ही लगबग चुका, example के लिए मैं आपको दिखा तो, अभी मैंने रजस्तान को क्या कर दिया, यहापे भी control D कर दिया, रजस्तान के 2-4 यहापे बढ़ा दिये, okay, record, अब मैंने यहापे record में थोड़ा सा रजस्तान बढ़ा दिया, अब यहापे sheet में आऊंगा मैं, और यहापे data में तो है नहीं, लिष्ट में वैसे, क्योंकि वो top 5, bottom 5 में भी नहीं आ रहा है, middle में आ रहा है, तो जो भी है, मैं इस पर right-click करता हूँ और refresh करूँगा, table की पर, right-click और refresh, जैसे मैं right-click और refresh करूँगा, you can see Rajasthan यहापे नीचे, आपको कितना मिल रहा है, 20 record हो गया रजस्तान समझे हैं आपको, और Rajasthan यहापे लिष्ट में भी आ गया है, यह देखूँ उसके, क्योंकि थोड़ा सा record बढ़ गया तो top 5 में भी आ गया हो, right, तो आप जैसे भी आप यहापे change करते हो, तो refresh करना जरूरी है, या फिर मैं गुजरात को यहापे रजस्तान की जगार रख है, क्योंकि उसका sales वैसे भी कम देख रहा है, लेकिन गुजरात यहापे जरूरा है, 21, okay, so this is the way you can refresh the data, original source data, इसे source data कहते हैं, और इसे output कहते हैं, तो यह output में कुछ भी changes देखने हैं, तो आपको refresh करना होगा, source data में अगर कुछ changes होता है, तो आप अपनी तरीके से यहापे दिमाग लगा सकते हो, यहापे अलग-अलग calculation कर सकते हैं, आप यहापे total निकालना चाते हैं, तो total निकाल सकते हैं, यहाप max count निकालना चाते हैं, तो यह sum जो दिख रहा है, sum of quantity, इसकी जग़ आप value field setting में जाओ, click करके, यहापे arrow दिख रहा है, arrow इस पे click करो, value field setting में average, max, max चाहिए, तो maximum कितना sale है, हर एक state में वो आपको दिखा रहा है, maximum sale, maximum quantity, sale कितनी है, वो आ रही है, यहापे, so इस तरह से आप यहापे pivot table की मदद ले सकते हैं, और pivot table के साथ pivot chart भी बनता है, कैसे, control A करो, insert में जाओ, और right side में आपको pivot chart option दिखाए देगा, दिखाए दे रहेगा, तो मैंने यहापे pivot table 4, यह pivot table, कभी भी मैं pivot बोल देता हू, anyway, लेकिन आप बोल सकते हैं, कोई problem नहीं, फिलाल तो आपको करना क्या है, आपको बस यहापे state को drag करना है, वैसे ही करना है, quantity को यहापे drag करना है, बस एक chart नहज़र आएगा, और chart का use क्या होता है, अगर आप बनाते हो, तो तुरंत लोगों को समझ में आता है, कि हाँ, कौन से state में क्या sale है, यहापे आप इससे हटा दो, state को, और product को लाके रख दो, तो product wise भी आपको पता चलिएगा, और इस chart को आप ढहसरी formatting भी कर सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं क्या, ऐसा ही रख सकते है यहापे उपर देखिए, design tab आता है, you can apply the different formattings from here, यहापे आप जाओ और अलगलग formatting अप्लाइ कर सकते हैं, तो change colors करना है, तो colors भी आप change कर सकते हैं, और ढहसरी चीज़े हैं, तो यह जो होता है, यह basically बहुत advanced level पर आप इससे इस्तमाल कर सकते हैं, अच्छा सा dashboard भी अप्रे वीडियो भी बना है, learn more channel पर वह भी आप देख सकते हैं, और अगर आप pivot table और भी detail में सीखना चाहिए, तो आप हमारा course भी enroll कर सकते हैं, दोस्तों, so that's it guys, यह था Excel का crash course, अब बढ़ते हैं, पावर पॉइंट के crash course की तरफ, तो भया और बेंजी, Excel में क्या-क्या important होता है, यह तो मैंने आपको बता दिया, definitely आपने गूत्रू किया होगा, लेकिन इसकी practice करनी बहुत ज़रूरी, देखिए, कोई भी चीज़ सीखते हो, तो यह hards के लिए मैंने पहले बला हो, तो practice कीज़े, practice file में आपको दे रहा हूँ, practice file के लिए description में आपको मेरी app की link मिलेगी, फिर से home tab में आपको study material नाम का tab मिलेगा, उसी में आपको YouTube चैनल practice file नाम का एक folder मिलेगा, YouTube चैनल practice file फोल्डर के अंदर आपको मिलेगा, यहाँ पे complete technology channel का फोल्डर और उसी में आपको इस Microsoft Office crash course की practice file मिलेगी, याद रखिए, Microsoft Office crash course practice file वाँ पे नाम रहेगा, तो आपको जाकर वहाँ से download करनी और practice करनी, download के लिए मैं ने वहाँ पे रख दी, यह सारी की सारी links, that's it, फिलाल तो, अब Microsoft Excel में हमने जान लिया, क्या क्या सिखने, अब Microsoft PowerPoint की तरफ बढ़ते हैं, PowerPoint के अंदर amazing presentation बना सकते हैं, animations के साथ, कैसे, आईए देखते हैं, तो अब हम सीखने जा रहें Microsoft PowerPoint, तो इसे हमारे desktop की उपर हम कैसे शुरू करेंगे, यह सबसे पहले देखेंगे, तो मैं आ चुका हूँ मेरे desktop की उपर, और यहाँ पर आपको Windows का logo दिखाए दे रहा है, जैसे हमने word, excel, start किया, वैसे ही, कुछ ही यहाँ पर PowerPoint कर सकते हैं, यहा अगर वहाँ पर नहीं मिल रहा है, तो उपर मैं search में PowerPoint टाइप करूँगा, याद रखिए, जैसे आप टाइप करोगे, यह देखिए, PowerPoint आ चुका है, मेरे पास यह PowerPoint 2021 भरजन है, आपके पास 2019 हो सकता है, 2016 हो सकता है, 2013, 2010, जो भी है, कोई problem नहीं है, सब में काम similar ही होता है, आ आप यहाँ से भी चूज कर सकते है, रेडिमेट टेंपलेट लेके आप अपना टेक्स्ट एड कर सकते है, यह रेडिमेट डिजाइन है, लेकिन आप ब्लैंक से शुरुवात करना चाहेंगे, तो यहाँ से, और आपने जो रिसेंटली प्रेजेंटेशन बनाया है, यह तो म मैं ब्लैंक प्रेजेंटेशन पे क्लिक करता हूँ, तो आपके सामने आ रहा है यह पावरपॉइंट का इंटरफेस, अभी इस इंटरफेस को स्टेप बाई स्टेप पहले समझ लेते हैं, सबसे पहले उपर जो आपको दिखाया दे रहा है, टॉप लेफ्ट कॉरनर में, य इस इस गीए लेकी इस फजय हुआ है, और यहां पे जो फाइल हम बनाएंगे वह प्रेजेंटेशन फाइल रहेगी, तो यह पीपीटी फाइल भी बोला जाता है, प्रेजेंटेशन भी बोला जाता है, और राइट साड में याप एजिञाल मिनिमाईज रिस्टोर एक उसके बाद यहां पे टैब आ रहा है, Home, Insert, Design, Transition, अलग-अलग टैब यहां पे आपको दिखाए देरे धेर सरे, और जैसे ही मैंने Home पे क्लिक किया तो यह Home का Ribbon है, Insert का Ribbon आपको दिख रहा है, Design का Ribbon, यह Ribbon कहा जाता है इसे, और Home टैब में Clipboard Group है, Slides Group है, जैसे Microsoft Word में होता ह यहां पे आपको अलग-अलग Group मिलेंगे, Font Group है, Paragraph Group है, Drawing Group है, Editing Group है, हर एक Group के अंदर अलग-अप्शन आपको मिलेंगे, Insert में Pictures है, जातर हमें यहां पे ट्रांजिशन सीखना है, Animation सीखना है, कि अनिमेशन कैसे देते हैं, यह आपको आना चाहिए, Transition और Animation, Specially यह हमें अ फिलाल ध्यान देने वाली बात क्या है, यहां पे जो इंटरफेस नीचा आ रहा है, अब यह तो हो गया, चलो, Ribbon अगरा हो गया, यहां पे टैग हो गया, यह जो आ रहा है, यह स्लाइड है, यहां पे वर्किंग लेयाउट है, यह यहां पे हम काम करेंगे, और यह जो उसक condition start करते, PPT start करते, तो एक slide आती है, जो की होती है, title और subtitle वाली, title और subtitle मतलब यह इसका layout है, यहां पे टाइटल आप एड़ कर सकते हो और यहां पे subtitle और कर अपिसेन मिलता है, एक colon TechBox बेसिकल बिलता है, तो यहां पे पहली by default slide insert होती है, और हमें नही slide insert करनी तो हम कर सकते, मैं बताऊंगा, फिलाल यहां पर status bar है, कितनी slide आपने insert की, यह status बताएगा और right-side में आपको यहां पर zooming level भी बताएजाएगा, यह देखिए, zooming level, तो इसका zooming level कितना है, देखिए, normal zooming level आप 100 के असपास रख सकते, maximum zooming level इसमें कितना होता है, जैसे word में आपको बता था आपको याद रहेगा वर्ड में 500 परसंडेज रहता है यहाँ पर 400 परसंडेज maximum maximum zooming level यह max है और minimum भी देख लेते minimum 10 है तो यह excel की तरह है excel में भी minimum 10 maximum 400 था राइट तो यह यहाँ पर zooming level आपको मिल जाता है और यहाँ पर कुछ अलग-अलग preview जासे स्लाइड स्लाइड मतलब सभी स्लाइड एक साथ देखना चाहते तो सभी स्लाइड ही दिखाए देगी वस्लाइड वियू यहाँ पर यह आपका लेयाउट वापीस आ जाएगा जो नॉमल वियू है तो यहाँ पर इस तरह वियू रखो और काम शुरू करो तो चले मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों कि PowerPoint के अंदर आप अट्रेक्टिव प्रेजेंटेशन बना सकते हैं अमैजिंग प्रेजेंटेशन बना सकते लेकिन उसे एक स्टेप के तहट अगर आप फॉलो करोगे तो प्रॉपर प्रेजेंटेशन और फास्ट बेसे बना सकते हो तो क्या स्टेप होते हैं फास्ट प्रेजेंटेशन बनाने के लिए इंट्रेक्टिव प्रेजेंटेशन बनाने के लिए तो करना क्या है आपको सबसे पहले स्लाइड इंसेट करना है पहले स्टेप से याद रखना है स्लाइड इंसेट करना है उसके बाद आपको स्लाइड भी आप बाद में add कर सकते हैं, तो यह procedure है पूरी पूरी जो मैंने आपको steps बता है, ऐसे आपको एक presentation को finish करना है basically, तो सबसे पहले हम slide insert कैसे करना हो देखेंगे, home tab में आपको एक option यहाप पर मिल रहा है new slide का, basically यह एक ही बटन दिख रहा है, लेकिन है तो यह दो बटन, यह आप ध्यान से देखो कि उपर mouse pointer लेकि आओगे, तो उपर का बटन highlighted नीचे यह देखेंगे, दो बटन है, तो यह new slide का shortcut की है control M, control M भी आप प्रेस करोगे, तो यह पे next slide आएगी, उपर यहापे mouse pointer लेके जाओगे, तो control M आ रहा है दिखाई दे रहा है आपको, और यहापे आप layout चूज कर सकते हैं, या फिर आप layout नहीं चूज करना चाहते हैं, आप बस control M करते हो, control M या फिर यहापे बटन दिया है उपर इस फे click करते हो, तो एक नई slide insert होगी, अब by default नई slide होती है, title और text की, याद रखे, title और content की, दिखाई दे रहा है, तो मैं और एक control M प्रे इस करके आप इस slide insert कर सकते हैं, और सभी slide same array, title and text की, इस तरह से आप slide insert कर सकते हैं, और slide को delete करना है, तो simply cursor उसके पर रखो, keyboard पे delete दबा दो, ये slide delete करने, delete दबा दो, simple, simple delete, एक ही slide रही है, अब ध्यान से देखिए कि मैं control M करता हो, तो हमेशे यह slide आती है, अगर मैं दूसर layout कर देना चाता हो, तो मैं यहाँ पर arrow पर click करूँगा, और मैं चाता हो कि यार, यह जो, यह आती ही, जो slide वो title and content वाली आती है, text वाली, यह normally slide आती है, default, मैं चाता हो यह आपर comparison वाली slide insert करना, तो comparison वाली slide यहाँ पर आ चुगी, जैसे comparison वाली slide आ जाती है, उस layout की slide यहाँ पर आ जाती है, अब आप Ctrl M प्रेस करते हैं, तो next slide भी वही आएगी, जो आपकी last slide है, उसी को ही, वो Ctrl M क्या करेगा, वही layout को आगे carry forward करेगा, Ctrl M बटन प्रेस करने से, जैसे इसका layout मुझे बदलना, यार, यह तो दो comparison का ठीक है, तीसरा नीची मुझे, मतलब यह 4 नमर का slide यह comparison का नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पर layout में जाकर, existing slide का layout आप बदल सकते है, new slide से नया slide आता है, लेकिन existing slide जो उसका layout बदलना है, comparison नहीं, two content चाहिए, तो यह two content वाला हो गया, two content नहीं कुछ और चाहिए, जैसे title, खली title ओली आजाएगा, basically layout मतलब क्या है, कि यह अलग- container बोल सकते आप इसको, यह text box भी बोल सकते, container भी बोल सकते, जहाँ पर images, graphics, text add कर सकते, तो यह layout बही होता है, कि अलग-अलग text box आपको अलग-अलग size के लाके देता है, आप खुद से भी blank slide लेकिए text box ड्रॉ कर सकते हैं, जैसे, मैं यहाँ पर new slide में जा रहा हूँ, और यह यहाँ पर एक blank slide ड्रॉ करांग, अब यह slide में कोई content ड्रॉ करने के लिए text box ही नहीं, याद रखिये, यहाँ पर कोई content यह text box नहीं है, तो आप insert में जाईए, बिना text box का आप content लिक नहीं सकते, blank slide में आप कुछ नहीं कर सकते, तो insert में जाकर यहाँ पर text box यहाँ पर draw कर सकत आप एक text box रखिए, copy paste कीजिए, और एक text box add कीजिए, हर एक text box को border दे सकते हैं, मैंने नहीं दिया, लेकिन आपकी मर्जी है, बट आपको मैं idea दे रहा हूँ किवे text box आप आड करके blank slide में भी content add कर सकते हैं, तो basically layout आपको समझ मैं होगा, कैसे change करना slide का, to content, blank, picture या ये वाला च आपको एक option मिलेगा, title only, that's it, लेकिन मुझे title and subtitle काई छही, तो ये रहा, title and subtitle, और अब भी ये आपको बता चला, ठीक है, यहापे layout तो आपको पता चला कैसे करना, आपको यहापे एक reset option भी दिया है, suppose इसका layout आपने change कर ले, यहाँ से इस box को इधर ले लिया, इस box को देखिए, reset button का use क्या होता है, कि आपने layout को change कर लिया, जैसे layout में आपने इसे drag करके रख दिया, लेकिन आप बाद में लगा कि यह layout disturb हो गया, तो आप इसे reset button पे click करके reset भी कर सकते, तो चलो, आपको slide कैसे insert करना है, उसकी idea आ चुकी है, चलो, इसमें आपी content type करते, अब य देखिए, delete करता हूँ, और यह वाली slide को में layout change करके, आपे title and content रख देता हूँ, यहाँ भी title and content ही रख देता हूँ, फिलाल title and content add कर देते हैं, और यहाँ पे देखते हैं, क्या decide करना है, अब इसमे slides add कर दी हमने, अभी इसमे content add करना सिखते हैं, किस तरह से हम text content यहाँ पे आपको कस्टमर के लिए, कोई product awareness, कोई product review, उसे related आपको बनाना है, तो वो आप यहाँ पे content add करोगे, तो मैं जो content यहाँ पे ले रहा हूँ, वो यहाँ पे type कर रहा हूँ, मेरे product का ना, basically मेरा product याने की, मेरा तो digital courses का product है, और मेरे application या मेरे product की advertising का एक presentation यहाँ पे मैं आपको बना के दिखाता हूँ, तो यह मैं इसलिए बना रहा हूँ, basically मैं मेरे product के बहुत कुछ जानता हूँ, तो मैं यहाँ पे उसके बारे में पूरी details लिखता हूँ, लिख सकता हूँ, जैसे कि इसके features में लिख सकता हूँ, इसमें मैं customer को क्या-क्या research करो, या फिर जिसके उपर भी आपको presentation बनाने हैं, तो सबसे पहले आपको content को gather करना पड़ेगा, आपको बहुत सारी content आपके पास होने चाहिए, और उसमें से जो useful content है, जो customer को attract कर सकते हैं, या customer को दिखाने हैं, या business person को, जिसको भी दिखाने, basically, तो उसके लिए वो content है यहाँ पर आपको type करने, तो पहले मैंने business का नाम दे दिया, अब यहाँ पर formatting वगएर हम बात में करेंगे, पहले content यहाँ पर add करेंगे, उसके बाद subtitle add करना है, तो यहाँ पर slogan भी add कर सकते हैं, आपको product का पूरा detail भी add कर सकते हैं, तो मेरा तो simple सा slogan है, जो मैं यहाँ पर formatting करना है, design सब कुछ देना है, second slide पर आते हैं, अब इस product के बारे में थोड़ा सा और content detail में add करूँ कि भई क्या है यह, तो मैं यहाँ पर title लिख रहा हूँ about skill course, तो skill course के उपर जो content add करने हो मेरे पास already available है, तो मैं यहाँ पर copy paste करूँगा, इस तरह से, right, मैं यहाँ पर type कर आपको समय में save करना चाता हूँ, तो basically content यहाँ पर मेरे पास already available play store पर जो आप मैंने add किया है, वहाँ पर आपको content सारे मिलेंगे, तो यहाँ पर यह content मैंने add कर दे, इसको formatting नहीं कर रहा हूँ, मैं अभी फिलाल formatting हम करेंगे, लेकिन इसका formatting मैं clear जरूर करना चाहूँगा, क नॉर्मल यहाँ पर formatting जो रहेगी, वो आ जाएगी, इसके लिए भी मेरे पास content available थे, मैंने उसे copy paste कर दिया है, और इसे भी मैं clear formatting करता हूँ, तो पहले content add कर लो, हर एक slide पर content यहाँ पर रहने चाहिए, और इसमें content में और content जो extra है वो delete करेंगे, या फिर, जितना मतलब content हम जरूरी उतना ही हम रखेंगे, अब next slide पर जाते है, skill course की features add करते हैं, लेकिन यह slide में blank slide आपको दिखाए दे रहा है, तो मैं इसका layout change करूँगा, और title and content, यहाँ पर मैं लिखूँगा features, तो यह features भी मैंने लिया है, और यहाँ पर मैं paste कर रहा हूँ, जो कि मेरे पास features पहल पर जाकर एक title and content वाले slide कर सकता है, या फिर इसी का duplicate मुझे चाहिए, लास्ट वाले slide का, तो मैं control D बटम प्रेस करूँगा, तो duplicate आजाएगा, लास्ट वाले slide का control D मैंने प्रेस किया, duplicate के लिए control D, याद रखिए PowerPoint के अंदर, अब यहाँ पर मैंने उपर title दिया है, customer feedback, तो तो वो original जो feedback है, original जो reviews है, वो हम यहाँ पर कैसे डालेंगे, यह भी मैं आपको दिखाता हूँ, तो आपको एक actual product की उपर में काम करके दिखा रहा हूँ कि इसका एक best presentation आप कैसे बना सकते है, तो सबसे पहले आपको content add करना है, जैसे कि title, उसका subtitle, उसके बाद about that product, about that founder, then founder information, उसके बाद features, उसके बाद customer feedback का कुछ screenshot वगएरा, तो चलिए, अब यहाँ पर पहले तो content add करके होगे, अब कुछ images add करनी है, तो कैसे add करनी है, formatting करनी है, तो यहाँ पर insert में आपके पास option रहता है, picture, charts and all, यहाँ से हम insert में से picture, charts और सब कुछ apply कर सकते है, और design में हमारे formatting रहता है, तो अभी हमारा task है, कि इसमें कुछ और content add करे, pictures और साथ में, यहाँ पर formatting भी दे, तो इसमें क्या करना है, सबसे पहले, skill course को मैं थोड़ा सा, यहाँ पे छोटा कर देता हो, इसकी size और उपर रख देता हो, तो ओके, मैं home tab में जा रहा हूँ, और इसको एक font में download कर सकते हैं, आपके case में, अगर आपके पस नहीं है, तो ओके, so यह एक interesting font है, जड़ा थोड़ा सा अच्छा भी लगता है मुझे, तो हटा-कटा भी है, अब इसको मैं रखता हूँ, कहाँ यहाँ पर मैं इससे रखना चाहूँगा, इसी के नीचे, और इसकी size भी मुझे यहाँ पर इससे रख देता हूँ, पॉमैटिंग इससे भी करनी है, तो इसको मैं पॉपिंस नॉमल रखूँगा, ब्लैक नीच, पॉपिंस खाली font रखूँगा, वह वाला पॉपिंस ब्लैक था, यह मैंने पॉपिंस रख दिया, यह रहा, तो यहाँ पर कंटेन को आपकेशन का स्क्रीन शॉट है, जो भी है, बेसिकली उस फ्रड़ाक का, तो वह आप अड़ कर सकते हैं, और मेरे पास यहाँ पर धेर सारी चीज़ है, मतलब स्क्रीन शॉट भी है, अप्लिकेशन का, फ्लस यहाँ पर लोगो भी है, तो मैं एक लोगो अड़ कर देता है, यह skill course app है basically, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, skill course app, आगे title में app कर देता हूँ, इसको थोड़ा सा ऐसे adjust कर देता हूँ, end में, right, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर insert में जाओंगा, दुबरा pictures में जाओंगा, this piece में जाओंगा, और मेरा app के साथ यह photo ठीक है, चले यही ल photo नहीं रखना चाता हूँ, तो मैं इसे crop कर सकता हूँ, crop button आपके पास है, crop button में click कीजे, और यहाँ पर मैं बस app रखना चाता हूँ, अच्छा, app तो आ गया, लेकिन app मुझे लगता है यह background भी नीची है, तो यह भी हम कर सकते हैं, बस इस app की थोड़ी से size बढ़ा दो, corner से size बढ़ाना है, click and drag, यह देखे, mouse pointer corner पे लेकिया है, mouse काले बटन दबाईए, खीचे ऊपर की तरफ बढ़ते जाएगा, नीचे की तरफ खीचे कम होगा, picture format option में जाईए, यह Microsoft Word में भी मैंने बताया था, अगर आपने Microsoft Word मुझे सीखा है, तो starting में जो इस crash course में मैंने बताया तो यहाँ पर इसे select करेंगे और remove background option मिल जाता है, picture format, जब picture select होगा तब यह tab आएगा, याद रखिए, फिर remove background में जाईए, वो detect कर लेगा यहाँ पर, लेकिन हमें यहाँ पर यह देखे, कुछ गड़बड हो गया, यह pink वाला है, यह सब erase होने वाला है, जो यह magenta या dark pink बो गुमाओँगा, यह देखिए, जिसको आपको रखना है, उसके उपर गुमाओँगा, थोड़ा थोड़ा गुमाओ, ज़्यादा मद गुमाओँगा, तो mobile के बाहर की चीज़े आ जाएगी, right, तो इसके उपर एक रखना है, यहाँ पर इसके पर रखना है, यहाँ पर फिर चेंजेस फे क्लिक करूंगो तो अभी यह मेरा मोबाइल हाच चुका है मतलब मोबाइल के अंदर आप भी दिखाया दे रहा है तो इसको आप यहाप रख सकते है इसके श्कील कोर्स एप को इस तरह से अप चाहिए तो इसे तो ड़ावत शाडव एफेक्ट देना है तो यू केन गो तुट पिच्छर फॉमाट एफेक्ट में जाकर यहां पर आपको बहुत सारी एफेक्ट मिलते है रिफ्लेक्शन वाला एफ शाडव एफेक्ट है आपको लोगो बढ़ा करना चाहते है तो यू केन पूट डाउन लोगो तो यह डिपेंड है कि आपको आप एक ऐसे चीज़ रखनी है एंड उसे आपको मैनेज करना कैसे है राइट तो यह लोगो साइड में था वही अच्छा लग रहा है मुझे और यह थोड़ा सा बीच में ले यह वाला रेक्टैंगल लेता हूं या फिर राउंडेट रेक्टैंगल भी आप ले सकते है यह राउंडेट रेक्टैंगल लीजिए आपको जो मर्जी चीज़ यहां पर वैसे आप ड्रॉ कीजिए अब देखिए यह ड्रॉ किया लेकि नहीं आ गया रहा है तो इसके उपर ले सकते हैं लेकिन आपको लगता है यार एक चीज़ याद रखो इसका कलर जो होता है न एक प्रेजेंटेशन बनाते समय कलर कॉमिनेशन बहुत इंपॉर्टन चीज़ होती है तो अब यहां पर अगर आप देखोगे न मेरे एप की उपर तो यहां पर ग्रीन है और यह य यह इक ऑप्शन है जो शेप फॉर्मैट के अंदर इक इंटरेशन ऑप्शन ही जो याद रखने है आपको शेप प्पॉर्मैट में से शेप फेल में यहाँ पर आपको जाना है आएडूपर याद रखी आइडपर से λえて करना है यह यह के इस color पे click करना है देखिए वही color यहाँ पे apply करना गया है पहले इस shape को select करना है select करने के बाद shape format shape fill और fill यहाँ पे eye dropper जो आपके brand का color है बिसिकली brand logo में जो color है वो आप बाकी जगह पे slide पे इस्तमाल करो ताकि एक format प्रॉपर बन जाता है और बहुत सरे brand ऐसे करते हैं उनके जो दो या तीन color fix रहते हैं उसी में पूरी पूरी उनके slide या PPT presentation रहता है तो यह color combinations आपको करने के लिए eye dropper का इस्तमाल लेना पड़ेगा राइट great तो हमने यह किया text को आपको white करना चाहते है तो आप text white करके भी देख सकते एक minute हम text को white करके देख लेते हैं यहापर font में आपके बस text को white करने के लिए option है अगर यह अच्छा लग रहा है तो white में देखो अलग color में रखना चाहते हो white भी ठीक है okay skill course app पेले learn more and on more यह हो गया हमारा and now you can go one more thing एक minute में को यह लोगो यहाँ पर अच्छा नहीं लग रहा है एक मैं थोड़ा सा changes यहाँ पर करना चाहूंगा जो कि मैं skill course app के shape को या text को जो भी यह दोनों को नीचे लेना चाहूंगा यहाँ पर मैं ले रहा हूं पेले learn more को यह यहाँ पर मैं नीचे रख रहा हूं middle में and इसे भी middle में रख रहा हूं and logo को अब मैं यहाँ पर रख रहा हूं तो चलो ठीक है कुछ अलग मुझे लगा करना चाहिए तो यह मैंने एक नया कर दिया वैसे भी यहाँ पर पहले इस learn more and more यहाँ पर इस logo में भी है और यहाँ प पॉपिन्स black रखो या पॉपिन्स medium तीन है इसमें पॉपिन्स medium में रखा यह इटालिक में आ जाता है और इसे title के बाद इसे पॉपिन्स रख देता हूं मैं पॉपिन्स अब मुझे बार बार इस सभी slide के उपर करना है उसके बाद इसके size भी बहुत बढ़ी है मैं size कम कर और यहां पर line spacing भी बहुत कम है तो यह line spacing भी adjust करने पड़ेगी तो यहां पर देखिए line spacing adjust करने के लिए आपको home tab में ही यहां पर click करना है और line spacing यहां पर line spacing 1.0, 1.5 line spacing ज्यादा हो रही है तो यहां पर जाकर आप लिग सकते line spacing कितनी चाहिए 1.2 यह रहा यह proper line spacing आपको bullet हटा देता हूं इसे proper arrange कर देते हम लोग welcome के लिए tap कर देता हूं यहां पर थोड़ा सा ओके और यह भी bullet हटा देता हूं ठीक है यह हो गया इसके content के बारे में थोड़ा से हमने format कर दिया अब यह formatting मुझे हर एक slide पर करनी है तो बार बार करने से अच्छा आप इस title को select करो यह box को format पे डबल क्लिक करो यहां पर आ जाओ इस slide पे यहां पर क्लिक करो इस slide पर आ जाओ यहां पर क्लिक करो है ना interesting time saving tricks में बता रहा हूं दुबारा देखिए यहां पर आने के बाद मुझे इसकी formatting जिसकी formatting चाहिए उस वाले box को पहले select कर लो format पे डबल क्लिक करना है double click फिर उसके बाद नीचे के slide पे जाना है यहां पर क्लिक करो इसके पर यह देखिए formatting यहां पर आगए इस पर क्लिक करो यह formatting आगए इस पर क्लिक करो यह already इसमें content ही नहीं बट यहां पर आप देख सकते यह formatting apply हो चुकी है क्या बात है right so easy to apply formatting करने के लिए आपको format printer इस्तमा अब मैं देखना चाहता हूं कि इसमें यह content बहुत जादा हो रहे तो इसमें मैं कुछ content कम करता हूं थोड़े से content कम कर रहा हूं और इस content को मैं रख रहा हूं इस side अब मैंने इस box की size कम कर दी है इस side और यहां पर अभी एक और चीज़ यहां पर अगर paragraph में notice score होगे तो right side में देखो आगे पीछा रहा है तो मैं इसे justify alignment दूँगा यह देखिए यह formatting अच्छे से सीखलो जिसको formatting आ गई align करना आ गई justify alignment यह proper align हो चुका है अभी यह content है यह content है यह title है और यह content अब यहां यहां पर मैंने space क्यों रखा है यहां पर मैं कोई image आड़ कर सकता हूं right मेरे product की image तो मैं insert में जाओंगा मैं picture में जाओंगा this PC तो यहां पर मैं इस तो यहां पर मैं इस image से एक image select कर लेता हूं और यहां पर add करता हूं इस app में video भी download आप कर सकते हैं इस app के बारे में जादा जानकारी के लिए मैंने एक image भी यहां पर add कर दी right image को up size ऐसा कम रख सकते हैं और थोड़ा सा stylish इसे बनाने के लिए मैं simple से एक बता देता हूं मतल करने के बाद right click करके इसे send to back करना है send to back करेंगे rounded rectangle को okay अब यहां पर इसके उपर इस तरह से rounded rectangle रखिए इसकी size का rounded rectangle आप रखने के कोशिच कीजिए यह आपर यह रहा okay उसके बाद इस image को वापीज delete कर दीजे अब आप बोलोगी delete क्यों किया अब मैं आपको बताता हूं यह rounded rectangle को थोड़ा सा ऐसा चाहिए तो round कम कर दीजिए अब करना क्या है इसको select रख के shape format में जाना है वही image हम add करेंगे shape format में जाएंगे shape field में जाकर हम picture में जाएंगे याद रखिए shape format image को select कीजिए shape format shape field picture यहां से हम from file में जाकर वही image एड कर देंगे जो image हमने लिए थी बस वो हमने shape में add कर दिया इस तरह से तो यह shape में add करना भी एक trick समझ लो और इसके बाद आप इसे effect द आप इसे reflection दे सकते हैं आप इसे shadow दे सकते हैं जो effect देना चाहते हैं आप यहां पर दे सकते हैं तो एक तरीका में ने आपको बता है कि इस तरह से आप image को add कर सकते है एक attractive way से एक presentative way से तो कोई shape के अंदर image add करोगे तो वो अच्छा रहेगा लेकिन पहले क्या करना है image लेन है properly तो चलिए यह slide हो गया तीसरे slide पर जाते founder के बारे में मुझे कुछ पता नहीं यहां पर तो founder की image add करने के लिए हमें काम करते हैं तो यहां पर मैंने इसे right में रख दिया है तो यह right में इतना रख देते हैं यह content ठीक है बैढ़ गया है ओपर और करना क्या होगा control ले कर करेंगे वापिस insert में जाएंगे यहां पर picture में जाएंगे दिस PC में जाएंगे और यहां पर कोई भी एक photo आप add कर सकते हैं जैसे यह वाला add कर दे तो चलो आपको जो अच्छा लग रहा है वो add करो लेकिन उसको भी आपको rounded मे add करना है same चीज़ करनी है तो आपको अभी same म पीचर लेते चलो यह ठीक लग रहा है तो यह पीचर यहां पर मैंने add किया and founder of skill course हो गया चलो उसके बाद आ रहा है features features के लिए भी यह features का already suppose मुझे यह लिखना नहीं है already मिरे पास image ही पढ़ी है तो मैं इसे delete कर देता हूं मिरे पास एक feature की image ही पढ़ी है खली features का word यहां पर रख देता हूं so मैं यहां पर insert में जा रहा हूं this spec में जा रहा हूं और यहां पर इमेज में add कर रहा हूं यह features के साथ ही है यह आप चाहते कि यार दोनों भी रखे मतलब यह content भी रखे content को आप यहां पर जारा bullets form में जाकर कुछ apply कर लो जैसे कि यह app features नाम हटा दो और यह proper align करो पहले एक line में यहां पर आगे का space में ने हटा दिया है इससे select कर लो और यहां पर bullets में जाकर ok इस तरह से apply कर दो इसे इसकी size कम रखो ठीक है done अब क्या करना है आपको यह image भी चाहिए तो image भी चाहिए तो यह वाली image को copy कर लो यहां पर दुबारा paste कर लो और करन यह आप जान चुके app features हो चुका है और यहाँ पर customer feedback के लिए अलग से यहाँ पर आप के उपर जिन्होंने feedback दिये जिन्होंने review दिये वो actual reviews तो अलग से मैंने उसकी images download करके रखी तो उसे insert करने के लिए insert picture same जाना है मुझे this PC और मैंने download करके रखाए download folder में रहेगा यह रहा अब यहाँ पर size कम कर सकते है starting में आपको लगता है चारो की size एक साथ कम हो एक साथ जैसे आपने insert कर लिया है तब यह चारो selected रहते तब चारो की size select करके यह कर लिए तो यहाँ पर इन्हें मैं rounded box में proper रखना चाहता हो तो मैं क्या करता हो एक काम करता हो यह delete कर देता हो सभी एक ही size के तो एक को रखता हो पहले insert में जाता हो shapes में जाता हो आपको पता ही फटा पट करके दिखाता हो यहाँ पर मैं इसकी size के shape draw करूँगा पहले size देख लूँगा और यह round को तोड़ा सा ऐसे कर देता हो ठीक है इसको delete मार दो और अब क्या करना है अब जाना है shape format में shape field में आपको का पर जाना है picture में जाना है जहां पर भी मेरे पास seven यह रहा आ गया क्या बाद है यह आ गया उसके बाद shape format में जाओ और shape effects में जाओ देखो there are lot of effects आप जो चाहिए वो apply कर सकते यहां से interesting है यह इस तरह से आप रखना चाहते control D दूसरा रखना चाहते यहां पर इसी के side में और shape format shape feel picture अब यह मैं फटाफट कर ले तो पहले तो यहां पर मैंने चारों भी review add कर दी है आपको दिखाए देरा है customer feedback customer review जो भी आप इसे नाम देना चाहते हैं वो दे सकते हैं और अब यह हमने देखा content में images वगरा कैसे add करना है दूसरी चीज अब यहां पर content में images add करना हमने सीख लिया shapes भी add करना हमने देखा है किस तरह से shape add करते हैं लेकिन कई कई पर आपको कुछ और interesting चीज़ आड करनी जैसे मैं आपको दिखाता हूँ इसे मैं इसे मैं इसे चीज़ आड करके दिखाता हूँ जैसे मैं एक ellipse लेने के बाद मैं यहांपे एक circle ड्रो कर रहा हूँ यह दिकिए circle चोटा सा circle ड्रो कर लिया है ज्यान से देखिए अब इस circle को मैं color दे रहा हूँ shape format में जाकर यहांपे मैं color देता हूँ इसे shape outline का color में no outline करता हूँ तो अब यह मैंने circle draw किया है आपको दिखाए दे रहा है मैं circle मतलब यह dot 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 यहां पर ऐसा fill करना चाहता हूँ सीधे line में तो उसके लिए मैं करूँगा क्या मैं control और shift button press करूँगा और इसे यहां पर drag करूँगा और जैसे मैं control shift एक बार drag किया उसके बाद मैं control y y y press करते जाओंगा तो वो shape जो मैंने जिस position पर रखी ही ना जहां से देखिया यह इंट्रेस्टिंग चीज़ एक मैंने add कर दिए यहां पर डॉट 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 जो मैंने shape के जरी अड़् कर दिये अब मैं दुबारा दिखाता हूं जब मैं अब मैं क्या करता हूं इससे suppose यहां पर आता हूं और यहां पर मुझे एड़् करने customer feedback को थोड़ा समय उपर लेता हूं यहां पर title को अब क्या करना है इससे select करना है control shift प्रेस करके आपको इसका duplicate बनाना है और जो gap में आप रखोगे यह gap में उसके बाद control y बटम प्रेस कर देना है इंट्रेस्टिंग है तो ऐसे आप यहां पर stars आड़ कर सकते कोई भी shape आड़ कर सकते मैं इने select करता हूं और थोड़ा सा नीच लेता हूं चारों को एक साथ select करने के लिए shift बटम प्रेस के और click करते गया हमें चारों के उपर और मैं थोड़ा सा नीचे कीचूँगा यह र कर सकते हैं चोटा करते समय आगे shift बटम प्रेस करोगे तो ठीक रहेगा तो चोटा करो यहां पर रख दो ले लो और ready made shape के लिए आप insert में जाकर यहां पर देखिए आपके पास smart art है जिससे आप ready made shape cycle जैसे डाइगराम, process जैसे डाइगराम, hierarchy यहां पर एड कर सकते हैं, relationship पर एड कर सकते हैं, matrix एड कर सकते हैं, बहुत सरी चीज़े तो आप जो चाहिए वह एड कर सकते हैं, अगर color change कर सकते हैं, और यहां पर content add कर सकते हैं, तो यह भी चीज़ा आप यहां पर कर सकते हैं, अगर आप को चाहिए तो वह भी shapes पोगेरा आप add कीज़े, फिलाल इसे मैं delete कर देता हूँ, तो यह हो गया हमारा complete slide process, अब यहां पर slide में next topic में हम सीखने वाले design कैसे करते हैं, design त आप slide design के लिए, पहली slide select की, design tab पे मैंने click किया है, simple design tab, यहां पर जैसे select करोगे, बहुत सरी design आ जाएगी, आप यह जो arrow दिखाए दे रहा है, इस पर click करके और design को explore कर सकते हैं, तो जैसी आप किसी भी design के उपर mouse pointer घुमाते हो, तो वो design पीछे preview दिखाता है कि कैसे apply होने होने वाला है, कैसे आएगा, तो यह design select करती है, यहां पे structure change होने वाला है, मतलब skill course आप कई और चला जाएगा, तो यह बात याद रखनी, जैसे आप इसके पर design apply करोगे कोई भी, तो यहां पे देखे, यह design apply करोगे, तो आपको थोड़ा बहुत adjust करना पड़ेगा, जो format background में जाए, और format background में जाकर यहां पे gradient fill में जाकर यहां पे आपके content में कुछ भी changes नहीं होगा, gradient fill ले लो, picture fill ले लो, pattern fill ले लो, आपके content में कुछ भी फरक नहीं होगा, हाँ, अगर आप यहां से design लेते हो, तो आपने जो content type की इधर उधर shift हो नहीं है, उसके design के according वो adjust क किया जाएगा, right, तो आपको लगता है कि यार, इसमें ठीक नहीं लग रहा है, मुझे यह बार में content फिर से adjust करने पड़ेंगे, तो आप यहां से background दे सकते background option है, फिलाल में यह design apply करके दिखा दो, अगर मैं किसी भी design के उपर, directly यह यह पे click कर तो, जैसे मुझे यह वाला design ठीक ठाक लग रहा है, मैं इस पे click कर रहा हूँ, तो यह सारे slide के उपर apply हो रहा है, यह देखिए, पहले slide के उपर भी है, second भी है, third भी है, सब के उपर apply हो रहा है, right, तो यह आपको थोड़ा वो ताइजिस हम करेंगे, इसमें content को, लेकिन आपको लगता है, सभी slide पे apply to selected slide, यह देखिए, इसे slide पे apply हो जाएगा, और undo कर देता हूँ, मुझे यह वाला चीए, right click to apply to selected slide, इस तरह से, दिखाए दे रहा है, तो यह slide के लिए मैंने अलग रखा, यह slide के लिए अलग design आ चुका है, यहाँ पे click करता हूँ, यह ठीक लग रहा है, यहाँ पे मुझे apply to selected slide, एक design मैंने लिया, तो आपको जो design पसंद है, वो आप select कर लिए, उसके बाद आपको थोड़े से content adjust करने पड़ेंगे, जैसे इसकी size आपको कम करनी पड़ेगी, यहाँ पे आपको यह जो subtitle है, उसे भी थोड़ा सा बढ़ा करके रखना है, तो आप रख सकते हैं, तो चलो, ठीक है, आपको जैसे लग रहा है, यह बेच में ठीक लग रहा था, तो वही रखो, चलो, ओके, यहाँ हमारी पहली slide होगी, मुझे थोड़ा सा logo यहाँ पर खटक रहा है, तो मैं इस logo को, यह देखिए, डिपेंड है, आप कहा पर रखना चाहते है, इन दोनों को मैं पर यह थोड़ा सा इसे चाहिए, तो adjust कर लेते हैं, इस size का, text का size कम करके, यहाँ पर इस तरह से बढ़ा देते हैं, इन्हें इस तरह से adjust कर सकते हैं, फोड़ श्लाइड पर देखेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा content को adjust करना पड़ेगा, इधर लेना पड़ेगा, इस features को, इस size कम करके, इसे भी यहाँ पर लगतेते हैं, ठीक है, इस dot को delete मार देते हैं, जो content आपको जरूरी नहीं है, इसको इस तरह से रख सकते हैं, ओके, और उसके बाद यह, यह तो मस्त है, तो यह 5 slide हमारी proper होगी, design के साथ, तो slide कैसे properly बना नहीं है, यह मैंने अच्छा कासा idea हमारा important point है अभी, तो कोई भी slide को जब हम transitions देना चाहते हैं, तो कैसे देंगे, transition की जरूरत क्यों पड़ती है, सबसे पहले जब हम F5 करते हैं, तो F5 से क्या होता है, slide का preview आ जाता है, full slide, जब भी आप presentation दिखाना चाहते हैं, तो F5 button press करोगे slide show, इसे slide show बोलते है, यह slide show आ down arrow press करो, next slide, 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 down arrow press करो, खतम, escape button press करो, तो PowerPoint presentation start करने के लिए F5 और बंद करने के लिए, आप escape button press कर सकते हैं, right, okay, अब यहाँ पे जब मैं पहली slide लेता हो, दूसरी slide आ रही है, तो यह तुरंत direct आ रही है, मैं इसमें थोड़ा स तो यह ट्रांजिशन कैसे होगा पहले स्लाइड को क्लिक करो और यह अपर धेर सारे ट्रांजिशन से कापी इंट्रेस्टीग आप खुद से ज़रू ट्राइ कीजिए यह नए वर्जिन में आपको धेर सारे मिलेंगे 2010 वगरा में थोड़े कम है याद रखिए तो यह वाला लेते है एरप्लेन राइट यह देखते हैं वाव है ना इंट्रेस्टिंग आपको यह अच्छा लग रहा है यह कुल रहा है चलो हमारा प्रोडॉक्ट लॉंच हो रहा है जैसे प्रोडॉक्ट लॉंचिंग में टाइम पर रहता ना एक मिनिट क्य क्या बात हैً इन्ट्रेस्टिंग आप अरेमी क्या पता नहीं है पहली स्लाइट के लुट करके चला जाएगा अभी गामी और रिवासा अब मैंोढ capitalist का लें क्या mm क्या ना में मजाना है मजा रहा है तो यह आप अलग अद्ग करके देख सकते कि यह कैसे लग रहा हर एक स सकते हैं और सभी स्लाइड के उपर आप एक चाहिए तो एक भी कर सकते हैं आपको लगता है किया सभी स्लाइड पर एक जैसे होना चाहिए कंप्यूज नहीं करना है मुझे क्लाइन को तो मैं क्लिक करूँगा क्रेश और मैं apply to all करूँगा यहाँ पर apply to all राइट साइड में option मिल रहा है आपको और इसका duration भी आ रहा है total आपको duration भी दिखाए दे रहे कि कितना seconds है आप उसे duration को कम भी कर सकते हैं तो इसका duration भी आप adjust कर सकते हैं यह इतना slowly जा रहा है इसको और slow करना है तो आप इसे और बढ़ा सकते हैं 3 seconds किया अब देखो कितना slowly जा रहा है तो यह depends करता है कि आपको हर एक slide के लिए अलग-अलग transitions देना है नहीं देना है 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 यहां पर आप select कर लो जो आपको लगता है हो देशकतE सब के लिए एक ही दिन आ है तो apply to all करो सबके लिए अलग तो मैं select करो, यहाँ पे select करो, click, select करो, click, select करो, अलग अलग दिखा रहा हूं मैं apply करके, और select करो, यह, अब मैं FI करूँगा, तो देखिए कैसे आएगा, FI, यह तो पहला slide है, अब down arrow press करूँगा, next slide, keyboard keyboard down arrow press कीजिए, next slide, down arrow press कीजिए, next slide, down arrow, oh, interesting, right, तो इस तरह से आप presentation में transition दे सकते हैं, लेकिन यह, जो transition मैंने देया ना, मुझे keyboard पे down arrow press करना पड़ा है, तभी next slide आ रही है, मैं चाहता हूँ, यह, अपर एक option, एक setting, important tricks मैं आपको बता रहा हूँ, powerpoint के अंदर, जो सब को पता होनी चाहिए, अब transition में क्या हो रहा है कि मुझे apply करने के बाद down arrow key press करना पड़ा है, यह, लेकिन automatic transition आ जाए, और दूसरी चीज़ ऐसी कि जैसे presentation खतम हो जाता है, तो यहां पर क्या लिखिया आता है, लिखिया आता है, end of slide show, मैं चाहता हूँ कि यह presentation खतम होते ही, starting से चलो हो जाए, जैसे mall में आप जाते हो, एक आप show में जाना है, और यह वाला करके रोको, सबसे पहला यह setting important trick याद रोको, loop continuously until escape, जब तक आप escape नहीं करेंगे, तब तक यह loop होते रहेगा, यह पहला setting याद रोको, slide show, setup show, यह बहुत लोगों को पता नहीं होता है, लेकिन मैंने आपको बता है, आपको बता चलो, ठीक ह दूसरी चीज़ आपको करने है, यहाँ पर transitions में ही, यहाँ पर on mouse click है, यह on mouse click नहीं रखना है, यह अटाओ, after, और after क्या timing दे दो, कि एक slide कितनी देर तक रुखनी चाहिए, मैं चाहता हूँ कि एक slide एक तीन मिनिट तो रुखे या चार मिनिट रुखे, चार मिनिट नहीं, हर एक slide को अलग-अलग रख सकते हैं, और apply to all करते हैं, तो सभी के लिए apply to all हो जाएगा यह वाला timing, लेकिन यह जो slide का transition है यही सब के लिए apply होगा, फिर हमारा अलग-अलग apply करके मतलब नहीं होगा, तो इसलिए क्या करो, एक तो timing पहले लगा दो, apply to all करो, बाद में सब को transition अलग-अलग दो, तो timing एक बार apply to all हो जाएगा सब के लिए, या फिर सब के लिए यह पर click करो, apply to all मत करो, सब के लिए अलग-अलग timing लगाओ, इस slide को दो second रुकना है, इस slide को लगता है, यह से पढ़ने में time लगेगा, तो इसको तीन seconds रखो, इसमें पढ़ने में time लगे मैं recommend नहीं करोंगा, apply to all के लिए, और या पर sound effect भी दिया है, sound भी add कर सकते है, bomb वोगेरा, फुटने का sound आए जाएगा, लेकिन वो ज़रूरी नहीं होता है, अगर आपके presentation में कोई सोता है, तो उसके लिए sound दे सकते हैं, फिलाल तो इतना जरूरी नहीं है, and I am going to press F5, मैंन F5 प्रेस कर दिया, और छोड़ दिया, मैं कुछ भी ने प्रेस करूँगा, अभी ये, जितने भी seconds मैंने लगा थे ना, 4 seconds तो 4 seconds रुकेगी, 2 seconds तो 2 seconds रुकेगी ये slide, और next slide आती चाहेगी, जो कि आपके सामने present हो रहा है, एक मेरा presentation, या पे मैंने अच्छी खासी advertise कर दी, इस वीडियो में मेरे application की मजाग कर रहा हूँ, लेकिन या application आपके ज़रूरी है, जीना दोस्तों, ये presentation में मेरे product की तो advertise हो ही रही है, भई होना चाहिए, मैं मैं मैंने ले रहा हूँ, लेकिन इस application में आपके फाइदे की courses से, बहुत ही कम फीज में आप धे सारे courses सीख सकते बहुत सारा presentation बड़ा भी बन जाएगा, बनाने जाएगा, ये तो डेम होई बस, तो आपको एक interactive presentation बना के मैंने दिखाया है, अब यहाँ पे transitions हमने apply कर दिया है, अब हमारा last option जो कि ए animation बचता है, तो animation कैसे apply करेंगे, animation भी ज़रूरी ही न भीया, अब जो आ रहा है ये stable slide आ गूम के आजाए, ये app का photo गूम के आजाए, लोगों गूम के आजाए, कुछ भी, तो कैसे करेंगे, तो वो कुछ कर लेते हैं, यार ये logo में को अभी ज़रूरी है, ये logo की size ही मेरी fix नहीं हूँ अभी, कहां पे रखो, चलो इससे side रख देता हूँ, अब मैं क्या करता हू लोगों को बहुत गलत फाहिम ही होती है, कोई भी animation दीते है, मतलब चल गया, नहीं, animation कैसे देते हैं, उसके steps से आद रोको, मैं क्या follow करता हूँ, presentation बनाने के लिए, और मैं क्या सिखाता हूँ, जो भी मैंने corporate students को पढ़ा है, वो trick मैं आपको बता रहा हूँ, basically वो लोग उन आपको animation देते हैं, पहले यह समझना है, कि animation के अंदर चार चीज़े, एक, entrance animation, दूसरा, emphasis, तिसरा, exit, और चौथा, motion path, चार यहां पर आपको option बिलते हैं, यह आपको नहीं पता है, तो मैं आपको बता देता हूँ, कि entrance animation आपको तभी लगाना है, जब आपको कोई भी text को entry क text में डाला जाता है, paragraph, entrance text में डाला जाता है, याद रखिए, जो बड़े-बड़े company के नाम होते, images होते, basically, उनको directly entrance में डाला जाता है, याद रखिए, हमेशे यह चीज़, entrance में, entrance में, entrance में मतलब जो slide की उपर पहले रहेगा नहीं, वो बाहर से in होगा slide के अंदर, कैसे, तो अभी आपको पता है कि यहाँ पे shape और यह text अलग-अलग है, तो दोनों को animation मुझे एक साथ देना है, तो इसे shape को select करो, shift बड़म प्रेस करके, इस text को भी select करो, right, दोनों select किया, अब हम animation tab में जाएंगे, और मैं यहाँ यहाँ पे entrance animation देना चाहूँगा, entrance animation यहाँ से मै apply कर सकता हूँ, यह दिखाए दे रहे हैं, आपको बहुत सारे animation है, लेकिन यहाँ पे apply करते ही, apply हो जाता है, preview नहीं दिखता है, तो मैं more entrance में जाओंगा, यह more वाला ही option में prepare करूंगा, क्योंकि यहाँ पे जो दिख रहे हैं यह option, यह options आपको इसमें भी दिखाए देंगे लेकिन इसमें जाने के बाद आपको preview दिखाए देता है, तो यह एक interesting बात है, तो इसलिए आपको पहले इधर से ही उठाने, यह चारो options उपर दिख रहे हैं, आपको वही इधर से भी आप access कर सकते हैं, तो more entrance में जाहिए, और यहाँ पे आपको preview effect पे click रखना है, preview effect, इस प पोड़ा सा descend लग रहा है, descend ही देना है, एकदम घुमा फिरा की नहीं लाना है, जैसे spinner बहुत घूम घूम के लिए के आता है, तो मैं इसे float देता हूँ, एकदम descend, okay, जैसे मैंने यह दिया, और यहाँ पे अगर आप notice करोगे, तो यहाँ एक animation apply हो चुका है, और यह मैं close करत यहाँ पर यह automatic है, तो animation आजाएगा, देखी अभी, दिखाए दे रहा है, लेकिन क्या हो रहा है, कि skill course text पहले आपको नहीं दिख रहा था, बाहर से entry मा रहा है, लेकिन यह तो पहले से आपको दिखाए दे रहे हैं, तो यह क्या कर रहा हूँ है, इसे मैं select करता हूँ, इसे यह भी भाहर से in हो जाए एक के बाद एक, यहाँ पर मैं इस image को bounce देखे देखता हूँ, नहीं, यह थोड़ा सजारा यह लग रहा है, rise up भी ठीक है, spinner नहीं गूम रहा है, यह ज्यादा, zoom वाला देता हूँ, normal zoom, oh this one is good, okay, अब यहाँ पर आप FI किजिए, 1, 2, 3 animation, FI, 1, 2, 2, 3, interesting, right, interesting animation आ गया, और यह तुरंट slide चेंज हो गया, क्योंकि हमने timer लगया वाँ पर, तो यह animation कैसे आ रहा है, आपको समझ में आ रहा है, intranse, one by one, पहले इसको मैंने present किया, बाद में इसको बाद में इसको present किया, अब आपको लगता है कि आ इसको present करने के बाद इसको ए add animation, तो add animation में जाओ, और अब intranse में से नहीं दोगे, intranse में से एक पहला animation intranse में से रहेगा, अगर आपको उसे बाहर से अंदर लेना है, तो, right, तो पहला animation intranse करेगा, और दूसरा अगर उसे देना है, तो आप impasses में से दे सकते हैं, या फिर आप उसे बाहर निकालना चा और impasses मतलब वो जगह पे ही कुछ उसको impasses करेगा, more impasses में जाते हैं, देखते हैं क्या होता है, preview देखते हैं, यह जगह पे ही उसको घुमाएगा, यह नहीं, यह ऐसा बड़ा करेगा जगह पे, अगर आपको लगता है कि उस पे focus होना है तो बड़ा कर सकते हैं, उससे transparent करेग यह थोड़ा सा यह देखो, यह plus, यह ठीक interesting लग रहा है, मुझे light थोड़ा सा देख रहा है, यह dark करेगा, थोड़ा सा, यह ठीक है, dark करेगा, दिखे, दिखाए दे रहा है, तो यह normal animation लेकिन वो dark कर रहा है उसको, जो image उसको dark कर रहा है, यह background कर रहा है, यह desaturate कर रहा है, तो यह पर यह blink कर रहा है, तो मैं यह देना चाता हूँ, चलो ठीक है, या फिर teeter भी ठीक है, यह इसको हिलाएगा, right, okay, teeter दे दिया, fi, अब आप देख लिजे, पहला animation आ चुका है, skill course, दूसरा animation आ चुका है, उसका subtitle का और तीसरा देखे, ओहो, right, तो इस तरह से animation आप multiple भी दे सकते हैं, तो entrance animation के बाद emphasis देना ठीक है, अब आपको, suppose, इस slide पे animation देना है, तो slide पे आपको लगता है, कि यार मुझे entrance देना ही नहीं है, highway text को यहाँ पर पढ़ने के लिए रखने देना है, क्योंकि यह बहुत बढ़ा text है, इसमे entrance तो देखे, मतलब text आने के लिए पिर bored हो जाएगा आदमी, तो आपको करना क्या है, इस image के उपर थोड़ा सा आपको animation देना है, आपको लगता है, तो इस text को ऐसे रखो, image के उपर देना है, तो आप उसे impasses दे सकते है, इसको भी entrance नहीं देना है, मुझे impasses देना है, तो add animation, पहला animation आप add animation से भी दे सकते है यहां से भी दे सकते हैं, कोई issue नहीं, बाद दूसरा animation देना है, तो आपको add animation नहीं, Composor लेना है, तो यहां पर मैं इसे compress नहीं, basic zoom, sorry, entrance में ले रहा हूँ, मैं impasses देना चाहता हूँ, more impasses, more impasses में मैं darken लेना चाहता हूँ, darken में नहीं ठीक दिख रहा है, यह नहीं, कुछ result प्रॉपर नहीं आ रहा है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, transparency, transparent हो रहा है, नहीं line color भी नहीं, यह ठीक है, लेकिन यह बहुत ज्यादा grow हो रहा है, और इतना ज्यादा भी grow नीची अपने को, थोड़ा ही में छोटा रहे तो ता अलग बात है, मैं ऐसे grow कर लेता हूँ, color plus कर देता है, चलो ठीक इस बार, ओके या फिर यह वाला ठीक है, यह नहीं दिया था, यह कर देता है, अब आप देखो, F5 कर लो, automatic चलते रहेगा, मैं यह पर कुछ प्रेस नहीं करूँगा, क्योंकि automatic transition हमने set किया, तो timing भी automatic है, यह देखिए, तो यहां पर टेक्स रहेगा और इधर यह animation चलू रहेगा, तो आप ऐसे animation देना है, याद रखिए, आप motion path भी दीजिए, आप exit भी दीजिए, exit कभी दीजिए, आपको किसी चीज़ को बाहर हटा देना है, आपको लगता कि यार उसे हटा देना है, इन dots को, तो इसने select कीजिए सबको, shift button प्रेस करके आप ऐसे select कर सकते है, आपको इने slide से बाहर आटा देना है, animation की दौरान, तो यहाँ पर जाए और exit, more exit path में जाकर देख लिजिए, कैसे आप इसे हटा सकते है, या लग लग तरीके से यहाँ पर हट रही है, देखे, आपक देखे, float up, यह float up में दे रहा हो, और okay कर रहा हो, लेकिन यह float up नहीं चाहता हूं, मैं इस float up की जगह effect option में जाऊंगा, और float down, यह देखे, मतलब यहाँ पर effect भी मिलते हैं, यह याद रखे, effect, तो जो भी आपने apply किया, उसे float up करना है, तो उपर जाएगा, float down में करना चाह जाता हूं, तो यह जाएगा, अगर आप F5 प्रेस करते हो, इसे देखते हो, मैं directly उस slide पर लेके जाता हूं, आपको मैं down arrow प्रेस करके फटा पट जाता हूं, यह आपर time नहीं वेश करेंगे, यह देखे, यह गायब होगे dots, इस तरह से अगर आप देना चाहते हैं, तो animation मैंने आपको समझाया, यह crash course में बहुत सारी चीज़े मैंने आप बताने की कुछिश की, लेकिन powerpoint इतना ही नहीं है, powerpoint में बहुत सारे interactive presentations बनाया जा सकते है, इस नो type का action button का presentation बनाया जाता है, जो कि मैंने अल्रड़ी बनाया था, और मेरे course में यह सारी चीज़े explain की मैंन benefit क्या है, basically आपने यहां पे तो बहुत सारी चीज़े सीखे, लेकिन app का benefit without advertisement course है, आप जब चाहे तब वीडियो देख सकते है, repeated देख सकते है, इन app वीडियो download option है, download करके भी देख सकते है, course certificate मिलेगा और धेर सारी चीज़े आपको मिलने वाली है, तो interested है तो ज़रूर check out की app आपके mobile में रहना चाहिए भाईया, और यह desktop पे वीडियो देख सकते है, आप skill course.in website पे, जी हाँ, तो इतने सारे features आपको जो मिल रहे है, तो ज़रू check out कीज़े, यह app का तो promotion मैंने slide के दोरानी आपको बता दिया, यह slide मैं आपको practice के लिए भी दे रहा हूँ, ताकि आप इसके वपर practice के लिए, word, excel, powerpoint, access, सारी फाइल practice के लिए आपको मिलने वाली है, तो अभी next access की तरफ हम बढ़ने वाले हैं, तो Microsoft PowerPoint तो आपने चलो complete कर लिए, अब certificate के लिए next step क्या है, मतलब जो certificate आपको लेना है course completion का, जब आप form बरोगे, जैसे आप submit करोगे, आपको एक exam क पर जब आप tap करोगे, तो वहापे आपको register mobile number एंटर करना है, अब वो mobile number वहीं इंटर करना है, जो आपने application के उपर login किया, याद रखिए, वही mobile number से आप login कर सकते, तो आप उस mobile number से login कीजिए है, और login करते ही, आपके सामने सवाल आएंगे, सवाल के जवाब आपको देने ह जैसे इन सवालों के जवाब आप correct देते हो, तो फिर आपको मिलेगा याप इंटर करना पड़ेगा, नाम इंटर करते ही, एक्जाम चालो हो जाएग, एक्जाम देते ही, आपको certificate download के लिए option मिलेगा, जी हाँ, एक्जाम देते ही, आपको certificate download के लिए ओप्शन मिलेगा, और download certificate tab मिलेगा, वहाँ से आप अपना certificate download कर सब पर, इस certificate के उपर आपको photo खुद से लगाना होगा, बाकी सारी चीज़े तो आमने दी ISO certified, हमारा recognize वगरा सब कुछ रहेगा, लेकिन photo और signature आपको खुद से करना होगा, प्रिंट आउट निकाल के, ये soft copy आपको मिलने वाली, तो print out निकालो आप एक hard paper पे और उसके उपर आप signature कर लो अपना और photo लगा दो, so ये था certificate लेने का पूरा process, लेकिन अभी यहाँ पर process तो हमारे certificate का मैंने बताया, क्योंकि Microsoft Word, Excel, PowerPoint पे जादा सवाल उसमें include है, अब Microsoft Access भी आपको सीखना ज़रूरी है database management के लिए, तो चलिए उस उसे भी हम शुरू करते है Microsoft Access को, तो दोस्तो हमें सीखना है Microsoft Access के अंदर data entry कैसे करते हैं, तो उसके लिए Microsoft Access हमें शुरू करना पड़ेगा हमारी computer के उपर, तो आप शुरू कैसे करेंगे, यहाँ पर दिखाए दे रहा है, left bottom corner में आपको start button दिखाए दे रहा है, Windows 7 यूज क उपर प्रोग्राम में आ जाता है, right? तो Access पर क्लिक करते ही, आपके सामने इस तरह से Access open हो जाएगा, Microsoft Access स्टार्ट करते है, आपके सामने यह Welcome स्क्रीन आ जाती दोस्तों, जिसमें आपको दिखाए दे रहा है Home, New, Open, अगरा option, लेकिन हमें जाना कहां पर मैं आपको बता रह आपको पुछा जाएगा कि आपको अपने Access फाइल को क्या नाम देना चाहते हो, इसमें जो डिटाबेस आप बनाने हो लिए उसका क्या नाम आप रखना चाहते हो, और उसका एक्सेंशन रहेगा AccessDatabase.acdb, right? तो इसका नाम मैं रखना चाहता हो, Employed Details, आप जो भी रखना उसके लिए इस तरह का layout आ रहा है, अब पुराना वर्जन भी यूज़ कर रहे हो, तो भी उसमें layout थोड़ा सा अलगा आ जाता है, बट ब्लैंक डेटाबीस भी option आएगा, इस तरह सी लिखे आएगा, आपको की आप पाइल का नाम दो और create button क्लिक करो, मतलब खाले layout चेंज इस तरह को बोल सकते हैं, फिल्स टैब अक्टिवेट होगा, और फिल्स टैब में आपको यहां पे left में विउ मिलेगा, विउ में दो विउ हमें मिलते हैं, देटाशीट विउ एंड डिजाइन विउ जो टेबल अमने सिलेक्ट किया हुआ है, जो टेबल यहां पर create होके आ इसके दो विउ हमें यहां पर मिलते हैं, विउ में जाकर आप देखेंगे, डेटाशीट विउ और डिजाइन विउ जो पहला विउ एक्टिवेट है, वो डेटाशीट विउ है, अभी एक्टिवेट जो दिखाए रहा है, यह तो यहां पर जितनी भी टेबल आप जब आपको डेटा एंटरी करना है, तब हमें इस विउ की ज़रुत पड़ेगी, डेटाशीट विउ की, लेकिन सबसे पहले हमें टेबल को डिजाइन करना पड़ेगा, अब यह टेबल डिजाइन करना मतलब क्या, आपने यह पहली बार ही सुना होगा, बहुत सरे यह टेबल है, उसी का थॉमनील भी यह की ज़रु और मैं इस टेबल पे राइट लिक करूंगा, और राइट लिक करने के बात भी मुझे चाह की जाएन लिए ने सकता हूँ, और मैं वीव में जाकर ऐाँ से बी डजाइन लिए सकता हूँ, टेicki और जाहं संसे बिजाइन सा मैं आप एड करो learn more employ details, right, यहाँ पर मैंने नाम दे दिया और मैं भी इसे ok करना चाहता हूँ, इतना बड़ा नाम दे दिया मैंने फिलाल, आप छोटा भी नाम दे सकते, learn more employ details, यहाँ पर मैंने आड कर दिया, learn more employees करके आड कर दिया तो भी चलेगा, तो यहाँ पर यह टेबल आपको उपर दिखाए दे रहा है, जैसे आपने इस टेबल को design view में ले लिया, वैसे नाम पूछा गया, नाम दे दिया आपने उसको, क्योंकि default name table 1 आ रहा था, तो आप उसे customize कर सकते हैं, वो पूछ रहा है कि क्या नाम से save करना चाहता है, आप table 1 रखेंगे तो भी उसे को इंटर करना है, मतलब जो डेटा में इंटर करना है, उसके column के heading को हम field name बोलेंगे, याद रखेंगे, field name मतलब column heading, right, simple है, जैसे कि मुझे इंटर करना है employee details, तो employee का number मेरे लिए field name हो गया, employee का नाम field name हो गया, employee की date of birth, employee की salary, ये सारे मेरे लिए field name हो गया, तो यहाँ पर मैं करूँगा, left side में कहाँ पर एड करना है, देखिए, मैं एल एड करके दिकार हो, field name यहाँ पर एड करूँगा, ओ data type कहाँ पर एड करना है, right side में, अब ये field name के लिए data type क्यों एड करना है, ये मैं समझाने वाला हो, detail में, पहले देखिए, इसे समझ लीजे, तभी तो आप आप access में data entry कर पाएंगे, याद रखिए, इन चीजों को समझना बहुत ज़री है, तो दोस्तों सबसे पहले अभी मैं field name ID के जगए, यहाँ पर employee ID करूँगा, लेकिन employee ID लिखते समय मैं बिल्कुल space नहीं दूँगा, याद रखिए, access के अंदर, heading में space नहीं चलता है, यान आपको data type दिखाए दे रहा है, data type में मैं क्लिक करता हूँ, drop down यहाँ मिल रहा है, कि employee ID के लिए आप कौन सा data type देना चाहते है, यह access पूछ रहा है, short text देना चाहते है, long text देना चाहते है, number देना चाहते है, large number, date or time, यह बहुत सारे data type आप आरे है, लेकिन अब इसके लिए automatic number वहाँ पर आते जाएंगे, अब यह पहला data type ठीक है, मैंने select किया employee ID के लिए properly, और मैंने tap बढ़ प्रेस करके next row में यहाँ पर जब किया, tap बढ़ प्रेस करके next row में आप पा जाओ, यहाँ पर मैंने लिखा employee name, employee name ऐसा नहीं लिखना है, sorry, employee name, employee underscore name, और मैं tap बढ़ प्रे data type लेना चाहते हैं, तो इसके लिए आप क्या ले सकते हैं, इसमें क्या type होने वाला है, इसमें number नहीं type होने वाला है, अब कोसि इसमें text type होगा, long text मतलब पैरयक आप तो नहीं type करना है, छोटा सा नाम रहेगा, तो short text आप इसके लिए ले सकते हैं, तो दिखिए, आपकी column एक्षम की हीडिंग है उसके एकजरिंग आपको उसमें डेटाडाइप लेना पड़ेगा, मतलब आपके कॉलम में कौन सा डेटा उंत्र करने वाले हो उसका डेटाटाइप आपको यहाँ पर देनी अपड़ेगा एक्सेश को बताना पड़ेगा उसका इंपलाइण ने में ट या फिर आप टीवी के शोरूम में जाते हो जैसे मतलब जहां पर आपको इलेक्ट्रोनिक्स मिल रहा है तो वहां पर बोलते हो कि 10 kg फ्रीज दे दो ऐसा होता है क्या नहीं है या फिर एक किलो टीवी दे दो तो आप वहां पर बोलोगे कॉंटिटी में मतलब एक टीवी दो ट कि अपर टीवी देटाइड के लिए उस डेटा के लिए पर चीजों के लिए यूनिट डिफाइन किया गया है तो वैसी हमारे कॉलम के अंदर कौन सा डेटा हमें रखना है उसको हमें पहले ही एक्स को बताना होगा कि इस कॉलम के लिए शॉर्ट टेक्स्ट डेटाइप यह होगा तो एक्सस डी निए करेगा कि हाँ यह पे टेक्स टाइप यह रहर नहीं लेना है रेट बेसिकली अगर मैंने आपर दिया इंपल एडी में तो वहां पर टेक्ष नहीं टाइप होगा ऐसा यह अफिशन कर लेका मतलब आपने उसे असे इन कर लिए पहले डेटाइप म तो क्या होगा उसमें बहुत जरूरी होता है अब आप को पता है तो किसके लिए क्या होते है तो पेसिकले डिक्सले करना वहीं तो मैं आपको बता है कि फिल्ड निम होता क्या है ओड़ डेता था हम अभी टेबल को चुछ स की चुछ को भाइस तेस समय अपे एंटार ए सॉन सीट में एक एक इस बाद एक और प्लप पाते हैं ? यह description होता है, अगर इस data type के वारे में आपको कुछ और additional information दीनी तो आप इस description में लिख सकते हैं, but it is not required, right? हर एक column के लिए हम description नहीं लिखते बढ़ेंगे, तो यहाँ पर मैंने city लिया है, okay, city के बाद मैं ले रहा हूँ designation, तो employee का designation क्या है, वो मुझे आप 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 होना है, designation मैंने याप आप आद करते है, short THERE एक है उसके भाद Short text में नहीं रहँगा, अब बोलो कि Short text में नहीं रहरा है, अब बोलो कि Short text में रहेगा, आपको बताता हो, यहाँ पर आपको नीचे लेकर आना है और look up wizard पर जाना है, देखिए नीचे स्क्रोल करना है, मतलब नीचे आना है, और look up wizard एक option आपको मिल जाता है, look up wizard, इसके उपर mouse रखे, मैं click करो, जैसे मैं click करोंगा, एक pop up मेरे सामने आएगा, इस pop up को मैं zoom करके बत I will type in the values that I want, यह second लेकी क्योंकि हमें जो वैल्यू ची हमारे कॉलम के अंदर वह हम रॉप डॉप डाउन लीच के लिए तायार करेंगे, टाइप करेंगे, तो इसके बाद मैं आपे नेक्ट बटन पर क्लिक करोंगा, आपको दिखाए देरा है, नेक्ट बटन पर क्लिक करने यह जितने भी डेजिगनेशन से वह आप यहां पर एक के बाद एक अएड करते जाएगा, और उसके बाद आपको करना क्या है, नेक्ट बटन पर क्लिक करना है, यह जो मैंने लिच तायर की आप जितनी ची बड़ी लिच तायर कर सकते हैं, यह दूसरे टेबल से भी ली जा लाल, I will type values that I want, okay, यह मैंने टाप की और मैं next button पर क्लिक कर रहा हूँ, उसके बाद यह दिखा है, what label would you like for यो, look-up field? आपके look-up field के लिच लेप लेख लेपल का लेज डेएगा लेजग नावर का लेज़ेजेंशन हीर लेजग कर दो डेजगनेशन हीर लेजग कर दोग अव क्था जी एर्फ में पर डिपार्मेंट के लिए कोई सा डेडा टाइप रहेंगा गेन मैं इसके लिए वही लूँगा दोस्तौ। Look up wizard, लिखाए है, बीटको निए जोडो कि उडेटा से,को निख अपर लिश चल गया,案 म vizar JEFF लेकें लेकें, ब्रेंट रेन्यों निख में коareगें तो इस तरह से आपको drop down lease बनानी है चली यह आपको पता चल गया है उसके बाद यहाप employee की salary अगर आपको add करनी तो salary यहाप पर क्या रहेगी दिखाए देरे salary में आपको drop down lease में फिर से जाना है और देखना है क्या क्या है salary के लिए हम currency add कर सकते है right अब DOB date of birth employee का add करना है DOB में लिखा है तो उसके लिए आपको क्या मिलता है drop down lease में देखिए date and time यह वाले लीजिए date and time okay extended में वापे date and time extend भी कर सकते है अलग लग format में फिलाल यह DOB लीजिए date and time और उसके बाद employee का जेंडर आप लेना चाहते है और next button पर click करो और gender में यहां पर type करना होगा male female और transgender right ओ ओ इस तरह से और transgender भी add कर दीजिए transgender right okay और कोई gender है तो भी add कर दीजिए right next button पर click कीजिए और तो नहीं है फिलाल finish button पर click कीजिए तो आपको यह भी समझ में है इसके बाद employee का आधर करना है और फोटो भी उसका लिंक करना है मतलब आधर करना है तो आधर करने के लिए यहां पे तीन चीजिए आपको मिलते एक oily object मिलता है एक hyperlink मिलता है एक attachment मिलता है आप किस तरह से एड़ करना चाहते है वह आपके उपर है फिलाल मैं आपको दिखा पैन कड के लिए आपको क्या करना है मैं यहां पे अटेच्मेंट लेता हूं मतलब अटेच्मेंट हरे के लिए इसके लिए इसके लिए इसके लिए इसके लिए इसके लिए इसके लिए लेता हूं तो आप इस तरह से इसके लिए ले सकते तीनों भी चीजे चलती है लेकिन ऐगेरा के लिए एटेश्मेंट और यह लगते हैं है प्रया रखते है पनकाड के लिए तो यह चीजे मैं आइड कर दिया है जो हमारे अइड कर दिया तो एकसेस में डिटा एंटरी कर लिए पको टेबल डिजाइन करना पहुत इंपोर्टन चीज यह आ ना चाहिए ते लेका टेबल के आपят हैं के लिए बन जेसे आप डिटाशीट करोगी वो पूचेगा हैRemu सेп काल राठ लडए टा येς हमें सेव करना होगा जावा में डेटाशीट में वापिस आना है तो तो सेव बटन पे जैसे में क्लिक करूँगा एंप्लॉई आइडी, एंप्लॉई नेम, सीटी, डेजिगनेशन आपको सारी चीजे दिखाए देरे कॉलम के साइज आप ऐसे बड़ा भी सकते है तो यहाँ पे आपको दिखाए देरे जैसे में इंप्लॉई का नाम लिखूँगा इंप्लॉई नम्बर वन यहाँ पे लेप साइड में आज चुका है तो यहाँ पे लिख करोगे तो आपको नीचे मिल जाता है एक चोटा सा उप्शन राइट तो फिलाल में यहाँ से इने मैनेजर बना देना आजे को और डिपार्मेंट इनका सेल्स और इसके लिए भी यह दिखे एडिट लिस्ट आ चुका है इसमें भी एडिट लिस्ट आ अब ही जारा है कि इसकी सैलरी कितनी है अभी क्या होता है यह लाणी अब यौपीज आने के लिए यह लाडारी आ के लिए अप को करना क्या होता है महां पे दो आँ partly स्चों और आए यहाँ पे करंसी में क्या कर सकते हैं नंबर पॉर्मेंट ले सकते़ आ एहां से खरक्रफ रहा है तो वह आ पहाटा सकते हैं डॉलर में टो जरुरी वह प्रप्डव्ड करना उसे आता सकते हैं फिलाल सालरी करना में भूल हैं इनकी सालरी मैंने दे दिए यह पे 50 रुपए मैंनेजर को और डेट अप बड्ड में चाहता हैं दू लिए मैं यहापड प्लिक द्रॉप डाउन पर द्रॉप डाउन पर आपको दिखा दे रहा है पूरा पूरा केलेंडर आ चुका है क्योंकि आमने डेट अप बर्थ के लिए डेट अप लिया था तो इसका डेट आप ले सकते हैं जैसे आपने यह पर सब्सक्राइब कर लिया अब यह दो जार बीस का मतल आप बटन फोटो अब आब बटन पर लिए कि आधर क्ट करोंगा यह पर पूछ रहे कि बड़को तो क्या होता है कि आधर यह दो कौपि तो क्या होता है कि आधर कड कितके दो अब फोपी तो आप एक लिंक पे दो-दो अटेशमेंट अड़ कर सकते हैं यह बनी फिट होता है क्योंकि आदरकार का फ्रण्ट और बैक उसने अलग-अलग दिया एक साथ नहीं रिया है तो आप दो-दो एक साथ लिंक यहां पर कर सकते हैं चीजों को रहे दो-दो फाइल को यहां पर लिंक कर इसमें से कोई भी दो इमेज में यहां पर एड कर रहा हूं, यह आदार काड के लिए अड कर दिया है, आप एसे मुल्टीपल इमेज भी आड कर सकते हैं, तो एक्सेस में आप लाज़ डेटा रख सकते हैं, यहां पर लिंकिंग बहुत अची तरह से होती है, और लाज़ अटेच्मन भी अपर दिखाया देगी और यहां पर ऑपल उपशन फंन ऑपिछन दिया है, और यहां से अटेच्मन केॉप से बागिंग कर सकते हुए साहुते हैं, तयक्तल से एक्सेस देटाबैस को सब्सक्तला हैं communist, आपको यहां से भी हई सबसें कर सकते हैं, तो इसे के हाईपर continually कर देना भी कुछ भी। reuse नहीं, अब मि पहले हो आप इंसे उद्टावन कना नहीं आरे तक कुछ भी तो राइड करना है, और यह मान पर पर लिंग करेंग CH आपकी यहां पर आप्ण धाल देगे कवह एंच आपके सुह तो थाइड करों पर इंग है वह hyperlink इस तरह से आता है मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यह screenshot यह पर open हो जाएगा अगर मैं yes करूँगा तो मैं फिलाल नहीं कर रहा हूँ इस तरह से आता है ऐगा एलाग मैं फिला उस टायम पहले नियुकर पारियंग चीम, अधिग फिलाल पहले ईंपलॉई के लिए ईडिक करना है यहां पर लास्ट फोटो पुटो के लिए भी यहां पर राइट करना है और आपको निचे option मिल जाता है इंसर्ट ऑपजेक्ट इं और आपको यह पर कोई भी फोटो लेन और आपका कोई पड़ा है तो मेरा ही फोटो यहां लेता हूँ कोई भी फोटो का दी पी आपको तो यहां पर कोई भी एक फोटो ले लो जैसे मैंने चार्स बैबेच का फोटो यहां पर ले लिया है चार्स बैबेच आपको पता रहेंगे फाउंडर आप कम्पीटर की बारे में अगर आपको जान का रही थी बेजिक टे अडवांस तो मैंने इसके पहले एक वीडियो बना को देखना है आपको निक्स्ट इंपलए का नाम जैसे मैं इन पर लिखा सचेन काले राइट सचीन काले सचेन शर्मा जो भी नाम है लिख दो ए टैप कर देख तो यहां पर बेज़े कि अब है और यहां पे बेनिफिट यहां पर एक्सेश के अंदर आप लाज डिटा रख यहाँ दिजाइन वियू में जाई है, सब्सक्राइब और है रिउनल की मिन एक्सिते इक्सेश रखी तो उसको प्राइमरी की एक्सेश करने का कुई मतलब नहीं बनता है तो मैं चाहता हूँ कि mobile number के लिए primary की आड करूँ लेकिन mobile number column में आड नहीं किया है तो मुझे यहाँ पे column add करना है राइट एक्सेस के अंदर अभी मुझे कोई column add करना है वहाँ पे तो इसके लिए मैं यहाँ पे fields में क्या करूँगा department की उपर मैं designation की उपर जआद रखेऊ किया याद रखेए, ते टेबल में में ऐति aquí और दो जो पाऊना रगए और वही याद रखेंगों. दो बनेशने के रखेंगें लेकिन ऴश रखेंगें लेकिन इस दो खषुन के रहों प्राइमरी की होती किसके लिए हमें पहले बता दो अगर आपने कोई डबल नंबर टाइप किया है उस लिश में तो प्राइमरी की उसे एक्सेप नहीं करेगा उस डेटा को तो mobile number को मैं select कर रहा हूं और primary की assign कर रहा हूं ये देखिए mobile number को मैंने के assign कर दिया है primary की तो mobile number duplicate नहीं टाइप हो सकती यहाँ पे select करना है mobile number की जैसे मैं इसे assign करूगा employee ID की primary की हट जाएगी पूरे table में एक ही primary की apply हो सकती है और वो जो भी column के लिए आप रखना चाहते कि unique record आजाए उसमे unique record एड करने के लिए primary के assign करना ज़रूरी है अब यह column एड करने के बाद मैं view में जाकर data sheet में जाना चाहूँगा लेकिन यहाँ पर एक twist है याद रखना है वो मैं बता रहा हूँ data entry के दोरान यह आपको भी face करना पड़ सकते हैं जैसे मैं अभी data sheet में क्लिक करूंगो तो यहाँ पे एक error आने वाला है मैं save button पे click कर तो save करने के लिए पूछे जाएगा क्या करो employee ID के लिए primary की थोड़ी देर के लिए वापीस apply करो यह एक error आता है practically यह बहुत सरे लोग problem में फ़र जाते कि वह data entry करते समय हम नया column add कर लेकिन उसमें primary की apply करने के बाद यह problem हो रहा है को प्रोल्म है यह दून को इसेher मालम कर डोल्म को इसेher को स्यप्ड कर सकते हैं कि डाप रहना है वाप रख सक्ते हैं कर सब्स्राइब कर दिखना केAST hit car यहां पर मैंने मॉबाल नंबर एड कर दिया अब यह करने के बाद इसको भी मॉबाल नंबर एड कर दीजिए और दो रेकॉर्ड आड कि और उसमा मॉबाल नंबर नहीं कि ब्लैंक रखा तो वहां पर एरर थो करेगा अब ये करने के बाद आप आराम से design view में जा सकते हैं design view में mobile number को select करके primary की apply कीजी है और data sheet view में दुबारा की yes कीजी अभी error नहीं आया क्यों नहीं आया क्योंकि अभी हमारे पास mobile number में data है तो ये चोट इसी चीज़े है जो data entry करते समय आपको access में याद रखनी है यहां पर primary की होती क्या और कैसा apply की जा सकती है अगर मैं उपर का number नीचे type करूँ जैसे उपर number दिया गया है वो मैं नीचे type कर रहा हूँ और मैं enter करता हूँ तो यहां पर जैसी मैं आगे जाओंगा next row के लिए दिख्या मैं next row के लिए आओंगा तो वैसी यह एक error आएगा right क्योंकि यह error इसलिए आ रहा है क्योंकि महां पर क्या रहे duplicate data यहां पर दिख्यान से देखिए क्या रहे duplicate data लिख्या रहा है इतना बड़ा इर पढ़ना नहीं है बस duplicate data पड़ो और काम कटम करो इसको और इसको इसमें डेटा इंटर होता है आप देख सकते हैं मैंने सारे कॉलम यह पैड़ कर देंप्लॉई नीम मोबाइल नंबर सीटी डेजिगनेशन डिपार्मेंट सालरी और और तो एक्सेस में कंपनीज में आउटलुक यूज़ता है मेलिंग के लिए दोस्तों जियां मेल किस तरह से जैसे अगर जीमेल आपना यहां पर लॉग इन करके रखने के बाद वह इमेल के इमेल्स आप ओपलाइन एक्सेस कर सकते हैं इंटरनेट बंद है तो भी हां मतलब अब तक जितने इ अब हम इसकने वाले Microsoft Outlook का इंटरफेस कैसा रहता है और साथ में Outlook से हम इमेल कैसे बेज सकते हैं कैसे बेजते हैं क्या क्या चीज़े वहां पर आपको एडिशनल मिलती है वो सारी चीज़ें डीटेल में जाने हुए तो चलिए Outlook पट अपर स्टार्ट कर देता हो जो कि अ इंटरफेस समझ लो सबसे पहले यह टाइटल बार आ रहा है उपर आपको दिखाए दे रहा है यह किसका Inbox कुनसा Email Account Login है आपका उसके बाद यहां पर आपको दिखाए दे रहा है File Home यह जो दिखाए रहा है यह Quick Access Tool बारे Undo Redo Allow options रहते हैं वह यहां पर है इसके बाद ये फाइल, होम, सेंट, रिस्यू, अलग-अलग मेनू जो टैब दिखाए दे रहे है, होम, सेंट, रिस्यू, फोल्डर, व्यू ये टैब है, और ये टैब का नीचे जो आ रहा है, इसे रिबन कहते है, आपको बिसिकली पता ही होगा, अगर आपने मेरे बाकी पा इसे जो आपको नीचे कीजिए बस ये वाल अची है, यहांप ऐसा रख सकते हैं, यह एक छोटा सा अ एरो दिखा दे रहे है, उस पे खरिंगी इसे आरो, वह एक्स्प्छोर होता है, और अप्शन और मिनिमाइज भी होता है, यह फिर इस वाले पॉइट को मिनिमाईज ए यह folder pane है, जो आपका folder दिखाते हैं, तो वो minimize आप कर सकते हैं, यहाँ पे folder pane जब आप minimize देखें, यह maximize रहेगा, तो इस तरह से यह options नीचे चले जाते हैं, यह email वाले पे click है हमारा, Gmail है, यहाँ पे calendar है, नीचे bottom में मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ फोकस करके देख यहाँ पे पीन किया है, यहाँ पे पीन किया तो वो यह से दिखाए देगा, तो यह देखें, बॉटम में अभी आप देख सकते हैं, पहले email का icon है, second icon जो calendar का है, third icon जो दिखाए दे रहा है, आपको contact का है, इस तरह से आपको icon वहाँ पे दिखाए दे रहा है, checklist and all, और वह आपको यहाँ पे calendar पे क्लिक करेंगे, तो calendar ओपन हो जाएगा, देखें, right, तो आपको अभी अलग screen यहाँ पे देखने मिल रहा है, जब email पे अपने क्लिक किया था, तो आपका inbox यहाँ पे दिखाए दे रहा था, अब अपने calendar पे क्लिक किया है, तो calendars, आपके appointment वगरा जो तो यह सारी चीज़े आपको यहाँ पे साइड पैनल में, फोल्डर पैनल में मिल जाती है, अगर आप इसे चाहते क्लिक करो और यहाँ पे पिन करो पिन हो जाएगा, यह contacts आपको यहाँ पे contact आभी कोई आड नहीं किया है, तो इस outlook में कुछ चीज आड नहीं है फिलाल, त यहाँ से देखिया, अभी आपे new appointment, new meeting, यह सारी चीज़े इंटरफेस इसले में पहले बता रहाँ आपको, इंटरफेस समझ लीजे इस पार्ट में, उसके बाद आप जीमेल पे क्लिक करो हो, तो जीमेल के यहाँ पे options आपको दिखाए देए है, ऐसे याद रखने है, क्लि यहाँ पे उपर मेनू, home tab के अंदर के options आपको दिखाए दे रहे है, तो यह tab में, जो notice, मतलब changes हो रहा है, वो notice आपको करना है, फिलाला में new email कैसे सहिन करने है, वो देखना है, तो मैंने जीमेल पे क्लिक रखा है, और यहाँ पे new email, सबसे पहला option मिल रहा है, new email, यहाँ क्लिक कीजी email के लिए, या new items में जाहिए, और यहाँ पे email message, new item में email message पे क्लिक करना है, आपको, that's it, यहाँ पे क्लिक करो, या फिर new email पे डिरेक लिए आप क्लिक करो, तो बीचे लेगा, दोनों एक ही है, तो यह क्लिक करते हैं, आपके सामने एक dial-up box आ रहा है, और इसमे सारे options आपको मिल रहे है, तो सबसे पहले simple mail कैसे बेजना है, वो हम जान लेंगे, बाकी के सारे options तो step by step आगे हम सीखेंगे, क्योंकि email message पहले, सेंग करना हम इसमें जानते है, simple mail कैसे सेंग करना रहता है, तो यह जो dial-up box आ रहा है, इसे आप चाहिए, तो पूरा screen पे आप email आपको भीजना है, तो यहाँ पर मैं email ID टाइप कर लेता हूँ, कोई भी email ID यहाँ एक example के लिए हम लिख देते हैं, तो उसको मुझे suppose email भीजना है, तो मैंने email ID लिख दिया, उसके बाद CC में carbon copy होता है, वो हम आगे सिखेंगे, BCC भी air करना सिखेंगे, पहले to देखे और subject type कीजिए, subject में मुझे hello, एक email कैसे properly लिखा जाता है, या फिर मैं payment receipt suppose, payment receipt हम किसी को बेज रहे, या payment alerts बेज रहे, तो आप यहाँ पे payment alerts लिख देते है, कुछ भी email हम लेते, payment alerts यह subject लिया, and dear sir or madam, we don't know whom we are sending, तो इसलिए मैंने यह लिख दिया, sir or madam, and now यहाँ पे मैंने लि दिया, your amount, so and so, your amount is pending, जो भी amount हो लिख सकते है, और यहाँ पे, thank you very much, the footer अगेरा भी आड़ कर सकते हम, images भी आड़ कर सकते है, table भी आड़ कर सकते है, बहुत सारी चीज़े होती है, सारी चीज़े हम डीटेल में सीखने वाले है, learn more pro, फिलाल तो इतना ही आड़ कर देते है bro, right, अब इसमें basic mail सीख रहे है, तो इसमें बस formatting हम सीखते है, इसमें formatting कैसे करना है, suppose आपको लगता है कि यह पे कोई चीज़ इंपोर्टन है, तो you can make it bold, like this, यह पे italic, यह अपे underline, यह सारी चीज़े आपे email में कर सकते है, यह पे font भी आप बदल सकते है, आपको लगता ह सकते है, space जादा हो गए यह पे, तो यह जो backspace कर दिया है, इंटर करता हूं में, अन्डू करके, तो आपको दिखाए दे रहे है, जो भी message आपको प्रॉपर्ली हाइलाट करना है, वो चीज़ आप यहाँ पे format अलग सा कर सकते है, अमांट वर्ड को अलग सा कर सकते है, यह सेंटर लेट राइट कर सकते है, उसको बुलेट दे सकते है, यह basic formatting आपको यहाँ पे मिल जाती है, नहीं चे तो clear format भी option दिया गया है, यहाँ पे सारी formatting वैसी ही, जैसे आप word excel powerpoint में यूज करते है, copy page, cut page भी आपको मिल रहा है, तो email में यह options यहाँ आपको मिल जाता है, ब बाद दुबार में दिखाऊंगो कि यहाँ पे list कैसे आती है, वहाँ से भी आप email आड कर सकते है, आपको बार बार यहाँ पे email आड करने की ज़ुरत नहीं, address book से direct email हम ले सकते है, उसका name भी यहाँ पे check names भी कर सकते है, उसको, okay, so these are the things that you can do with the email, और उसके बाद आपको finally send button पे click करना है, हम attach file अगर options आगे देखेंगे, यहाँ पे send button पे click करना है, directly send हो जाएगा, एचलो attach भी बता दी तो आभी इसमे, attach file simple है, आपके पास जो recent use file से वो यहाँ पे दिखाए देगी, इससे मुझे यह logo attach करना है, कुछ भी, या फिर मुझे browse करना है, computer में जाकर कुछ आपको दिखाए देगा, नहीं चाहिए, तो इसमें से कोई भी एक important thumbnail या image मुझे attach करकी भीजनी है, तो भी मैं attach करूंगा, वो specially attached आपको दिखाए देगा, नहीं चाहिए, तो इसमें attachment में option आपको दिखाए देगा, remove attachment, इस file को save as भी कर सकते है, print भी कर सकते है, नहीं चाहि पर दिया गया है, okay, तो यह है आगे attach items and signature है, जो आगे के part में हम देखेंगे, फिलाल के लिए mail send होता है कि नहीं, send कर दिया है, यह mail, outlook के जरी यह send हो रहा है, और आपको outbox में जाकर देखना चाहिए, outbox में यहा पर यह email आपको दिखाए दे रहा है, send हो चुका है, अगर आप यह email पर जाकर यह देखिया, outbox में चला गया, अभी outbox में था, pending पे, अभी हो send हो चुका है, तो जैसी हो send हो गया है, वैसे आपको, मतलब सामने वाले को, उसकी email में जाकर हो देखेगा, तो उसको directly दिखाए देगा, हो send हो चुका है, that's it, तो यह मुझे बताना था कि हमें mail कैसे send करना रहता है, क्या-क्या steps outlook में follow करने रहते है, mail send करने के लिए, बहुत simple process है, और इसमें बहुत सरे options, और भी हमें देखने है, email send से related, अब हम सीखने वाले हैं, कि Microsoft Outlook में, जब हम email किसी को send करते है, email कैसे send करना है, basically, मैंने आपको बता है, तो email जब send करते हैं, तो हमें signature कैसे add करने रहते हैं, और कुछ चीज़े और भी हम इसमें जानने वाले है, तो चलिए, outlook पटा पर start कर देता है, जो कि अलड़ी started है, यहाँ पर outlook में आच चुका हूँ, email send करने के लिए, आपको जाना होता है, new email में, जो कि यहाँ पर आपको, मैंने focus करके पहले ह आपको बता है, जैसे आप क्लिक करोगे, new email का यहाँ आपको बनाया होगा, तो आगे चलकर हम वह भी देखेंगी, कि contact, business card वगरा, कैसे add करना है, वो सारी चीज़े हम देखने वाले, वो ड्रेक लिए यहाँ पर आप calendar भी add कर सकते हैं, look at there, अगर आप यहाँ पर calendar पे क्लि करते हैं, तो calendar का particular यहाँ पर दिखाए दे रहा है आपको, calendar है today और tomorrow और next 7 days है यहाँ पर particular आप calendar यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है, सब उसका ब्री, busy, या 10.82, working elsewhere, यह सारी चीज़े आप यहाँ पर शो कर सकते हैं, okay, show time within my working hours, तो उतना working hours का timing वापे calendar का show होगा, और वो particular चीज़ आप add कर सकते हैं, तो यहाँ पर okay करना है आपको, उसके बाद यहाँ पर yes करना है, और यहाँ पर चीज़े आजाएगी आपने जो set की रहेगी, अभी फिलाल मैंने कुछ set नहीं किया है, इसमें बस working time की सबसे कुछ चीज़े दिखाए देगी, इसमें मैंने क कोई appointment कोई event set नहीं किया, अगर मैं appointment और event इसमें set कर चुका होता calendar के अंदर तो वो भी चीज़े यहाँ पर आ जाती और यहाँ पर दिखाए देती आपको, फिलाले calendar यहाँ पर आड हो चुका है, तो आप ऐसे calendar भी आपर आड कर सकते हैं, जो कि मुझे बताना था दिखाया यहाँ पर आड हो चुका है, लेकिन जब हम calendar में कुछ events वगरा सेट करते हैं, तो वो भी आपको दिखाए देगा कि हमारे कौन से टाइम पर क्या event है, और आप सेंड करना चाहते हैं, किसी को तो वो सेंड कर सकते हैं, जैसे आपके boss के पूरे के पूरे events आपने मैनेज किये आज के, तो आज के ही में events उनको mail करने आपको, जो भी events, meetings, whatever, तो आप वो कर सकते हैं, यहाँ से जाकर, attach item में जाकर, calendar को आपको attach करना है, और attach कर दो, that's it, calendar के उस दिन के, यहाँ पर पूरे week के, यहाँ पर option भी आता है, आपको calendar आ रहा है, फिर उसके बार, today, tomorrow, next 7 days के, क् appointment है, क्या, सारी चीज़े यहाँ पर दिखाए देगी, आपको सो पुरान ही नहीं आएगा, बिलकुल भी, उसका जरुद भी नहीं रहेगा, specific date का चाहिए, इस date से लेकर, इस date का तो वो भी आप ले सकते है, तो होता क्या है, जब आप calendar में appointment सेट करेंगी, वो सारी चीज़ चीज़े आप लेक्स यहाँ आपकी उट्लुक की मिल जाएगी, जैसे calendar ता outlook का item है, calendar भी है, और यहाँ पर बाकी contacts वगेरा भी चीज़े, वो आप यहाँ से directly attach कर सकते है, मतलब हो आप लोक के सारे contacts आपको भेज देना है, आपकी senior को या किसको भी, तो आप यहाँ से और contact में list भी आ सकता है अगर आपके contact प्रेया तो आप सेंड कर सकते हैं जिसे mobile में किसी को contact सेंड करने के लिए आता है वैसे ही यहाँ पर available है दोस्तों तो as a attachment यह send होगा या as a text send करना है तो as a text यहाँ पर option भी रहता है कि as a attachment send करना है या text करके send करना है तो यह check कर सकते हैं लेकिन यह चीज़े create नहीं ही मेरे पास इसलिए अभी नहीं हो रही send क्योंकि हम context create करना आगे सिखने वाले तब context यहाँ पर आएंगे और context भी send कर पाएं फिच यह नाम दीजे है क्लग की जिए का का signature का नाम दीजे हूं क्या signature आपको देना है लेक आपको जो भी है suppose मिरा hiçbir όरो पिस सिंगिचर बॉस सिंगिचर है जो भी है manager का signature आप एक signature, अलग-अलग signature साइड करने तो आपको अलग-अलग signature साइड कर सकते हैं, यहाँ पर, तो मैं पहले manager का signature eard कर रहा हूँ, तो यहाँ पर manager selected है है और यहाँ पर मुझे signature पूरे अड करने है उसके लिए, यह देखिए, शेक्टेड़ है यहां पर लोगों इन कोपषने को आपको दिखाए रहा है कई अभ ह床 बेला है यह यह दिखाया रहा है यहांड़ Нwir चादा मेंका लोगों यहां देखाए रहा है जानीुन को छूट और को आइखाए दे रहा है, इसक्त इत्लिक है और आप देखीए बड़ा लोंगा तो आप फिर वह बहुत बड़ी signature में आ जाएगा तो यह लिया मैंने फिर इसके इसे थोड़ा सा नीचे रखना है और फिर चाहिए तो उसके उपर कुछ लिखना है या नीचे लिखना है तो नीचे आप लिख सकते हैं यहां पर और यहां पर manager या जो भी है designation वगएरा यहां पर contact detail वगएरा यहां पर contact detail वगएरा यह can add it like this 0022 एक्जमपल के लिए contact number कोई भी आड़ कर देता हूं तो यह चीज़ें यहां पर आड़ कर सकते हैं और यहां पर okay करना है देखिए signature के लिए मैंने क्या क्या किया यह signature नीचे तो delete and new करना है save करना है save कर सकते हैं आप यह signature को save करके रख दो और फिर finally okay करना है signature का नाम बदलना है manager की जगए इसका कुछ और नाम रखना है तो okay कर लो और save कर लो save करने के बाद अभी आपके email में signature चीज़े तो नीचे body में क्लिक कर रही है जो message body है देखिए यहां पर two में email id डालोगी जिसको send करना है जैसे मैंने email id डाला ता वो email id यहां पर देखिए मेर उसको तो signature मैंने लिख दिया वाकी subject में और यहां पर signature में क्लिक करो और यहां पर manager नाम दिखाए दे रहा है इस पर click कर देना है manager पर जैसे क्लिक करोगे और signature आप एड करेगे उपर जो mail लिखना है लिखो नीचे और इंटर करके आपको signature लखना है तो रख सकते हैं और यह mail सेंड करोगे तो उससे send हो जाएगा अगर आप इसके email id इंबॉक्स में जाके चेक करोगे तो आपको email दिखाए देगा और मुझे आपको कि यह कैसे मतलब यहां पर दिया गया है कि हाइप इंपोर्टंस सबसे जादा है इंपोर्टंस मार्क करके आप बेजो लो इंपोर्टंस है इसको बात में second category का email है तो इसे लो इंपोर्टंस ऐसे status या टाइक आप आप कर सकते हैं यहां पर फ्लाइग मैसेज भी कर सकते हैं it will be a flag for you with the following important information follow up है ना तो आपको एक information follow up के लिए एक flag होते रहेगा यह जैसे यह सेंड होगा फिलाल हम सेंड करते हैं उसे हमने फ्लाइग किया है यहां पर आपको दिखाए दे रहा है important भी mark हम ने किया तो जो चीज़े हम करते हैं यहां पर सेंड हो चुका है वो राइट Outlook में appointment कैसे set करते हैं यह जानने की तो appointment set करने के लिए हमें यहां पर new items में click करना है और appointment option लेना यहां पर आप देख सकते appointment option second वाला दिखाए दे रहा है इसकी उपर मैं click करूंगा चलिए देखते हैं इसकी उपर मैं click करता हूं so subject में appointment का subject क्या है आपका कोई meeting है कोई कोई meeting with whatever तो आप यहां पर लिख दो meeting with whatever appointment with doctor याप में meeting with आपका कोई board meeting है कोई company employee के साथ meeting meeting with employee लिख सकते है आप यहां पर meeting with employee right और यहां पर location कहां पर है कौन से branch में है यहां पर कोई conference room में वो सारी चीज़ आप यहां पर लिख सकते है फिलाल यह meeting मेरे पुने ब्रैंच में तो पुने ब्रैंच में लिख देता हूं उसके बाद start time और end time अपको लिखना है ज़रा ध्यान दीजिए यहां पर क्या लिखना है start time और end time तो start time के लिए यहां पर आप देख सकते है फिलाल के लिए automatic आ चुका है next time में पतलब अभी यह तारीक automatic इसलिए आ चुकी क्योंकि अगर आपको एक गंटे का करना है तो आप यहां से सेट कर सकते है नीचे वाला टाइमिंग बदल सकते है start timing और end timing तो वह रहेगा और all day event पे चेक नहीं करना है आगे दिखाए रहा है यह तभी चेक करना है जब आपका all day पूरा दिन यही इवेंट आपको आज के लिए सेम सन्गार डिले कि सेट करनी खालिए अगर आपको लगता है कि यह रेकरणस याई कि इसका repeating है म inan प्रमा मैं रिकरें जीजर गर अपको आप कार रिकरंस आप्शन लगैया हैarlा बीक इसम. का अपको आपको अपॉइंट में टाइमिंग दिया है आपका 10 से 20 अब बिल्स करना चाहते य विर्वी करना चाहते य य आप फिर करोंगे चयक करों गisto में जरकातों मेंटीन के लिए लगा घर करोंगे लेकिन गली कार्व सब्सक्राइब का ऐसे ये क्ञाले थीपिट है सब्सक्राइब चल्ड देंड, परने वाले गषे तके ही सब्सक्तव है. तो यहां पर मैं चाहता हूँ कि 30 मिनिट्स पहले मुझे अलट आ जाए कि आज सुबह मैं सपोर्ज नौ बजे आता हूँ इससारी चीज़े और सेव आन क्लोज करना है यह चाहिए लेकिन आपको अपोटम में चाहिए इस बाटम श्रमी अर दिकाय डिखाय देता यहाद रहा है याद रखी यह बॉटम आपको भुलम अपको दिखाय दे रहा है इसका व्याग जानेंगे बिशल का वीव सेक्टेंन म कि जो और देखिए मैंने एक अपॉंटमेंट सेट कर दी है मिटिंग वित इंप्लोय तेरा तारीक को एक पूने ब्रैंच में है यह आपको दिखाए दे रहा है इसके उपर माउस इसके उपर माउस लेके जो ऐसा और आप देखेंगे यहां पर भी बता रहे है थर्टी आपको दिखाए देखिया एा रहा है राईग पर अप्यूंटarta आपको दिखा के देखिया ने भी आपको सेट करने हिए है राइफ और फालड़ देखो की आपको झाले का अफ।रणिम्न के इसके अपड़े लेट में प्लिग करूं गर अ आप族क अपलनिक चेके हो आग एक किस मते ही पूरा पार समीनार में इसमिनार पूरे दिन में aware ने का लिख है का साथ सब्सक포यार मज़ूरों के आप अपर लिखी कर सकते हैं इस तरह से appointment सेट करते हैं, नीचे ए appointment तो right click करो, इसके और डिलीट करके option आ रहा है, appointment कर सकते हैं, जो आपको appointment कैंसल करनी है, हाँ आपको लगता है कि यार मुझे पूरे next, पूरे दिन मतलब recurrence करना है, appointment पूरे 25 से आगे चलकर, daily appointment सेट करनी है, तो कैसे करेंगे हम लोग उसक daily meetings, daily discussions, daily team meetings, कुछ भी ऐसा, और location होगे आड़ कर दिया, office, whatever, branch office, और यहाँ पर डाल दिया, सुबह 8 से 9 या फिर 9 से 9 और यहाँ पर recurrence करेंगे, हम इसे, recurrence पर क्लिक करेंगे, और daily रखेंगे, और daily यहाँ पर दिखाए दे रहा है, everyday 30 मिनिट आ रहा है, यहाँ पर कौन से तारिक से लेकर कौन से तारिक तक आपको चाहिए वहाँ रखेंगे, 25 तारिक से डेली कितने तारिक तक चाहिए, 17-8 अगोस्ट तक चाहिए, यहाँ पर आपको 25 तारिक से लेकर जून के 10 तारिक तक चाहिए, आपको लगता है 25 तारिक से लेकर जून के 10 तारिक तक और 9 बजी की बिटिंग रहेगी, ये सेट हूच के सारे appointment यहाँ पे, So basically appointment कैसे सेट करना है, definitely आपको समझा होगा, नई तो रेतिली करकि वसे आप डिलीट कर सकते हैं, जाने एक अपोइंटमेंट यहाँ पे, देखे जा सकते हैं, कैसे देखना और इसका पॉप अपको आजाएगा और इस अपॉइंटमेंट को आप इंपोर्टन्स भी सेट कर सकते हैं इस अपॉइंटमेंट को लो इंपोर्टन्स है ये अपॉइंटमेंट अपका प्राइबेट है तो आप इस तरह से से सेट कर सकते हैं अपॉइंटमेंट इस पार्ट में सम्झाओगा यहां पे हम नियु अटम्स में और कुछ चीजे सिखने वाले अपॉइंटमेंट तो अपने देख लिया कैसे सेट करना है अब बारी मिटिंग की तो यहां पर आपको मिटिंग ओशन दिखाए देरा मैं क्लिक करता हूं देखें जैसे मैं मिटिं सेट में सेमने सेट कर नहीं कि तक से इन डिक को भी तो यहां पर आपका इम्माइडी करेंगे जिसको मिटिंग के लिए इन वाइड करना है तो अगर आपका इमेल पहले से आपके आउटलूक के अंदर है तो इस तरह से आपको दिखाए देगा एन राइटी दिखाए पुरा इंफॉमेशन कैसे बनाते हैं, आगे चल कर देख लेंगे, लेकिन अगर एड है तो यहां पर हो दिखाए देगा, बहुत सरे इमेल आप एड कर सकते हैं, जिनको आप मिटिंग में इन्वाइट करना चाहते हो, उसके बाद बारियती सब्जेक्ट की, आप क्या सब्ज सब्सक्राइब करते हैं, जैसे आप यह मिटिंग को इसी मेलाडी को सेंड करते हैं, तो, अगर मैं यहां पर सेंड करता हूं, इस बार यह देंको एड के लिए हैं, दूसरा इमैल आप आप आड कर तो, या फिर आप इसमें भी उसे आउटलुक में दिखाए देगा बोर्ड मिटिंग या पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का कुछ उसको अप्षिन नाएगा कि वाई यस मेभी और नो आपको यहां पर टिक करना अप मिटिंग में शामिल हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं यह मतलब हो यह पर आपको दूसरा मिटिंग तो नो यह पर आप दे सकते और यह पर सारी चीज़िए यह पर मेंशन की गई है तो यह पर यह आप यहां पर यह स्नो कर सकते रिस्पॉंस के लिए लेकिन अगर आप आप आउटलुक में अब मैं आपको यह दिखाना चाहूँगा यह जो अगर आप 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 यहां पर किस तरह से आएगा आपको दिखाता हूं सेम अरहा है रिक्वाइड आता है वाँ पर यह पर एंटिंग का टाइटल आप उपर लिग सकते हैं यह पर ऑप्शनल में मतलब सिसी डाल सकते किसी और का इमेल आप को रखना आप सी सी पता है कारबन कॉपी जाएगे उसके और लोकेशन और यहां पर इस तरह से आ रहा है और से इंवटन भी आ रहा है सेम ही है आपको यहां पर इसके अंदर मिल रहा है ऑपिस त्री सिस्टिफाइ के अंदर जब आप यह इन्विटेशन किसी को बेजोगे तो उसे आउटलुक में कै तो आठ हैगे हैं दो देखकाना ज़िधा करते हैं तो यह और फिर तो अंदर में मुल गले और नो में jusqu ग मेल इसीज़े इस तरह से आपको दिखाया देगा एक मेल कॉंपेडेंशल इसलिए बागी की चीज़े मैं यह की है बिजिकली यह इस तरह से जाएगा मीटिंग का इन्विटेशन सामने वाले को में ने वह बता दिया आपको कैसे सेट होता है मिट treatments का सीक है था मुट कर रहा हूं 20 अभी मैंने सेट किये ठीड में ने नाका पूर्ड इसे तक जखते हैं. बोर्रीच मेन पूरें 15-40 मिनिट अमकुलिकु करते हो, अगर अगर वójी करने हो तो इसको पर अगर आप क्लिक करते हो, तो रिखाई रहे हैं कितने लोगों एक किर ते लोगों थे-क किया, कितने लोगों लोगों इच वनिस नो किया, सब यह पर दिया गया है तो इस तरह से हैं मेटिंग सेट कर सकते हैं और इस मिटिंग को कैंसल कर ना तो कैंसल मिटिंग आप यह से कर सकते हैं इससे आप लोगर केलींडर में जाकर दूबारा देखते हैं अभी मैं इसे क्लोज कर रहा हूं no, don't cancel, close meeting you send, yes send a cancellation अगर कैंसल करने के बाद यह मैं पताना बुलिगा है वापे क्लोज करने के बाद यह मैं पताना बुलिगा है वापे क्लोज करने के बाद यह मैं पताना बुलिगा है वापे क्लोज करने के बाद यह मैं पताना बुलिगा है वापे क्लोज करने के बाद यह मैं पताना बुलि तो इस मुड़िक कर दिय हो नहीं लो आप से अफए टॉमिट Archives रहन मेल जायँ को पासंने लोगों को अपने मिटिंग में शामिल का उचकते हैं था लह तो के समल्सक्राइब बे शॅच्च कर दिय को सामिल होय है तो इस तरह से आप meetings schedule कर सकते हैं meeting को cancel कर सकते हैं और यहाँ पर डेर सारी meetings आपने लगी हुई एक साथ calendar में आप देख पाओगे वो आपकी उपर है calendar में आपको देखना है नहीं देखना है लेकिन आप इस individual meeting की उपर जाके appointment की उपर जाके उसे delete करना है जो भी आप करना है वो कर सकते हैं उसका status देखना है देख सकते हैं तो दोस्तों यह था Microsoft Office का crash course और इस crash course में जितने भी shortcut keys मैंने बता है उनकी PDF file आपको description में मिलेगी मतलब आपको description में जाना है application के पर skill course application आप Play Store से भी download कर सकते हैं और उसमें आपको study material नाम पे tap पे जाना है उसके अंदर आपको जाना है YouTube channel practice file उसमें complete technology channel नाम का एक फोल्डर रहेगा और उसके अंदर आपको मिलेगा Microsoft Office crash course का फोल्डर उसी में आपको मिलेगा shortcut keys practice file सब कुछ मिलेगा तो यह मैंने पूरी बुरी procedure बताई है तो certificate लेके जाओगे company में दिखाओगे हा मुझे Microsoft Office आता है मैंने ये crash course complete कर लिया लेकिन जब आपको computer पे बिठाए भाई दे दो जला मुझे बना कि बताओ कि एकसल के अंदर यह कैसे बनाते यह कैसे करते वो कैसे करते तो आपको आपको कुछ नहीं आ रहा है तो ऐसा नहीं हो न अचे इसलिए मैंने यह पूरा पूरा प्रोसेस इस तरह से रखा है वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर और कमेंट करना सब्सक्राइब कर लेना जो भी है जितने भी चीज़े मैंने बताई हो सब कर लेना तो मिलते अगले वीडियो के अंदर तपता के ले सीखते रहो और सिखाते रहो लोगों को बाइबाइ